नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल भे आज हम आपके लिए लाए है संपूर्ण विश्णु पुरान की आडियो बुक तो चलिए बिना और देर करे जल्दी से शुरू करते हैं प्रथम अध्याए जिग्यासु मुनियों की प्रबल इच्छा को देखते हुए सूत जी ने कथा वर्नन प्रारंप करते हुए कहा दैनिक शौचादी से निवरित होकर मैत्रे जी ने मुनिश्रेष्ट पराशर जी के समीप जाकर उन्हें प्रणाम करते हुए कहा गुरु देव आपके श्री चरणों में वेद वेदांग सहिद भारतिय वानमे का संपूर्ण अध्यान करने के पश्चात मैं देखता हुँ मेरे प्रतिद्वंद्वी विद्वान भी मेरी योग्यता को सहच स्वीकार करते हैं कृपया अब यह बताईए कि क इस जगत के निम्मित एवं उपादान कारण कौन से हैं अर्थातिय सकल जगत पूर्व अवस्था में क्या था कैसे इसकी उत्पत्ती हुई और अब यह किसमें विलीन होगा ख समुद्र परवत तथा देवों की स्रिष्टी का रहसे क्या है आकाश की सीमा क्या है पृत्वी का क्या आधार है तथा सूर्य का परिमान एवं आधार क्या है ग देवताओं के वंश मनु मन्वंतर चारो योग एवं उनके कल्प और विभाग प्रलय का रूप और धर्म क का आधार एवं स्वरूप क्या है मुनी पराशने धर्म ग्यानी मैत्रेय से मुनी वशिष्ट द्वारा वर्नित प्रसंग का स्मरन कराने पर धन्यवाद देते हुए कहा प्रियवर वास्तव में तुम्हारी जिग्यासा के समाधान के लिए पुरान सहिता स्वयम प्रमान है मैं तुम्हें बताता हूँ कि एक बार मुनी विश्वामित्र के प्रभाव में एक राक्षस द्वारा अपने पितामा का भक्षन किये जाने का आख्यान सुनने पर बदले की भावना से मैंने एक यग्य का आयोजन किया इस आयोजन में मैंने राक्षसों के संपून विनाश का संकल्प लिया सैकरो राक्षस यग्य में जलकर भस्म हो गए पिताम हुवशिष्ट ने जब यह देखा तो उन्होंने मुझे यग्य को ततकाल बंद करने का आदेश दिया और कहा पुत्र क्रोध मनुष्य के विकास का अवरोधक है इससे यश्ट तप लोक एवं पर लोक का क्षरन होता है न कोई किसी का अनिश्ट करता है न किसी को मारता है बलकि हर कोई अपने कर्मों का फल पाता है इसलिए वत्स, राक्षसों को भी उनके कर्म का फल्स्वयम ही मिल जाएगा, तुम क्यूं उनका वत्थ करते हो? क्यूं उनसे वैर मानते हो? मैंने पिताम के आदेशा नुसार यग्य बंद कर दिया, मुनी वशेष्ट इससे अत्यंत प्रसन हुए, तभी मेरे आश्रम में ब् पुद्धिवाला, दूसरों की सेवा में रत होने के कारण इश्वर के यथार्थ रूप का ग्याता और पुरान शास्त्र का रचयता होने का आशीरवाद दिया, इस समय मुझे आपके द्वारा पर मात्मा के रहस्य संबंधी प्रशन पूछे जाने पर महर्शी पुलस्त् करने वाले हैं, वही इसे धारन किये हैं, वही प्रलेय करता है, मूल रूप से यह जगत विश्णु स्वयम ही है, ब्रह्मा, विश्णु, महेश के रूप में स्रिष्टी की उत्पत्ति, स्थिती एवं प्रलेय के कारण वो स्वयम ही है, वस्तुतह विश्णु स्वयम पुरुकुस को सुनाया था पुरुकुस ने सारस्वत को और सारस्वत से मुझे सुनने को मिली वो मैं आपको सुनाता हूं ठेय विप्रषव रूप मैट्रेजी पर ब्रह्म विष्णु का आधी रूप पुरुष है व्यक्त एवं अव्यक्त रूप में पॉक्र्वत education एवं महदादी उनके अन्य रूप हैं और सबको धारन करने के कारण काल उनका परम रूप है कारण शक्ति विशिष्ट सद असद रूप तथा नित्य अव्यक्त कारण को ही ग्यानी लोग प्रधान तथा सूक्षम प्रकृति कहते हैं वो स्वयम त्रिगुन रूप जगत का क कारण और स्रिष्टी एवं ले से रहेत रहता है यह सारा क्रिया कलाप प्रलय काल से स्रिष्टी के प्रारम तक उसी में समाहित था वेद में इसलिए कहा गया है प्रलय के समय दिन रात आकाश पृत्वी प्रकाश और अंधकार कुछ भी नहीं था आदी रूप पुरुष ब्रम्हा के अतिरिक्ट कुछ भी नहीं था आदी रूप प्रधान पुरुष से विष्णू ने ही रूप उत्पन किये प्रधान एवं पुरुष जिस कारण से उत्पत्ती और प्रलय में ये रूप संयुक्त और वियुक्त होते हैं वो काल कहलाता है पिछली प्रलय के समय प्रकृती में व्यक्त प्रपंच के समाहित हो जाने के कारण ही इसे प्राकृत काल कहा गया विष्णू के काल रूप ही के अनादी और अनंत होने के कारण संसार की स्रिष्टी, स्थिती और प्रलय सदा होते रहते हैं प्रलय काल प्रधान रूप साम्य आवस्था से तथा पुरुष से विमुक्त होने के कारण विष्णु का काल रूप इन दोनों को धारन करता है। सहीयोक्त अवस्था में पुनह सर्ग काल शुरू होता है जिसमें स्वयम विष्णु अपने प्रभाव से दोनों को प्रेरित करते हैं। इस प्रकार मूल रूप से स्वयम विश्णुही त्रिगुन तत्व रूप में जगत की उत्पत्ती, स्रिष्टी एवं प्रलय के कारण है। आगे पर राशत जी तामस सर्ग का वर्णन करते हुए कहते हैं सर्ग काल में स्रिष्टी रूप प्रधान से महतत्व की रचना होती है सत, रच, तम, भेज से यह महतत्व छिलके के बीच के समान प्रधान तत्व से आविश्ट रहता है। इससे ही तीन प्रकार का अहनकार जन्मता है। यह महतत्व से ढखा रहता है। तामस भूतादी रूप अहनकार से प्रभावित होकर विकृत हो जाता है और शब्द के मूल सूक्षम रूप और शब्द गुन वाले आकाश को उत्पन करता है। आकाश विकृत होकर स्पर्ष के मूल सूक्षम रूप और रूप गुन वाले तेज की रचना करता है। तेज विकृत होकर रस के सूक्षम रूप की, रस की तथा रस गुन वाले जल की सृष्टी करता है। जल तेज से आवरित होने पर गंद के सूक्षम रूप और गंद द्रहित की संग्या दी गई है। इसी प्रकार राजस एहंकार से पांच ग्यान इंद्रियों आख, नाक, कानवानी एवं तवचा तथा पांच करमेंद्रियों हाथ, पैर, जिवा, गुद्धा एवं लिंग की उत्पत्ति होती है। सात्व कहनकार से इन दस इंद्रियों के अधिश्ठाता दस देव हरी ग्यारवा मन जन लेता है। इन तत्वों में अनेक शक्तियां होती हैं। इनके पूर्ण तया मिलने पर प्रधान तत्व की कृपा से एक अंड की रचना होती है। अव्यत रूप जगत के स्वामी विश् स्वयम स्रिष्ठी के कारण, ब्रम्हा, रूप से उस अंड में उपस्थित होते हैं तथा रजोगुन का आश्रे लेकर संसार की रचना करते हैं। रचना के पश्चात कलपांथ समय तक उस स्रिष्ठी का पालन पोशन करते हैं। कलपांथ के समय तक के प्रभाव से समस्थ तत्वों का भक्षन कर संसार को प्रलय की स्थिती प्रदान करते हुए जल्मगन कर देते हैं और स्वयम शेश शया पर शैन करने चले जाते हैं। इस प्रकार स्वयम स्रिष्टे करता ब्रम्हा, पालक विश्नु, सनहारक शंकर की संग्या धारन करते हैं। यह भी कह सकते हैं जीव रूप में अपनी ही उत्पत्ती, पालक रूप में अपना ही पालन एवं सनहारक रूप में अपना ही सनहार करने वाले विश्नु का तत्व, उनके सूक्षम रूप, इंद्रियां उनके विकार और मन आदी सारे प्रपंच पुरुश रूप है, वे ही कार्य कारण रूप है मैत्री जी ने प्रश्न किया शुद्धात्मा ब्रह्म स्रिष्टी का निर्माता कैसे माना गया तो मुनी ने कहा है तपस्वी सभी बाते तर्क से नहीं जानी जाती जिस प्रकार अगनी का गुन जलाना है इसी प्रकार ब्रह्मा की निर्मान एवं पालन की शक्ति भी उनका स्वाभाव गुन है. अपने गनित के अनुसार ब्रह्मा सो वर्ष की आयू वाले हैं. इन 100 वर्षों का नाम पर है जिसका आधा पराध कहा जाएगा. ब्रम्हा की उत्पत्ती विश्णों के काल स्वरूप से हुई है। पुरा तत्व ज्यानियों ने इनकी परिभाषा क्रमशह 4,3,2 तथा एक माना है। संध्या एवं संध्यांच के मध्य का समय ही एक युग होता है। ब्रम्हा का एक दिन एक हजार चतुरन के बराबर काल का होता है। ब्रम्हा के एक दिन का विस्तार इस प्रकार है एक दिन में 14 मनु। एक ही काल में इनकी उत्पत्ती एवं संहार होता है। एक मन वंतर लगभग 71 चतुरियों के समकक्ष होता है। यह मनवंतर ही इन मनुू का काल कहलाता है। इस प्रकार देवताओं के वर्ष के अनुसार एक मनवंतर में 1 , लाख बावन हजार वर्ष होते हैं तथा मनुष्य की गर्णा के अनुसार यह काल 30 करोर 67 लाख 20 हजार वर्ष के लगभग होता है इस काल का 14 गुना ब्रम्हा का दिन होता है प्रलय के समय तीनों लोग जलने लगते हैं उस समय यहां के वासी जन लोग को चले जाते हैं और ना प्राइन रूप ब्रम्हा अपने दिन के समान कालवाली रात्री में शैश्टनाग की शया पर विश्राम के लिए चले जाते हैं तरात्री के व्यतीत हो जाने पर प्रातकाल को पुना सृष्टी का संधान करते हैं इसी गणित के द्वारा ब्रम्हा के जीवन के एक वर्ष तथा फिर सौ वर्ष पूरे होते हैं, जो उनकी पूर्ण आयू है, ब्रह्माजी की आयू का पराद व्यतीत हो चुका है, जिसके अंत में पाद नाम का महा कल्प हुआ था, इस समय दूसरे अर्धक का वारा कल्प चल रहा है, पूर्वोक्त आख्यान का वाचन करने के कालने के लिए ही प्रभू ने वाराह रूप में अवतार लिया और जल में प्रविष्ट हो गए, वसुंधरा ने नारायन विश्नु को पाताल में आया देख अपने उद्धार के लिए प्रार्थना की, नारायन ने रसातल से प्रित्वी को उपर उठा लिया, उनकी रोमा प्रचकर पुनह भू, भूव, स्व एवं मनुष्य लोक रचे, इसके पश्चात्र जोगुनी रूप ब्रह्मा का रूप धारन करके स्रिष्टी रची, ब्रह्माजी की असावधानी से शुरू में स्रिष्टी में तमोगुनी रचना हो गई जिसमें अग्यान, भोग, पुरुषार्ट साधन के लिए सर्वता आयोग्या इस स्रिष्टी से विरत ब्रह्मा ने पुना साधना द्वारा तिर्यक स्रिष्टी रची, इसमें वे सभी पशु पक्षी समाहित हैं जो अग्यानी, विवेखीन, एहंकारी, कुमार्गी एवं विप्रीत आचरन वाले है इस सर्ग का उप्योग भी पुरुषार्ट के लिए चिंत्या रहा, तत पश्चात ब्रह्मा जी ने साध्विक सर्ग की रचना की, इसके प्राणी विशय प्रेमी ज्यान वान दिव्य पुरुष्थे, इसकी रचना से ब्रह्मा को प्रसन्नता हुई तथा वे अपने को लक सफल मानने लगे किन्तु तीनों रचना सर्ग जड़, तेरियंच एवं पुरुषार्थ के साधन के लिए अनुप्योगी ही रहे, तब ब्रह्मा जी ने उत्तम साधक के रूप में पृत्वी पर विचरन करने वाले मनुष्य की रचना की, यह मनुष्य सत, रज, तम तीनो गुनों को धारन करने वाला क्रियाशील, पूर्ण विक्सित, दुहक का भंडार भीतर बाहर ग्यान युक्त और साधन शील है, ब्रह्मा ने चार प्रकार की मनों में स्रिष्टी की रचना की, इसके बाद देवता, राक्षस, पित्रिगन एवं मनुष्य की तथा जल की स्र प्रयोग किया, जंगा से असूर उत्पन हुए, उस तमों में शरीर को छोड़ देने पर ही रात्री का जन्म हुआ, ब्रह्मा के मुख से सत्वगुनी देवता प्रकट हुए, ब्रह्मा ने मुख का त्याग किया तो उज्ज्वल दिन बना, यही कारण है कि असूर करती संध्या कहलाई, ततपश्चात ब्रह्मा ने आंशिक रूप से रजोगुनी शरीर धारन किया, इससे मनुष्य ने जन्म लिया, इस रजोगुनी शरीर को भी ब्रह्मा ने त्याग दिया जिससे पूर्व संध्या अर्थात उशा उत्पन हुई, यही कारण है सायम काल को पित्रिगन एवं प्राता काल को मनुष्य बल्वान होते हैं, इस प्रकार साथ, रज, तम के मिश्रन से उद्भूत देव, मनुष्य, असूर एवं पित्रिगन ब्रह्मा की स्रिष्टी तथा दिन, रात, प्राता सायम ब्रह्मा के शरीर आंश है, पुनव ब्रह्मा ने रजो मातरात्मक शरीर धारन करके क्षुधा को उत्पन किया, क्षुधा से काम की स्रिष्टी हुई, अंधकार में ब्रह्मा ने भूखी स्रिष्टी की रचना की, जिससे उत्पन भाद्दे दाड़ी मूचों वाले व्यक्ति पैदा हुए, जिन्होंने भूख मिटाने के यसे ब्रहाजी को ही शिकार बनाना चाहा, उस समय जिन्होंने रक्षा करो कहा, वे राक्षस कहलाए तथा जिन्होंने कहा भक्षन करो, वे यक्ष कहलाए, इस तनाव में ब्रहाजी के सिर के केश धर्ती पर गिर पड़े और फिर उनके माथे पर जम गए, इसलिए नीचे गिरने से सर्थ पुना आरूर होने पर अही कहलाए। अब ब्रम्हा इस दुश्प्रवृती से क्रोधित स्रिष्टी रचना में सनलगन हो गए जिस से क्रोधी मासाहरी पीतवर्नी जीव उत्पन हुए जो पिशाच कहलाए। ब्रम्हा द्वारा गायन करते हुए शरीर से वानी का उचारन करते हुए गंधर्वों की स्रिष्टी हुई। अब अपने पूर्व मुक से ब्रम्हा ने गायत्री की रिक्त्र व्रिसोम, अगनिष्टो मादी यग्यों की, दक्षिन मुक से यजू, त्रेश्टुप, स्तोम, व्रिहत साम तथा उक्य की रचना की, पश्चम मुक से साम, जगती छंद, सप्तज स्तोम तथा अतिरात्र की उत्तर मुक से अथर्ववेद एक विशेतितोम, अप्तोयामान, अनुरूप छंद एवं वैराग की रचना की। इस प्रकार इस संपूर्ण जगत में ब् परिक्ष पर्वतादी, देव, असुर, मनुष्य, पिशाच, राक्षस, यक्ष, अपसराय, किन्न, गंधर्व पशु, पक्षी, म्रिगसर्प, यग्य, जड़ जंगम जगत की रचना की, मुनी पराशके वचनों से मुगद एवं ग्यानी होते हुए मैत्रे जी ने अर्व प्रित्वी पर पैदावार प्रारंब करन नाधी की रचना की, मुनी श्रेष्ट पराशने कहा, स्रिष्टी रचना में प्रवरिद ब्रह्मा के मुख से सतो गुणी, वक्षस्थल से रजो गुणी, राज, तम, मिश्रित जंगाउं से तथा चरणों से तमो गुणी इसलिए इनका नाम मुख से ब्राहमन, वक्ष से क्षत्रिय, जंगा से वैशिय एवं चरन से शूद्र पड़ा। इस प्रकार जगत का स्वरूप निर्धारित करते हुए ब्रहमाजी ने आचरन के धर्म का भी विधान किया और आचरन के अनुकूल ही लोक की रचना की। करतव पालन करते हुए जीवन बिताने वाले प्रानिओं के लिए ब्राहमन को पित्र लोग, क्षत्रिय को इंद्र लोग, वैशिय को वायू लोग तथा शूद्र को गंधर्व लोग की प्राप्ति का विधान किया। जीवन को चार आश्रमों में विभक्त किया ब्रहमचर्य, ग्रिहस्थ, वानप्रस्थ एवं सन्यास तथा पूर्णतया इनका पालन करने वालों के लिए क्रमशह मूनी, पित्री, सब्तर्शी तथा ब्रहमलोक का प्रावधान किया। ब्रहमलोक को पंदिती देख पाते हैं ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करने वाले अभीतक ब्रहमलोक से नहीं लोटे हैं। इसी प्रकार ब्रह्माजी ने यग्य की निंडा करने वाले, यग्य को भंग करने वाले तथा अपने धर्म से विमुक लोगों के लिए नरक की रचना की। इसमें तम्मिस्र, अंधत्मिस्र, महार औरव, रोरव, असिपत्रवन, घोर, कालसूत्र और अवी चिकादी नरक आते हैं। ऐसा करने पर भी जब ब्रह्मा ने स्रिष्टी को पुत्र पुत्रादी से फलित होते नहीं देखा तो अपने ही समान नौ मानस पुत्रों की स्रिष्टी की। ये थे भरेगू, पुलस्त्य, पुला, कृतू, अंगिरा, मरीची, दक्ष, अत्री, एवं वशिष्ट। इनके साथ ही ख्याती, भूती, संभूती, ख्षमा, प्रीती, सन्नती, उर्जा, अंसुया तथा प्रसूती नौ कन्याओं को जन्न दिया जो नौ मानस पुत्रों की क्रमशा पत्निया कहलाईं। वस्तु तह ब्रमःजी ने इन मानस पुत्रों एवं पुत्रियों से पूर्व संकाधी को उत्पन किया था, किन्तु वे संतानोत पत्ती की तरफ प्रवरित नहीं हो सके। उनके सक्रिय ललाट से सूरे के समान आभावान रुद्र की रचना हुई। रुद्र का आधा शरीर नर एवं आधा नारी मैथा। इसलिए वो अर्धनारी श्वर कहलाए। ब्रह्मा के आदेश से रुद्र ने अपने शरीर से पुरुष भाग को नारी भाग से अलग करके पुरुष को ग्यारा अतिरेक्ट भागों में बांड दिया तथा नारी शरीर को सौम्य, क्रूर, शात, अशांत, श्याम, गौर, शीला, अशीला आदी तुरूपों में वि रूप में स्वीकार करते हुए संतानोत पत्ती में प्रवरित हुआ जससे प्रियवरत एवं उत्तानपाद दो उदामना बालक उत्पन हुए तथा प्रसूती एवं आकृती नाम की दो कन्याएं उत्पन हुई मनु ने प्रसूती का दक्ष के साथ तथा आकृती का प्रजापती के साथ पाने ग्रहन करा दिया प्रुची के गर्ब से प्रजापती ने यग्या और दक्षिना को जन्न दिया दक्षिना से यग्या ने बारा पुत्र उत्पन किये ये ही स्वायम भुव मनवंतर में याम देवता कहलाए। दक्ष ने प्रसूती के गर्ब से 24 कन्याएं उत्पन कराई। इनमें 13 दक्ष कन्याएं क्रम शहष्रध्धा, लक्ष्मी, धृती, तुष्टी, मेधा, पुष्टी, क्रिया, वृध्धी, लज्जा, वपू, शांती, सिध्धी तथा कीर्टी धर्म के साथ ब्याही गई तथा शेशेक आदश ख्याती, मूर्ती, सम्मूती, स्मृती, प्रीती, शमा, सन्नती, अंसुया, उर्जा, स्वाहा एवं स्वधा का ब्रम्हा के नव मानस पुत्रों भरिगू, दक्ष, मरीची, अंगिरा, पुलस्त्य, क्रितू, अत्री, वशिष्ट एवं पुल्ला तथा दो का अगनी एवं पित्रों से विवाह हुआ, दक्ष की धर्म पत्नियों ने क्रमशह काम, दर्प, नियम, संतोष, शृत, लोब, दंड, नय एवं विने, बोध, विने, व्यवसाय, क्षेम, सुख एवं यश उत्पन क किये, धर्म के पुत्र काम ने रती से हर्ष को जन्न दिया, अधर्म का विवाह हिंसा से हुआ, जिसके संसग से अनृत नामक पुत्र एवं निकृती नामक पुत्री जन्मी, अनृत ने विकृती के गर्ब से भय एवं नरक को पैदा किया, तथा माया एवं वेदना दो प्रोध पैदा हुए। प्रलय का विस्तार बताते हुए पराशर जी बोले विप्रवर। सभी भूतों की प्रलय चार प्रकार की होती है प्रथम नामितिक यह कलपांत में होती है। यह बाह्य प्रलय है इसमें ब्रह्मा शयन करते हैं। दूसरी प्राकृतिक प्रलय इसमें नित्य प्रती भूतों का क्षय होता रहता है। प्राकृत महत्व से निर्मित स्रिष्टी प्राकृतिक होती है और अवांतर प्रले के पश्चात ब्रह्मा द्वारा रची गई दिन प्रती दिन की चराचर जगत की स्रिष्टी नित्य स्रिष्टी कहलाती है। इस प्रकार प्रभु विश्नु ही जगत की उत्पत्ती, पालन एवं सनहार करते रहते हैं। यही समस्त तामस सर्ग का वृतांत है। शूद्र सर्ग का विस्तार से वृतांत सुनाते हुए पराशर जी बोले एक बार कल्प के प्रारंभ में स्वानुसार। स्रिष्टी की रचना से चिंतित ब्रम्हा की गोद में नीले लोहित रंग वाले एक बालक का जन्म हुआ। जन्म के तुरंट बाद ही वो बालक अपने नामकरन के लिए रोने मचलने लगा। ब्रम्हा जी ने उसके इस रुदन को देखते हुए उसका नाम ही रुद्र रख और उसे शांत करने लगे। किन्तु वो बालक फिर भी साथ बार रोया। इसके इस क्रम को देखते हुए ब्रम्हा ने अन्निस साथ नामों से उसे संबोधित किया। भव, शाव, ईशान, पशुपती, भीम, उग्र और महादेव। इनकी पत्निया क्रमशह उशा, विकेश और हुए। रुद्र की पत्नी का नाम सुवर्चला एवं पुत्र का नाम शनी था। भगवान शिव ने महाराज दक्ष प्रजापती की अध्वितिय पुत्री सती से विवाह किया। दक्ष ने पुत्री को अपने जामाता सहित यग्य में आमंत्रत नहीं किया जिससे सती पिता पर कोप प्रकट करते हुए अगनिदाह कर लिया। इन्ही सती ने अगले जन्म में हिमालय के घर में मैना के गर्ब से जन्म लिया और उमा के रूप में पंचागनी तपका अनुष्ठान करके उन्हें जीत लिया और पती रूप में प्राप्त किया। दूसरी ओर भारे प्रभावित मुनी ने वो माला उस बालिका से मांग ली। बालिका ने वो माला दुर्वासा मुनी को भेट कर दी। दुर्वासा मुनी ने वो माला अपने मस्तक पर डाल ली और भ्रमन करने लगे। रास्ते में दुर्वासा मुनी को एरावत हाथी पर आते हुए देवराज इंद्र मिले तो उमंग में दुर्वासा ने वो माला इंद्र के उपर फेक दी। इंद्र ने मस्चाल से चलते हुए एरावत पर डाल दी। एरावत तेज गंद सहन नहीं कर सका। उसने अपनी सूं कर इंद्र को अपनी भूल का बोध हुआ वो नीचे उतर कर मुनी से शाप मुक्ती के लिए अनुने विने करने लगे किन्तु दुर्वासा मुनी ने इंद्र को क्षमा नहीं किया देखते ही देखते स्वर्ग का समस्त वैभव श्रीहीन होने लगा यग्या यागादी के विष्णु भगवान ने प्रसन होकर उन्हें दर्शन दिये और वैभव की पुना प्राप्ति के लिए उपाय बताने लगे विष्णु ने कहा है देवताओं, तुम्हें चाहिए कि देवताओं के साथ समस्त वनोश्धियों को इकठा करें और फिर उन्हें समुद्र में डालें मंद्रा चल परवत को मथानी बना कर वासुकी नाग की नेती से समुद्र मन्थन करना होगा मैं तुम्हारी इस काम में सहायता करूँगा तुम लोग इतना बड़ा कार्य बिना राक्षसों के सहयोग के नहीं कर सकोगे इसके लिए उनसे सहयोग लेना जरूरी है तुम्हें इस समय नीती से काम लेना है तुम उन्हें समान भागीदारी का विश्वास दिला कर अपने पक्ष में कर सकते हो. समोद्र मंथन से निकले अमरित का पान करके तुम पुना बलशाली हो जाओगे. दैत्यों पर विजय प्राप्त कर फिर से वैभव को प्राप्त करोगे. समोद्र मंथन से अमरित निकलने पर मैं ऐसा को छुपाए करूंगा कि अमरित तुम्हारे हाथ आए और डैते देखते ही रह जाएं. भगवान विश्वास ने उनकी भूरी भूरा स्तुती वंधना करते हुए विदाली और उनके बताय निर्देश पर कारे करने में जुड़ गए. विधी विधान से क्षी पुनह मथा जाने पर सागर से तीसरा फलकल्प रिक्ष के रूप में अवतरित हुआ जिससे तीनों लोक सुगंध में हो गए. इसके बाद अपने अनिंद्य सौंधर्य से मंडित, सिध्ध मुनियों को भी आकर्शित करने वाली रूपवती अपसराएं अवतरित हुई. त देत्य एवं राक्षस विष्णू के विरोधी होने के कारण दुखी हो गए. वे समझ गए कि उनकी पराजन निश्चित है. अतह प्राजया और अमर बनने के लिए उन्होंने शीग्रही धनवंतरी के हाथ से अमरित कलश छीन लिया. ये अते एक सभी देवता चिंतित से व विष्णू को याद करने लगे. तब विष्णू ने स्वयम मुहिनी स्त्री का रूप धारन कर राक्षसों एवं देत्यों की वृत्ती अपनी ओर आकर्शित की तथा देवताओं को अमरित कलश लोटा दिया. देवताओं ने शीगरही ईश्वर के प्रसाद स्वरूप प् शक्तिमान हो गए. अब देत्यगर्ण मुहिनी जाल से मुक्त होकर अमरित्पान करते देवताओं से भीड़ गए. पर वे जीत नहीं सके. देवताओं ने देत्यों एवं राक्षसों से अपने गत वैभव और विलास को प्राप्त कर लिया. वे फिर श्रीमान हो गए और अ देवी भगवती लक्ष्मी की अनेक प्रकार से स्तूती, वंधना करते हुए उनका आभार प्रकट किया. प्रसन बना लक्ष्मी ने उनसे वर्दान मांगने को कहा तो इंद्र ने यहीं काम न ही की की वेत्र लोक्य का कभी त्याग न करें तथा स्तूती वंधना करने वाले व्यक्ति पर अपना अनुग्रह बनाए रखें। विष्णु के देवता, मनुष्य आदी शरीरों में अवतरित होते रहते हैं। उसी प्रकार लक्ष्मी भी। मेत्री जी बोले मुनि प्रवर, कृप्या भरेगु की संतान से अब तक स्रिष्टी के संपून अस्तित्वम में आने के वृतांत का भी सुनाकर अनुग्रहीत करें। पराशर जी बोले यह तो तुम्हें ग्यात ही है कि भरेगु मुनि का ख्याती से विवाह हुआ। ख्याती ने मुनि के संपर्क से धाता एवं विधाता दो पुत्रों को तथा लक्ष्मी नाम वाली कन्या को जन्न दिया। धाता एवं विधाता का विवाह महात्मा मेरू की पुत्रियों आयती एवं नियती के साथ संपन्न हुआ इनसे क्रमशा परान एवं मृकंडू दो पुत्र उत्पन हुए इनसे आगे द्योतिमान एवं माकंडेया का जन्म हुआ द्योतिमान से राजवान और माकंडेया से वेचिर का जन्म हुआ राजवान से भारेगु वन्ष का काफी विस्तार हुआ मरीची की पतनी सन्भूती के गर्ब से पौर्नमास ने जन्म लिया इनसे ही आगे विरज और परवत नाम के दो पुत्र उत्पन हुए आगे चलकर इनकी वन्ष परंप्रा में अनेक बड़े-बड़े महर्शी महात्मा एवं मुनी उत्पन हुए इनमें अंगिरा ने स्मृती के गर्ब से सिनिवाली, कुहू, राका एवं अनुमती कन्याय उत्पन की एक अन्य महात्मा हुए अत्री इन्होंने अन्सुया के गर्ब से चंद्रमा, दूर्वासा और दतात्रेय को जन्दिया महात्मा पुलस्ते की पत्नी प्रीती ने दतोली को जन्दिया पुला से उनकी पत्नी क्षमा ने कदम, उर्वरियान और सहिश्नु को जन्दिया कृतू ने संतती के गर्ब से बाल खिल्यादी साथ हजार मुनियों को उत्पन किया। वशिष्ट ने उर्जा नामक पत्नी से रज, गोत्र, उर्ध्व बहु, सवन, अंग, सुत्पा और शुक्र नामक साथ पुत्र उत्पन किये। यही सातों पुत्र सब्तर्शी कहलाते हैं अगनी निस्वाहा के गर्ब से पावक, पवमान एवं शुची तीन पुत्रों को जन्न दिया। इनकी आगे 15-15 संताने हुई। इस तरह एक स्वयम अगनी, तीन अगनी पुत्र एवं 45 अगनी पौत्र कुल 49 अगनी कहलाती हैं। अनगनिक, अगनिस्वाता एवं सागनिक बरहिशद आधी पित्रों ने स्वधा के गर्ब से मैना एवं धारनी दो कण्याओं को जन्न दिया। उत्तानपाग की दो पत्निया थी। प्रेसी पत्नी सुरुची से उत्तम एवं उपेक्षित पत्नी सुनीती से ध्रूव नाम के पुत्र उत्पन हुए। एक बार प्रियसी पत्नी सुरुची के क्रोध एवं नाराजगी के कारण वो ध्रूव को अंक में न ले सके और उसकी भावना का आदर न कर सके। ऐसा देखकर गर्व से भरी सुरुची ने कहा ऐसी इच्छा रखना मूर खता है। तु राजा का पुत्र तो है पर सुनीती से उत्पन हुआ है, मुझसे नहीं। अता तु राजा की गोद में बैठने का अधिकारी नहीं है। ध्रुव अपमानित एवं क्रोधित होता हुआ दुखी मन से अपनी मा सुनीती के अंक में जाकर रोने लगा और सारा वृतांत उसे सुना दिया। इस पर सुनीती बोली वात्स, तुम्हें दुहक नहीं मानना चाहिए। तुम्हें चाहिए कि तुम भी पुन्य संचित करो और उच्छासन को प्राप्त करो जिस प्रकार उपर से नीचे गिरता पदार्ट स्वयम पात्र में आ जाता है। उसी प्रकार पुन्य कर्म करने से सभी सुख वैभव मनुष्य को स्वतर ही प्राप्त हो जाते हैं। कि वे ज्यानी पुरुष्कृप्या उसे लक्ष सिध्धी का मार्ग बताएं। उन महात्माओं ने परंपद विश्नु की उपासना को लक्ष सिध्धी का उपाय बताया। ये साथ महात्मा थे मरीची, अत्री, अंगिरा, पुलस्त्यक, पुला, कृतू तथा वशिष्ट। इन रिशियों ने बताया इस संबंध में सर्व प्रथम साधक को अपनी सारी बाह्यवृतियों पर अंकुष लगाकर उनसे मुक्त काम होकर प्रभू की भक्ती में ध्याना कर्शित करना होगा। ध्यान केंद्रित करके ओम नमो भगवते वासुदेवायक मंत्र का जाप करना होगा। इसी मंत्र का जाप करते हुए हमारे पितामह स्वायमुव मनु ने भी त्रिलोक में दुरलब सिध्धी पाई थी। यदि तुम भी इस मंत्र का मनुयोग से एका ग्रचित होकर जब करोगे तो तुम्हें भी विश्नु का आशिरवाद अवश्य मिलेगा। इस प्रकार उद्बुद्ध बालक धुरूव मधु नामक वन में तपस्या के लिए चला गया। यह वही मधुवन है, जहां महाराज राम के अनुच शत्रुगन ने लवर नामक राक्षस का वद किया था और तब से इसका नाम मधुपुरी, मथुरप पढ़ गया है। यही वो स्थान है जहां परंपद विश्नु सदैव प्राप्थ होते हैं। धुरूव ने भी इसी वन में मुनियों के आदेशा नुसारता पनुष्ठान प्रारंब करते हुए, ओम नमो भगवते वासुदेवायक का जाप प्रारंब कर दिया। इस कठोर तपश्चर्या से पृत्वी, नद, पर्वत, सागर आदी सभी विचलेत एवं दोलायमान हो गये। इंद्र को अपना इंद्रासन डोलता दिखलाई देने लगा तो उन्होंने याम देवताओं से परामर्ष किया। तब कुश्मान डादी से मिलकर इंद्र ने ध्रूफ की तपस्या भंग करने के लिए अनेक माया रूप रचे। किन्तु विष्णू की कृपा से ध्रूव अविचल ही रहा। माया के निश्फल होने पर सभी देवता सामूहिक रूप से विष्णू के समक्षुपस्थित होकर ध्रूफ को तपस्या से विमुक करने का अनुने विने करने लगे। इसके पश्चात अपने चतुर्भुज रूप में करुना के सागर साक्षात विष्णू भगवान ने ध्रूफ को दर्शन दिये। उसे पुष्ट एवं स्वस्थ मंसा करते हुए वर्मांगने के लिए कहा। साक्षात विष्णू को सामने उपस्थित पाकर ध्रूव ने जैसे ही नेत्र खोले अपनी ध्यानावस्था में आविरभूत रूप को सामने देख साष्टांग प्रणाम करता हुआ अनेक प्रकार से उनकी स्तुती वंदना करने लगा। ध्रूव ने मातरून की स्तुती में समर्थ शर्नागत रूप से भक्तिमान होने का वर्मांगा। प्रभू ने जियोही उसकी निश्चल भक्ती से अभिभूत होकर शंक का उससे स्पर्श कराया। ध्रूव की जेवा पर ततकाल सरस्वती आसीन हो गई तथा वो आकंट मगन इश्वर स्तुती में लीन हो गया। विश्नु ने ध्रूव से कहा अवात्स मेरी भक्ती से तुम्हें दर्शन मिले। दर्शन से तुम्हारी तपस्या सफल हो गई। वैसे तो मेरे दर्शन के बाद कुछ भी अप्राप्य नहीं रह पाता फिर भी तुम्हारी जो इच्छा हो वो मांग सकते हो। ध्रूव ने विनत भाव से अनुने करते हुए कहा मैं सम्पूर्ण जगत के आधार भूत अक्षैस्थान को पाना चाहता हूँ और मेरा यह मनोरत आपसे गुप नहीं है। ध्रूव को तथास्तु कहकर विश्णू ने तुष्ट किया और कहा तुम पूर्वजन में ब्राहमन कुमार थे। तुमने मुझे भक्ती से प्रसंद करके ही इस बार राजकुल में जन्म लिया था। अबकी बार तुमने राजमो छोड़कर जिस अक्षैस्थान की कामना क मेरी कृपा से तुम्हें वह भी मिलेगा। मैं तुम्हें अपने समीप ही ध्रूव पर प्रदान करता हूं। यहां तुम संपूर्ण तारोमंडल का नेत्रित्व करोगे। तुम्हारी यह स्थिती पूरे कल्प परियंत रहेगी। स्वच्चतारा के रूप में तुम्हार से पांच पुत्रों ने जन्म लिया रिपू, रिपुजे, विप्र, व्रिक एवं व्रिक्तेजा, रिपु का व्रिहती से चाशुष नामक पुत्र हुआ। चाशुष ने प्रजापती की पुत्री पुष्क्रिनी से विवाह किया जिससे मनु ने जन्म लिया और मनु महार वेराज प्रजापती की पुत्री नद्वला से दस महातेजस्वी पुत्र उत्पन हुए कुरू, पुरू, शद्द्यून, तपस्वी, सत्यवान, शुची, अगनिश्टोम, अतिरात्र, सुध्यून तथा अभिम्यू. सबसे बड़े पुत्र कुरू ने अपनी पत्नी आगनई से 6 पुत्र उत्पन किये. अंग, सुमन, ख्याती, कृतू, अंगिरा तथा शिवी. इनमें अंग ने सुनी था के गर्ब से वेन को उत्पन किया. इसी से उत्पन पृतू ने अपनी प्रजा के सुख के लिए में वेन के दाहिने हाथ का मन्थन करके रिशियों ने पृत्पन किया था. वेन के हाथ के मन्थन से उत्पन पृत्पन का आख्यान सुनकर मित्रे जी के मन में जिग्यासा जागी ऐसी कौन सी परिस्थिती थी कि वेन के दाहिने हाथ का मन्थन करके रिशियों को उसकी वंच परंप्रा को आगे उठाने के लिए यह उपक्रम करना पड़ा? जिस कारण राज्यारूर होते ही उसने प्रजा को यग्य यग्यादी को बंद करने की राजाग्या जारी कर दी, जिससे राज्य में सब को चिंता होने लगी. मुनी महर्शी इससे आंदोलित हो उठे. उन्होंने सविने निवेदन करते हुए वेन से शास्त्र द्वारा बताय रास्ते पर चलने का बहुत ही आग्रह किया. किंतु वेन तो राज्य के मद में चूर था. उसने राजा को ही परमपद मानते हुए कहा कि सभी देवों ब्रम्हा, विश्नु, महेश, इंद्र, यम, अगनी, सूर्य, वरुन, धाता, पूशा, पृत्वी एवं चंद्रमा आदी अन्यान्य देवों का वास राजा के हिरद में ही अवस्थित है. अता प्रजा के लिए राजा से बढ़कर अन्य कोई और पूजित हो ही नहीं सकता. दुखी रिशियों ने राजा को बहुत समझाया पर जब किसी भी प्रकार से मुनी लोग वेन को सही मार पर नला सके तो अंत में वेरदान अंदक, यगद्वेशी त वे निरीग जनता को सताने लगे. इस प्रकार राज्य में बढ़ते उत्पात से दुखी मुनी महात्माउं ने सम्मिलित रूप में विचार विमर्ष करके प्रथम वेन की जंगा का पुत्र की प्राप्ती के लिए मनोयोग से मन्थन किया, जिसके फलस्वरूप काला टाक कुरूप तथा नाटे कत का बालक आविर्भूत हुआ. उसने जन्नते ही रिशियों से पूछा अब मैं क्या करूँ? रिशियों ने उससे कहा निशीद अर्थात बैठ जा. इस कारण ही उसका नाम निशाद पड़ा. यही कारण है कि विंध्यवासी सभी जन निशाद कहलाए. यह इसी निशाद के वन्शज हैं. यह अधिकांच पापलीन रहते हैं. यह समझा गया कि निशाद की उत्पत्ती से वेन का पाप रूप ही उत्पन हुआ. ज्यानी महात्माओं ने पुनह प्रयास करके वेन के दाहिने हाथ का दोहन किया. इससे अब की बार परमते जस्वी एवं प्रतापी पुत्र पृतु का जन्म हुआ. यह बालक ही आगे जाकर अपने पूर्वजों का नाम रोशन करने वाला हुआ. युवक होने पर मुनियों महार्शियों ने पृतु का राजया भिशेक किया, जिसने अपने सुकर्म से पिता वेन द्वारा उत्प कर दिये जाने के कारण पृत्वी से ओशधियां एवं समस्त संपदा निष्ट प्राय हो गई है, जिसके कारण प्रजा दिन प्रतिदिन क्षीन काय होती जा रही है. कृप्या इस कष्ट से हमारा उध्धार कीजिए. आहत प्रजा की विन्य सुन्ने पर वेदना से पृत्वी गौर रूप में इस लोक से उस लोक में भागती हुई अपने बचाव की चेश्टा करती रही किन्तु सब जगह उसे बान चड़ाए, प्रत्यंचा लिए पृत्वी दिखलाई देते रहे. तब पृत्वी ने आत्मसमर्पन करते हुए, अपनी रक्षा के लिए याचना की और बोली राजन, क्या आप नारी हत्या का परिणाम नहीं जानते, जो मेरी हत्या करने के लिए मेरा पीछा करते हुए व्यग्र हो रही है. पृत्वी ने कहा यदि राज्यधम का निर्वाह करते हुए प्रजाहित में मुझे नारी हत्या का दोश लग जाए तो राजा प्रभू ने कहा है पृत्वी, तुम्हें यह मिथ्या भिमान ही है कि तुम मेरी प्रजा का आधार हो इसलिए तुम्हारा वद्ध नहीं किया जा सकता। मैं तुम्हारा वद्ध करके तपयोग से प्रजा को एक आधार दूँगा। राजा के इस प्रकार द्रिण श्चई विचार सुनकर भाइभीत प्रित्वी ने कहा राजन, मैंने जो भी वनोश्धियां यग्या यागादी के अभाव में पचा ली हैं, मैं उन्हें दूद के रूप में पुनाव वापस देने को तयार हूँ किन्तु तुम्हें उसके लि परवत पहाडों को उखार उखार कर प्रित्वी को समतल किया तथा उसमें नगर, ग्रामादी बसाए और आजीविका के लिए व्यापार को एक निश्चित स्वरूप दिया। इस कारण ही वेन पोत्र महराजा प्रितु उडचेता, प्रजापालक प्रभावशाली एवं श शक्तिशाली प्रशासक के रूप में जाने गए, उन्होंने ही सर्वभूतों को धारन करने वाली प्रित्वी को उसकी सार्थकता प्रदान की क्योंकि वास्तव में उसकी सप्रनता प्रितु द्वारा ही फलित हुई थी, प्रितु के वंच का विस्तार सुनाते हुए मुनी ने कहा कि महाराज पृतु के अंतरधान और वादी नामक दो पुत्र हुए। अंतरधान का शिखंडणी से विवाह हुआ जिसके हावेर्धान नाम का पुत्र उत्पन हुआ। हाविर्धान ने आगनी कुल की कन्या धिशना से प्राचीन बर्ही, शुक्र, गया, क्रिष्न, व्रिज और अजिन छ पुत्रों को जन्न दिया। प्राचीन बर्ही ने समुद्र पुत्री सवरना से विवाह करके दस पुत्रों को जन्न दिया जो सभी प्रचेता कहलाए। यथा समय प्राचीन बर्ही ने अपने प्राच्या पुत्रों को संतानोत पत्ती के लिए संकेत दिया तो पुत्रों ने समुद्र जल में खड़े होक परमपद विश्णु से संतानोत पत्ती के लिए सामर्थ्य की कामना की। 10,000 वर्ष तक समाधी में तपस्यारत स्तुती गायन करते रहने के पश्चात विश्णु प्रसन हुए और उन्हें उनका अभीष्ट वर देकर अंतरधान हो गए। तपस्याकाल में राज्य व्यवस्था गड़ बढ़ा गई। अव्यवस्था एवं असंतुलन से प्राकृतिक सौंदर्य जाता रहा। समाधी से सुफल प्राप्त किये प्रचेता मुनी कामातोर अवस्था में आ गए। गमन के लिए सुलब मार्ग न पाकर क्रोध में मुक से वायू एवं अगनी का निश्वस्ण करना प्रारंब कर दिया। ऐसा होते ही व्रिक्ष सूखने लगे, जलने लगे। प्रित्वी की इस प्रकार क्षती देख सोम ने प्रचेताओं से क्रोध को शांत करते हुए विध्वन्स को रोकने के लिए अनुने एवं विने की। इसके लिए सोम ने व्रिक्षों की मारिशा नाम की कन्या भी प्रचेताओं को सौप देने का वचन दिया। यह मारिशा कौन है? इसकी रचना किस प्रकार हुई? जब यह प्रश्न प्रचेताओं ने सोम से पूछा तो सोम ने बताया बहुत समय पहले की बात है कि कंडू मुनी ने गोमती नदी के किनारे अपने अभीष्ट के लिए तप प्रारंब किया. तपस्या की द्रिर्टा से इंद्रा संडोलने लगा. इंद्रा ने मुनी को तप से विरत करने के लिए देवलोग की अनिंद्य सुंद्री अपसरा प्रमलोचा को नियुक्त किया. प्रमलोचा ने रिशी का ध्यान भंग किया और सो वर्ष तक उनके साथ रमन करती रही. अपने उद्देश की पूर्ती के पश्चात प्रमलोचा ने स्वर्ग लोट जाने के लिए मुनी से अनुमती मांगी तो कामलिप्ट कंडू ने उससे कुछ समय और रुखने की इच्छा प्रकट की. इस प्रकार पुनाह सो वर्ष व्यतीत हो गए. अब जब पुनाह प्रम प्रमलोचा स्वर्ग लोटने का निवेदन करती. मुनी तब तकाम होकर उसे रोक लेते थे. प्रमलोचा रिशी को नाराज करके नहीं जाना चाहती थी. इस तरह एक लंबे काल तक मुनी कंडू प्रमलोचा के साथ विशय भोग में लिप्त रहे. एक दिन अचानक रिशी क कंडू शीगरता से अपनी कुटिया से बाहर जाने लगे तो प्रमलोचा को आश्चर्य हुआ. उसने रिशी से शंका की तो मुनी ने कहा सूर्यास्थ हो चुका है. मैं संध्योपास ना करूंगा. नहीं तो मेरी नित्यक्रिया भंग हो जाएगी. प्रमलोचा को रिशी से ऐसा सुनकर हसी आ गई. वो उनुक्त मोद में बोली इतने वर्षों में आपको आज नित्यक्रिया के भंग होने की सूजी है. क्या आपका दिन आज ही भंग हुआ है? मुनी ने पुनाह द्रिर्स्वर में कहा देवी. तुम आज प्राता ही तो आए हो. तब प्रमलोचा ने प्रत्युत्तर में कहा मुनि प्रवर. मैं प्रातक काल आय अवश्य हूं पर आज नहीं. सेकडों वर्ष हो चुके हैं. मुझे आय हुए. पहले तो कंडू मुनी को इसका विश्वास ही नहीं हुआ किन्तु बाद में सत्यता समझ में आने पर वे स्वयम को धिकारते हुए अपने पतन के लिए प्रमलोचा को ही दोश देने लगे. वे चिंता में विलाप भी करने लगे तथा प्रमलोचा पर उन्हीं क्रोध भी आने लगा. प्रमलोचा मुनी का क्रोध सहन कर सकने में असमर्थ भय से थर्थर कापने लगी. उसका समस्थ शरीर स्वेदमय हो गया. वस्तुतह मुनी कंडू का वीर्य प्रमलोचा की योनी में प्रवेश कर चुका था प्रमलोचा के शरीर से बहा स्वेध यह वीर्य ही था जो प्रमलोचा के रज से मिलकर स्वेध रूप में परिनत होकर शरीर रोम से बाहर आ रहा था स्वर्ग लौटते हुए आकाश मार्गवे जाती प्रमलोचा ने व्रिक्षों के पत्तों से अपने स्वेट को पोंचना चाहा तो उसका गर्ब बाहर आ गया यह गर्ब वायू ने एकत्रित किया तथा चंद्रमा ने इसका पालन पोशन किया गर्ब ही पूर्ण विक्सित होकर मारिशा नाम की कन्या बनी जिसे सोम जी ने प्रचेताओं को सौप दिया दिव्य शक्ति में यह मारिशा साध्वी पूर्वजन में एक राज्य की महारानी थी अभी यह पूत्र की प्राप्त नहीं कर पाई थी कि दैव प्रकोप का भाजन बनी और विद्वा हो गई दुहक्मई इस साध्वी ने अपने भक्ती भाव से पूजा अर्चना करके विश्नु जी को प्रसं कर उनका आशीरवाद प्राप्त किया विश्नु ने इस पती पुत्रहीना व्यथित नारी के मन को प्रसं करने के लिए मनोवांचित वर मांगने का अनुग्रह किया मारिशा ने जन्न जन्मांतर तक सदैव परम प्रशन सनिय, सुखकारी पती एवं प्रजापती के समान तेजों में पुत्र मांगा तथा स्वयम के लिए अयो निजा, अनित्य सौंदर्य की प्रतिमा, कुलिना तथा असीम गुन्वती हुने का वर प्राप्त किया अतह है प्रचेता, इस दिव्य शक्ती संपन रूप सुष्मा की आकर कन्या का वरन करके तुम तेजस्वी एवं सुयोग्य संतान प्राप्त कर अपनी मनोकामना पूर्ण करो इस प्रकार प्रचताओं ने सौं से संतुष्थ होकर वायू एवं अगणी का निश्वस्न रोक दिया तथा क्रोध शांत कर प्रसन्न मारिषा के साथ विवाह कर पुनाव रिक्षों से अपनी मायत्री स्थापित कर ली इसी मारिशा के साथ संपके करके प्रचेताओं ने प्रजापती दक्ष की उत्पत्ती की दक्ष महाराज ने प्रथम मन से स्रिष्टी करके साथ कन्याओं की उत्पत्ती की इनमें दस कन्याओं का धर्म के साथ विवाह कर दिया तेरह का कश्यप मुनी के साथ तथा 27 कन्याएं चंद्रमा को सौप दी। इनहीं से आगे चल कर देवता, देत्य, गंधर्व, दानव, अपसराएं, नाग, गो, सर्प, पक्षी आदी उत्पन हुए। वस्तु तह मैथुन द्वारा संतानोत पत्ती का क्रम दक्ष से ही प्रार पराशर जी से कहा मुनिव, हमने सुना है कि दक्ष प्रजापती का जन्म ब्रह्मा जी के डाएं अंगूठे से हुआ था, किन्तु आपने दक्ष प्रजापती की उत्पत्ती को प्रचेताओं के मारिशा के साथ संपर्ग से बताया है। यह क्या रहस्य है? पराशर जी ने क थोटे का भेद तब की महत्ता से आंका जाता है, आयू से नहीं। यह अभी सच है कि युगों युगों से दक्षादी अपने नाना रूपों में जन्मते रहते हैं। अता नाम भेद संबंध में शंका करने के लिए लेश मात्र भी अवकाश नहीं है। ब्रहमा जी के आद अंदर एवं रूपवान कन्या असिगनी से विवाह किया तथा उसके साथ मैथुन द्वारा पांच सहस्व पुत्रों को उत्पन किया। दक्ष के इन हर्यश्व पुत्रों को नारत जी ने दिग भ्रमित कर दिया। कहा, जब तक तुम संपूर्ण पृत्वी के बारे में विस्तार से जान समझ नहीं लेते और जब तक तुम्हारी पृत्वी पर पूर्ण गती नहीं हो जाती, तुम्हारा संतानोत पत्ती में प्रवरित होना बेकार है। ये सभी उद्बुध्ध होकर पृत्वी को जानने के लिए निकल पड़े और भिन-भिन दिशाओं में ब पूर्गमपत का राही बनाकर भटकने के लिए छोड़ दिया। ये एक हजार पुत्र भी हर्यश्वों की तरह ही गत हो गए। पुनह लोटकर न आ सके। अब दक्ष के क्रोध का पारावार न रहा। उन्होंने क्रोधित होकर नारद मुनी को शाप दे दिया तथा पुनह स्रिष्टी फैलाने के धर्म से दक्ष ने वैरुनी के साथ संपर्क से साथ कन्याय उत्पन की। इनमें 10 कन्याय धर्म को, 13 कशप मुनी को, 27 सोमदेव को तथा 4 अरिष्ट नेमी को, 2 अंगिरा को, 2 बहुपुत्र को तथा 2 क्रिशेश्व को पत्नी रूप में दी। धर्म क परिवार का विस्तार इस प्रकार है अरुंधती, वसु, यामी, लंबा, भानू, मरुत्वान, संकल्पा, मुहूर्ता, सांध्या और विश्वा। इनसे उत्पन पुत्र क्रमशह पृत्वी के प्रानी, वसुगन, नागवीथी, घोश, भार, मरुत्वान, सभी प्रकार के संकल्प, मुहुरा, भिमानी, देवगन, साध्या और विश्वेदेव उत्पन हुए, इनमें परिगनित वसुगनों की संख्या आठ है, ये हैं आप, ध्रुव, सोम, धर्म, अनिल, अनल, प्रत्यूश और प्रभास, इनकी संतानों का वृत इस प्रकार है, आप से चार प्रत्यूश से देवल, शमाशील और मनीशी की उत्पत्ती हुई तथा प्रभास से ब्रहस्पती की बहीन वर्स्त्री का पाने ग्रहन हुआ, जिससे प्रजापती विश्व कर्मा उत्पन हुए, महात्मा विश्व कर्मा द्वारा खोजे गए शिल्प विधान के सहारे अनेक मनीशी विद्वान अपनी जीविका चलाते हैं। विश्व के चार पुत्र हुए जिनका नाम था अजे कपाद, अहिरवुध्य त्वश्टा एवं रुद्र। इसमें त्वश्टा ने महान य शस्वी एवं तपोशील पुत्र को जन्न दिया। रुद्र के ग्यारा पुत्र जन्न में जिन्हें हर, बहुरूप, त्रयमबक, अपराजित, व्रिश कपी, शंब, कपदी, रैवत, म्रिग्व्याद, शर्व और कपाली नाम दिया। ये ग्यारहों रुद्र त्रिलो की कहे जाते हैं। कशप ने अपनी पत्नियों अदिती, दिती, दनू, अरिष्टा, सुर्सा, स्वसा, सुर्भी, विंता, तामत्रा, क्रोध्वशा, इरा, कद्रू और मुनी द्वारा अपने परिवार का विस्तार किया। अदिती के गर्ब से चाशुष मनवंतर के बारा तुशित देवगंड वैवस्वत मनवंतर में उत्पन हुए। ये बारा ही द्वादश आदिते कहलाएं। इनके नाम विश्णू, इंद्र, अर्मा, धाता, त्वश्टा, पूशा, विवस्वान, सविता, मैत्र, वरुन, अन्शू और भग हैं। सोम की 27 पत्निया नक्षत्र योगिनी हैं। इनसे सोम ने अनेक संपन ओजस्वी पुट्र उत्पन किये। अरिश्टनेमी ने अपनी चार पत्नियों से प्रतीक से चार पुट्र उत्पन किये। इनका प्रथम पुट्र बहुपुत्र हुआ। प्रभाव जमाने लगा। इसके अनुहलाद, हालाद, प्रहलाद एवं सनहलाद चार पुत्र उत्पन हुए। इनमें प्रहलाद हिरन्यक्षिपू की दैत्य प्रकृति के पूर्ण विप्रीत ईश्वरानुरिक्ती में लीन भगवत भजन का विश्वासी था। असुर राज हिरन्यक्षिपू ने प्रहलाद को उसके सदमार्क से विचलित करके अपने बनाए नियमों पर चलाने के लिए बहुत प्रयत्न किये। यातनाय दी, परवतों से गिराया, नागदंश दिया, शस्त्रों से प्रहार करवाएं किन्तु अटल विश्वासी प्रहलाद को लेशमात्र भी प्रभावित न कर सका। विश्णु भगवान की कृपा से वो हर प्रकार निश्प्रभावी रहा। मैत्रे जी ने मुनी पराशजी से निवेधन किया मुनिव, कृप्या प्रहलाद के द्रिर प्रतेग्य रूप की यह कथा तनिक विस्तार से सुनाये। पराशमुनी ने कहा बहुत समय पहले दिति पुत्रहिरन एक्षिपू ने अपने तपोबल से ब्रहाजी को प्रसन करके वर प्राप्त कर लिये, जिनके मद में मदोनमत असुराज ने संपून त्रिलोकी को अपने वश में कर लिया। यह नकेवल इंद्रासन का स्वामी बना बलकी सूर्य, चंद्र, अगनी, वरुन, वायू, कुबेर एवम यम आधी के रूप में भी व्यवहार करने लगा। उसके उद्धंध हो जाने से आतंकि देवगन स्वर्गलोक से भाग भाग कर भूलोक में भटकने लगे। सारे सिध महात्मा, गंधर वेवम नाग देव हिरन्यक्षिपू को ही देवाधी देव मानकर पूजा करने लगे। थिरन्यक्षिपू अपनी शक्ती, प्रभुता एवम वैभव के मद में घोर विशे लिप्थ हो गया और निरंकोश होता गया। थिरन्यक्षिपू ने बालक प्रहलाद की शिक्षा दीक्षा का दायत्वर अपने कुलगुरु को सौपा। कुछ समय बाद हिरन्यक्षिप जब पुत्र की प्रगती को देखने के लिए आश्रम पहुँचे तो प्रहलाद ने शांत मन होकर कहा राजन, जिसका न आदी है न मध्य और न अंत है, जो व्रिध्धी और नाश से मुक्द, जगत को रचने वाला, पालन करने वाला एवम स सनहार करने वाला है, वो परंपद विष्णु ही देवाधी देव हैं, मैं उन श्रीचरन कमलों की ही विनत भाव से पूजा अर्चना करता हूं, पोत्र प्रहलाद के मुक से अपने विरुध इस प्रकार अप्रीतिका वचन सुनकर हिरन्यक्षिपु आग बबूला हो गया, उसने कुलगुरु की और हेय द्रिष्टी से कुपित होते हुए देखकर कहा अरे नीच ब्राहमर, तुने मेरे पोत्र को यह शिक्षा दी है, यह क्या बेहुदा अनर्गल भाशा बोल रहा है, ब्राहमर ने दैत्यराज से गिरगिराते शब्दों में जीवन दान मांगते ह हुए कहा महाप्रभू, आपका पोत्र मेरी दी हुई शिक्षा आपको नहीं सुना रहा है, यह स्वयम अपने विचार दे रहा है, इस पर राजा ने क्रोधी मुद्रा में बालक से कहा रे दुष्ट, तुझे यह अनर्गल आलाप किसने सिखाया है, तो प्रहलाद ने विन नम शब्दों में कहा आदर्णिय पिताजी, वास्तव में सच्चे गुरू तो जन जन के मन में विद्यमान स्वयम विष्णु है, उनकी स्वयम की कृपाही से तो मैं यह सब सीख पाया हूँ, तब हिरन्यक्षिपू ने कहा मूर्ख, इस जगत में मेरे अतिरिक्ट अन्यक कोई परमेश्वर नहीं, पोत्र होने के कारण में तुम्हारा प्रथम अप्राद क्षमा करता हूँ, भविष्य में इस प्रकार की अनर्गल प्रक्रिया की पुनरावरित्ती तुम्हारे लिए संकर पैदा कर सकती है, पूर्ववत शांत भाव से प्रहलाद ने पुनव कहा है पिता, परमपद विष्णू तो सकल जगत के करता, नियमता एवं परमेश्वर हैं, उनहीं की क्रिपा से तो प्रतियक प्राणी अपनी अपनी सुरुची के अनुरूप व्यवहार करते हैं, ऐसा सुन हिरन्यक शिपू ने ब्राहमन को और कठो निर्देश देते हुए ब विद्या अर्जन में प्रवरित हो गया, पुनह कुछ समय व्यतीत होने पर हिरन्यक शिपू ने बालक प्रहलात की परीक्षा ली और वो उसी प्रकार विष्णू के गुणों का गायन करने लगा, थिरन्यक शिपू ने अपने अनुचरों को बालक का वद करने का आदेश दे दिया, थिरन्यक शिपू की आग्या पाते ही सैकडों हजारों राक्षस अस्त शस्त लेकर समूह के रूप में प्रहलात पर आक्रमन करने लगे लेकिन अदेग एवं विश्वासी प्रहलात का बाल भी बांका न कर सके, थिरन्यक शिपू ने अब और अधिक बड़ी सज देते हुए सरपदंच से उसे समाप्त करना चाहा, इसके लिए तक्षक जैसे विशैले साप को आदेश दिया पर विपरीत प्रभाव से तक्षक एवं सरपों की स्वयम की मनिया तूट गई, प्रहलात स्वस्त रहा, उसका कुछ नहीं बिगड़ा, थिरन्यक शिपू ने म प्रहलात हो गए, अब देत्यराज ने उसे अगनी में भस्म करने का आदेश दिया तो अगनी की उश्नता एवं ज्वलिन शीलता भी प्रहलात के लिए प्रभावीन रही, ऐसा देखकर कुल पुरोहितों ने प्रहलात की दिवशक्ती के आगे देत्यराज को समझाते हुए क्रोध शांत करने का परामर्श दिया, उन्होंने कहा हम उसे इस प्रकार शिक्षा देंगे कि वो विपक्ष की तान छोड़ कर आपके प्रती सरल, विनम एवं भक्त हो जाए, धेरन एक्षिपू ने ऐसा करने के लिए समय दिया, किन्तु प्रहलात तो उल्टा देत्य पु इस भी पचा गया, यह सुनकर हिरन एक्षिपू को स्वयम आश्चरे भी हुआ और वो स्तंभित रह गया, अब उसने अपने पुरोहितों को कृत्या उत्पन करने के लिए कहा, अब पुरोहित कुछ सशंकित हुए और उन्होंने हिरन एक्षिपू के भयानक विचार से उस नहीं छोड़ देते, प्रहलाद ने विनम्र होकर कहा महामना, मैं अपने पिता के महत्व को, शक्ती को समझता हूँ किन्तु उनसे भी एक और बड़ी सत्ता है और यह जगत उसी की कृपा से संचालित है, इसके आदिमूल परमपद विश्नु हरी है, गुरुजनों के अने प्रित होकर प्रित्वी को कमपाती हुई, भीशन आघहत एवं उत्पात मचाती हुई प्रहलाद की छाती में त्रिशूल मारने को उद्यत हुई, जैसे ही त्रिशूल का स्पर्ष छाती से हुआ वो अमोग अस्त्रखंध खंध होकर बिखर गया, प्रत्युत्तर में कृत् पर प्रहार किया, दैत्याराज हिरन्यक शिपू ने जब इसका कारण प्रहलाद से पूछा तो उसने विनम्र होकर कहा है पिताश्री, जिसके मन में श्री हरी का वास होता है, उसके लिए यह बहुत सरल सी बात है, जो उनकी सत्ता के विप्रीत आचरन करके अशुप करता है वो उसका फल भोगता है, अता हम सबको चाहिए कि उस आदी शक्ती विश्नु के स्वरूप को पहचाने और प्रानी मात्र से प्रेम पूर्वक व्यवहार करें एहनकारी हिरनिक शिपू अभी भी दर्प से उनमत था, उसने अनुचरों का आदेश देकर सो योजन उचे परवत से प्रहलाद को प्रित्वी पर धकेल देने का आदेश दिया अनुचरों ने वैसा ही किया किन्तु प्रहलाद अभी भी सुरक्षित था, अब देट्याराज ने शंबरासुर का अहवान किया और माया द्वारा प्रहलाद का वद करने को कहा तो देवकृपा से सभी मायाएं एवं उद्पीरन प्रकार निरर्थक रहे और प्रहलाद को अपने समीप बुला कर उसकी परीक्षा रूप में प्रश्न किया नगर्वासियों एवं दास जनों तथा अन्यान्य जनों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए। इसलिए साम, दाम, दन्ड या भेद का उपयोग क्या होगा। मैं मानता हूँ सब प्राणियों के मन में श्री विष्नु विध्यमान है। इन्ही में मन रचाने से मित्र शत्रु का भेद ही नहीं रहता। वो तो अज्यान के कारण ही इस प्रकार के उपाय खोजता रहता है और विध्याओं की खोज कर लेता है, जो उसके लिए लापकारी होती है। मनुष्य मात्र के लिए नहीं। जिस प्रकार अज्यानी पतंगे को चिंगारी समझता है। उसी प्रकार दुरबधी या अल्पबुधी बुध्धीन जीवी प्राणी मात्र में शत्रु या मित्र का भाव रखते हैं। इसी लिए मुक्ती से वंचित रहते हैं। धन, वैभव, महत्ता एवं पत्चाहने से नहीं। कर्म और भाग्य से मिलता है। उद्यम भी अपर्याप्त साधन है। भाग्य के वश्य भूत ही प्राणी कष्ट एवं सुख का भागी होता है। भाग्य पूर्य संचे से बनता है, पूर्य सतकर्मों से बनता है, अता पुना कर्म ही महत्व पूर्ण है, जिससे मोक्ष भी मिलता है एवं सुख भी। इसलिए परंपद विश्नु में मन लगाते हुए उन्हें ही जगदिश्वर जानकर प्रानी मात्र में अभेद मानना फिर शत्रु माइथरी भाव तो अग्यान के कारण होते हैं, सतकर्मों से ही प्रभु प्रसन होते हैं, उनकी प्रसनता से ही जीव प्रसन रहते हैं, अब दैत्याराज को पुनाह भीशन क्रोथ उत्पन हो गया, उसने घरिना स्वरूप पुत्र की छाती में कसकर लात मारी और सेवकों को आग्या दी, इसे कसकर बांध दो और समुद्र में फेक दो क्यूंकि इसके जिंडा रहने से दुरात्मा भी विश्नु गौमी हो जाएंगे। तरहरन्यक शिपू ने सभी समीपवर्ती परवतों की चर्टानों से प्रहलाद को दबा दिया ताकि वो उनके बोच तले दबकर प्राणहीन हो जाए किन्तु देव क्रिपा से प्रहलाद ने लेशमात्र भी कष्ट का अनुभव नहीं किया। यहां तक कि प्रभू की क्रिपा से प्रहलाद के बंधन भी स्वयम खुल गए और शिलाएं हड गई। प्रहलाद नदी में स्नान किये भक्त के समान स्वस्त रूप में समुद्र से बाहर आ गया। अपने उपर प्रभू की क्रिपा के प्रती आभार प्रकट करते हुए प्रहलाद ने विश्नु भगवान की अनेक प्रकार से स्तुती वंदना की। प्रहलाद की अपने प्रती इस अटूट आस्था और विश्वास से विश्णू इतने प्रसन हुए कि उन्होंने स्वयम साक्षात अपने चतुर्भुज रूप में भक्त को दर्शन दिये और क्रिपा सिधू ने उसकी मनोकामना पूरी करते हुए उसे वर्दान मांगने के गदगद प्रहलाद ने प्रभु की क्रिपा से अभिभूत जन्म जन्मांतरों में श्री विश्णू भक्ती में लीन रहने का वर्दान मांगा तथास्तू कहते हुए भगवान परमपद ने उससे किसी अन्यवर को मांगने का जब प्रस्ताव रखा तो प्रहलाद ने कहा प्रभु मेरे पिता के मन में आपके प्रती जो द्वेश है तथा स्वयम शक्तिमान पुंज के रूप में एहम के कारण बार-बार मुझे यातनाय देते हुए मुझे मरवाने के प्रयत्न में लीन रहने से जो पाप जाग गया है खृप्या उससे उन्हें मुक्ति दी तथा अन्य कोई वर मांगने के लिए पुना कहा तो प्रहलाद ने प्रभु भक्ति के अतिरिक्ट कुछ भी मांगने से मना कर दिया इस पर प्रभु ने प्रहलाद को भक्ति का निर्वान पत प्रदान कर गमन किया बालत प्रहलाद प्रभु के आशीरवाद से प्रसंदना अपने पिता के पास गया आदर पूर्वकुन के चरण छुए तो दैत्यराज उसकी दैविया प्रतिभा से हत्प्रभ हो गया और पुत्र के समक्ष पश्चाताप करता हुआ अपना स्नेह प्रदर्शित करने लगा किन्तु विश्नु के प्रती दैत्यराज का द्वेश दूर नहो सका इसलिए विश्नु की भक्ति में लीन प्रहलाद के प्रती भी उसका कृत्रिम्स ने अधिक देर तक टिक न सका और प्रहलाद को दहकते हुए लोस तंब से बंधवा दिया भगवान विश्नु प्रहलाद का यह कष्ट सहन न कर सके ततकाल ही लोस तंब खंड- पुके वक्ष को चीर डाला और उसे यमलोक पहुंचा दिया। पिता के परलोक वासी हो जाने पर स्वयम प्रहलाद ही दैत्यराज के पद पर विभूशित हुए। लंबे समय तक लक्षमी, एश्वर्यक, विलास, पुतरादी सुखी का उपभोग करते हुए अंत में पत के अधिकारी बने। प्रहलाद ने राज्यत्व पाकर भी विश्नु भगवान को सदैव पूजय माना। उनकी स्तुती वंदना में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं आने दी। प्रहलाद के छोटे भाई सनहलाद के तीन पुत्र हुए आयुशमान, शिवी एवं वाशकल प्रहलाद के यहाँ विरोचन ने जन्म लिया। विरोचन से बली उत्पन हुए। बली के सौ पुत्र हुए, जिनमें जीश्ट पुत्र बानासुर बहत बलशाली एवं निपोन योध्धा था। थेरन यक्षिपू के छोटे भाई से उत्कर, शकुनी, भूतसंतापन, महा नाम, महा बाहु तथा कालनाम आदी ने जन्म लिया जो सभी महा बली थे। महर्शी कश्यप की एक अन्यपत्नी दनू थी। इनके साथ संपर्क से मुनी ने द्विमूर्धा, शांबर, अयोमुक्षंकुशिर, कपिल, शंकर एकचिक्र, महा बाहु, तारक, महाबल, स्वर् स्वर्भानू, व्रिश्पवा, महा बली, पुलोम और विप्रचेती आदी पुत्र उत्पन किये। ये सभी बहुत बलशाली एवं महान योध्धा थे। स्वर्भानू ने प्रभा को जन्म दिया व्रिश्पवा के यहां भी तीन कन्याएं जन्मी शर्मिष्ठा। उपद के नाम पर ही पॉलोम एवं कालकेय कहलाए। कशप जी के एक अन्य पुत्र विप्रचिती ने हिर्या न्याश की बहें सिन्हिका से विवाह किया। जिनसे अनेक क्रूर एवं बलशाली पुत्रों ने जन्म लिया। इनमें वियंच, शल्य, बलवान, नम, वातापी, सितकुल काफी विस्तार पा गया। कशप की तामत्रा नामक पत्नी से च्छ कन्याओं ने जन्म लिया। इनसे शुकी से शुक, उलूक और काक उत्पन हुए। शयेनी से बाज, भासी से भास, सुग्रीवी से अश्व, उंट एवं गर्दब। शुची से जल्चर पक्षी तथा मृद्धिका से गीद उत्पन हुए। क्विन्ता से कशप जी ने गरोड एवं अरुन दो पुत्रों को जन्म दिया जो काफी प्रसिद्ध हुए। सर्मा से कशप जी ने अनेक बड़े-बड़े सर्प एवं नप्च पैदा किये। इनकी कद्रू पत्नी से शेष, व अन्य पत्नियों स्वसा, मुनी, अरिष्टा आधी ने यक्ष राक्षसों, अपसराओं एवं गंधर्वों को जन्म दिया। इस प्रकार यह सारी स्रिष्टी कश्यप मुनी द्वारा ही रची गई मानी जाती है। यह सारी स्रिष्टी स्वारोचिश मनवंतर में उपजी थ करते हुए महाराज पराशय ने कहा वैवस्वत मनवंतर के प्रारंब में वारुन यहां हुआ। इसमें स्वयम ब्रम्हा होता बने तथा उनके सातों मानस पुत्रों ने सबतर्शी गन के रूप में स्थान पाया। इस काल में ब्रम्हा ने इन्हें ही नाग, देव, गंधर एवं दानव रूप में जन्न दिया। अपने अधिकांच पुत्रों के नश्ट हो जाने पर अपनी सेवा से प्रसन करते हुए रिशी पत्नी दिती ने मुनी के साथ पुना संपर्क से एक तेजस्वी पुत्र को उत्पन करने का वर्दान मांगा। इस पर मुनी कश्यप न नाश का कारण जानते हुए प्रतिशोध लेने के हित दिती ने कश्यप मुनी के शर्ट के अनुसार वरत करने का निश्चय करते हुए उनके वीरे को धारन किया। देवराज इंद्र को जब इस रहस्य का ज्यान हुआ तो वो श्रधपूर्वक दिती की सेवा में लग गया किन्तु सदैव इस अफसर की प्रतीक्षा में रहता कि किसी प्रकार प्रमादवश दिती के शुध आचरण में कहीं कोई शिथिलता रह जाए तो वो बाधा उत्पन करके अपने घातक को नश्ट कर दे। ऐसा समय भी आया। एक बार निद्रावश दिती बिना चरण धोए अफसर पाकर इंद्र ने हाथ में वज्र को लेकर दिती के योनिमार्ग से कोख में प्रवेश कर लिया और अपने घातक शत्रु गर्ब के साथ टुकडे कर दिये। तब भी गर्ब नश्ट नहीं हुआ तो पुन एक-एक के साथ खंड करके उसे 49 खंडों में विभक्त कर द आएं तथा इंद्र से माइथरी करके उसके सहायक हो गए। महाराज प्रितु को राज्यत्व प्राप्त हो जाने के बाद परमश्री ब्रहाजी ने भी अपने राज्य का विभाजन किया तथा यह विवस्था की यग्य तब वनस्पति ब्राहमन ग्रह नक्षत्रों के अध प्रत्य दानवों का प्रहलाद को, पित्रिगंट का यम को, गजों का एरावत को, पक्षियों का गरुर को, सर्पों का शैशनाग का, धनूओं का व्रिशब को, वन्य पशुओं का सिंग को, उच्छे श्रवों को अश्वों का, स्थावरों का हिमाले को, मुनियों का कपिल जी को, नक जन्तूओं का व्यागर को, वनसपतियों का प्लक्ष को अधिपती बनाया। इसके पश्चात दिकपालों की प्रतिष्ठा की पूर्व के सुधनवा, उत्तर के हिरन्य रोमा, पश्चिम की केतुमान, दक्षिन के शंकपाद बने। ये ही चारो साथ समुद्रों वाली साथ ग्वीपों वाली संपून प्रित्वी का पालन करते हैं। वस्तुतह ये सभी तथा वर्तमान का लेवं भविश्य में भी होने वाले ये अधिपती मूल रूप से विष्णू के ही अंश हैं। सत, राज, ताम के प्रभावाधिक्य या कमी से विष्णू ही स्रिष्टी के निर्माता, पालक एवं सनहारक हैं। अगनी, आतक एवं भूत स्वरूप में स्वयम विष्णू के ही ये द्वादश रूप हैं। उन्ही की सत्ता का यह व्यापक्त्वर उन्ही की माया का स्वरूप है। इस प्रकार परंपद विष्णू की महता का आख्यान प्रवचन करते हुए पराशमुनी ने मैत्रेजी से कहा प्रियवर यह स्रिष्टी इसी प्रकार आदी, मध्य एवं अंत तक ब्रम्हा द्वारा रची जाती है। मरीची एवं प्रजापतियों द्वारा यह विस्तार पाती है। जिसमें जन में जीव अपनी वंश वृद्धी करते हुए इसका विकास करते हैं। इसके काल स्वरूप कारण स्वयम विष्णू ही हैं। उनके विश्वास के बिना स्वयम ब्रम्हा भी अशक्त हैं। जीवुद्वारा उत्पादित वन्शावली में भी विश्णू का ही अंश रूप विध्यमान रहता है। स्वयम विश्नु ही ब्रम्हा के रूप में रचने वाले हैं। यह रुद्र के रूप में सनहारक हैं तथा अपने मूल विश्नु रूप में जगत पालक हैं। इसलिए जड़ एवं चेतन जगत के आदी स्रोथ श्री विश्नु ही है। इनका परमपद निर्गुन रूप के मूर्ट एवं अमूर्थ या क्षर एवं अक्षर रूप होते हैं। क्षर जगत तथा अक्षर परब्रम रूप। संपूर्ण जगत उसकी ही असीम शक्ती का फल है त्रिदेव मूर्थी इसी की प्रधान शक्तियां है। इनका निम्द्वत क्रम इस प्रकार है सर्वोपरी ब्रम्ह, विश्नु महेश, देवगंद, दक्ष प्रजापती, मनुश्य पश्यू, पक्षी, मुरिक, सर्पाधी, व्रिक्ष, लताएं आरोही। जन्म और मृत्यू श्रीत्रेगुन आत्मिका शक्ती आविरभाव एवं तिरोभाव का ही फल है। अतह वस्तुतह यह जगत नित्य एवं अक्षय है, क्योंकि मूलतह तो विश्नु ही इसके कारण रूप है, वे ही संपून जगत को आयो देवं आभूशन रूप से धारन करते हैं। आयो देवं आभूशन रूप से धारन करने का अभिप्राय क्या है? मैत्री जी से यह प्रशन पूछे जाने पर मुनी पराशने वशिष्ट मुनी से इस बारे में जो सुना वो प्रस्तुत करते हुए कहां श्री विश्नु भगवान इस जगत के शुधक शेत्रग्य स्वरूप अर्थात निरलेप, निर्गुन एवं निर्मल आत्मावान रूप में धारन करते हैं। इस प्रकार पुरुष, प्रधान, बुद्धी, एहनकार, पंचभूत, मन, विद्या एवं इंद्रिया सभी विश्नु में समाहित हैं। पूजयों में आदी पूजय देव हैं। वेही अंश रूप में इस जग्ति का निर्मान करते हैं। वेही देवगन, मनुष्य पशु पक्षी आदी अनेक रूपों में जन्नते हैं। चारो वेद, रिक, यजू, साम, अथर्व, इतिहास, महाभारत आदी, उपवेद, आयू, धनू, वेदांत, उपनिशद, वेदांग, व्याकरन, कल्प, शिक्षा आदी, स्मृतिया, मनू, याग्यवल्क्य, कोटिलि, पुरान, समस्त अठारा पुरान, आख्यान, रामायन आदी, अनुवाक, सूत्रग्रथादी, तथा समस्त कावेकला का जो भी उदात्त उतक्रिष्ट है, वो आदी शक्ती विष्णू का ही जगत रूप है, उनसे भिन कुछ भी नहीं, उनमें हृदय से अनुरेक्ती रखने वाला जन रागद्वेश, इंद्रादी से मुक्त देव सुखी एवं त्रिप्त रहता है, श्री विष्णु पुरान का यह प्रथम अध्याई यहां समाप्त होता है, जो जन दैनिक शौचादी से विधिवत निवरित होकर शुधमन से भगवान विष्णु की स्तुती करता हुआ इस प्रथम अध्याई का पाठ करता है, व उत्तानपाद के अतिरिक प्रियवरत के वंच के बारे में भी जानने की इच्छा प्रकट की तो भक्तवतसल पराशर जी ने उन्हें प्रियवरत के संबंध में जो वृतांत सुनाया वो इस प्रकार है, प्रियवरत का विवाह करदम जी की पुत्री से संपन हुआ, इनके यहां दो कन्याओं ने जन्म लिया, जिनका नाम था समराथ एवं कुक्षी तथा दस पुत्र उत्पन हुए अगनीध्र, अगनीबाहु, वपुश्मान, द्योतिमान, मेधा, मेधातिथी, भाविय, सावन, पुत्र और ज्योतिश्मान. इनमें मेधा, अगनीबाहु, एवं पुत्र अपने पूर्वजन के ग्याता होने के कारण सांसारिक्ता के प्रती विरक्त थे. राज्य में इनकी अभिरुची नहीं थी. अतहतेजस्वी हो गए. ऐसा होने पर प्रयवरग्जी ने सब्तद्वीपा पृत्वी को अपने साथ में वित्रित कर दिया. एगनीद्र को जख द्वीप का, वपुष्मान को शालमल द्वीप का, द्योतिमान को क्रॉच द्वीप का, मेधातिथी को प्लक्ष द्वीप का, भव्य को शाक द्वीप का, सवन को पुषकर द्वीप का तथा जयोतिश्मान को कुष द्वीप का भ यति भावान थे अगनीध्रा ने जंबूद्वीप को अपने पुत्रों में इस प्रकार विभक्त किया नाभी को दिक्षिन वर्ती हिम वश भारत वश किम पूरुष को हैं कुट वश हरिवर्ष को नैश द्वश इलावरित को मेरु केंद्रित इलावरित वश रम्य को नीला पर्वत पर तपस्या हितु चले गए भारत वर्ष के स्वामी नाभी देव ने मरू देवी के गर्ब से एक अत्यन तेजस्वी बालक रिशब को उत्पन किया इनहीं रिशब के सौ पुत्रों में भरत जीश्ट पुत्र थे अनेक वर्षों तक न्यायपूर्वक राज्य कर अपने के उपरांत रिशब अपने बड़े पोत्र भरत को राज्य का अधिपती बना कर स्वयम तपस्या के लिए पुल नामक आश्रम को चले गए लंबी अवधी तक तपस्या के उपरांत रिशब ने शरीर त्याग दिया भरत द्वारा विधी नियमों के अनुरूप रा भरत अपने मेधावी पोत्र सुमती को राज्य सौप कर स्वयम शालग्राम में तपस्या करने चले गए और वहीं समाधिगत हुए आगे अपने पुन्य कर्मफल से ही ब्राहमन कुल में उत्पन भरत ने बाद में विश्नु परम पद प्राप्त किया भरत का वन्शा आगे सुमती से इंद्रद्यूम्न, परमिष्ठी, प्रतिहार, प्रतिहर्ता, भाव, उद्गीत, प्रस्ताव, प्रिथु, नक्त, गय, नर, विराट, महावीर्य, धीमान, महांत, मनिस्यू, त्वस्य, विरज, रज, शच्जित से सौपोत्र। इन में विश्वज्योती सबसे बड़े थे, इन सौसे प्रजा का काफी विस्तार हुआ, भाष्ट को नौ खंडों में विभक्त करके 71 युगों तक विश्णु शासन किया। स्वयंभू मनु का यह वन्शी वारा कल्प में प्रित्वी पर व्याप्त था। प्रित्वी के सभी सातों द्वीपों जंबू, प्लक्ष, शालमल, कुष, क्रॉच, शाक एवं पुषकर के चारों और साथ सागर हैं। खारा जल, एकशूर्ज, मदिरा, घृत, दधी, दुगध और मधूर जल के यह सागर द्वीपों को चारों और से घिरे हुए हैं। इन द्वीपों के बीच में ही जंबू द्वीप हैं। जंबू द्वीप के बीच में 84,000 योजन उंचा विशाल सुमेरू परवत है जो की लगभग 16,000 योजन गहरा और 32,000 योजन चौड़ा भी है। इस द्वीप के दक्षिन में हिमवान, हैमकूट और निश्था परवत हैं। उत्तर में नील, श्वेत एवं श्रिंगी परवत हैं। निश्था एवं नील लगभग 11,000,000 योजन, हैमकूट एवं श्वेत 90,000 तथा श्रिंगी का विस्तार 80,000 योजन है। यह सभी परवत दो 2000 उंचे एवं गहरे भी हैं। मेरू परवत के दक्षन में पहले भारत वर्ष है, फिर किमपूरु शेवं हरे वर्ष है। उत्तर की ओर क्रमशह रम्यक वर्ष, थेरन्यमय वर्ष तथा उत्तर कुरू वर्ष है। इनके बीच में इलावरत वर्ष है। यह सभी वर्षों का लगभग 9,000 योजन है। सुमेरू के पूर्व में मंदराचल पर्वत, दक्षिन में गंधमादन, पश्चिम में विपुल और उत्तर में सुपार्शव पर्वत हैं जो चारों और से सुमेरू पर्वत को कलियों के समान चाय हुए हैं। इनकी उचाई 10,000 योजन हैं तथा इन पर लगभग 100 योजन उचे कदम, जम्बू, पीपल एवं वट के पेर स्थित हैं। जम्बू दुइप का नाम ही जम्बू वरिक्ष के कारण पड़ा है, इन वरिक्षों के फल बहुत बड़े बड़े होते हैं, जब ये फल पककर परवत पर गिरते हैं, तो इनके फटने से जम्बू रश से जनतू नदी बह निकलती है। इस रस को पीने से ही यहां के वासी नीरोगी, पसीने, दुर्गंद और इंद्रियक्षय से मुक्त एवं सुरक्षित रहते हैं। नदी के किनारे की मिट्टी भी रस मिश्रित होकर सूखने पर सुवर्मय हो जाती है। सिधपुरुष इसका उप्योग आभूशन के रूप में करते हैं। सुमेरु पर्वत के पूर्व में भाद राश्ว वर्ष तथा पस्चिम में केतु माल वर्ष है। इलावरत वर्ष इन दोनों के मध्यमि स्थित है। सुमेरु पर्वत के चारों और चैतरत, गंधमादन, वैभराज तथा नंदन वन एवा मरूनोद, महाभध्र, असितोअ और मानस नाम के चार सरोवर भी हैं। सुमेरु पर्वत की शाखाओं के रूप में पूर्व दिशा में शीतांब, कुमुंद, कूररी, मालिवान, वैकिंख हैं। दक्षिन दिशा में त्रिकूट, शिशेर, पतंग, रूपक और निशाद पर्वत हैं। पश्चिम दिशा में शीरी वासा, वैदूर्य कपिल, गंधमादन और आरुची पर्वत हैं तथा उत्तर में शंक कूट, रिशब, नाग तथा कालंगादी पर्वत हैं। सुमेरु पर्वत के आकाश में 14 सहस्र योजन तक फैली ब्रह्माजी की नगरी भ्रहमपुरी है। इसकी चारों दिशाओं में इंदरादी देवों की आठ रमनिया नगरीया हैं। श्री विष्णु के चरणों से निकली गंगा चंद्रमंडल को अपनी लहरों से भिगोती हुई स्वर्ग से इसी भ्रहमपुरी में गिरती है। यही से वे चार दिशाओं में चार अलग नामों से सीता, अलगनंदा, चक्षु तथा भध्रा के नाम से बहती हैं पूर्व की और से आती हुई सीता एक परवत से दूसरे परवत पर होती हुई सागर में गिरती है। अलकनंदा दक्षिन से होती हुई भारत में आती है, फिर वो साथ भागों में विभक्त होकर बहती हुई सागर में विलीन होती है, चक्षु पश्चम से होती हुई केतु माल वर्ष में बहती है तथा भधरा उत्तर के परवतों और कुरु वर्ष के उत्तर में बहती हुई सा वाकार में स्थित है जिसके आसपास उत्तर दक्षिन में जठा एवं देवकूर दो मर्यादा पर्वत है पूर्व और पश्चिम की ओर 80 योजन तक फैले निशाध एवं परियात पर्वत हैं इनके बाहरी ओर ही भारत के तुमाल भद्राश्व तथा कुरू वर्ष स्थित है ये वर्ष लोक कमल के पत्तों के समान हैं सुमेरु पर्वत की कंदराओं में सिधर चारणादी वास करते हैं इन पर्वतों पर अनेक रमनिय नगर उपनगर बाग बगीचे उपवन अगनी सूर्यादी के तथा विश्णू एवं लक्षमी के मंदर बने दूए हैं इसकी प मेरु परवत प्रदेशी पूरी प्रित्वी का स्वर्व कहलाता है इसलिए इसमें पुन्यात्माओं को ही निवास का अवसर मिलता है यह व्रितांत सुनाते हुए मूनी पराशने मैत्रेजी से कहा श्री विश्णू ही भदराश्व के तुमाल भारत और कुरु वर्ष में ह सीडित नहीं हो पाते सदस्वस्त फिरिष्ट पुष्ट तथा 10-12,000 साल की आयू वाले होते हैं यह सभी वर्ष नदियों एवं परवतों से सदैव घिरे रहते हैं हिमालय का दक्षिनी एवं समुद्र का उत्तरी भागी भारत वर्ष कहलाता है इस प्रदेश का विस्तार 9 9,000 योजन हैं इन में महेंद्र, मलय, सहय, शुक्तिमानरिक, विंध्य और परियात्र साथ परवत हैं स्वर्ग एवं अपवर्ग की सीड़ी इस भूमी में मनुष्य अच्छे कर्म करके स्वर्ग को प्राप्त होता है समस्थ पृत्वी लोक में केवल भारत वर्ष में ही कर प्रिमफल का महत्व है यह भारत वर्ष नौ भागों में बंटा हुआ है जिन्हें क्रमश इंद्र द्वीप, कसेरू, तामरपर्ण, गबस्तिमान, नागद्वीप, सौम्यक, गंधर्व, वारुन तथा समुद्रवृत द्वीप कहते हैं इसका हजारों योजन लंबा विस इसके पूर्व की ओर की रात तथा पश्चिम में यवन बसे हैं मध्य में वर्ण व्यवस्था के अनुसार ब्राहमन, शत्रिय, वैशिय एवं शूद्र रहते हैं इसमें से ही शद्रू, चंद्रभागा, वेद और स्मृति, नर्मदा एवं सूर्सा, तापी, पयोशनी, न अधी नदिया निस्रित होती हैं, इनके ही किनारे कुरू, पांचाल, पुष्ट, कलिंग, मगद, सौराष्ट्र, आभीर, माल, सैंधव, सौवीर तथा पार्सी आधी गन रहते हैं, इन नदियों के सिंचन से ही तटवर्ती जन अत्यंत स्वस्थेवं शौरेशाली होते हैं भारत वर्ष में समय चार युगों में संचालित होता है सत्ययुग, त्रेता, द्वापर और कलियुग, भगवान विश्नु यग्यपुरुष के रूप में यग्यद्वारा पूजित किये जाते हैं, अन्य दूसरी भूमिया यहां भोग भूमिया हैं, भारत वर्ष कर्म भूमी थे खजारों वर्ष हो तक अनेक महन पूण्यों के संगरा होते जाने के पाती हैं, यहां के इसी वैभव के कारण देवता भी इर्श्या करते हैं, वे सदैव यही कामना करते हैं कि कि प्रकार पूण्य कर्म होने पर उन्हें भारत में ही जंम मिले प्लिक्षद्वीप की चर्चा करते हुए मुनी ने कहा इसके स्वामी मेधाती थी हैं इन्होंने साथ पुत्र उत्पन किये जो क्रम शहषान्थाय, शिशिर, सुर्खोदे, आनंद, शिव, क्षेमक एवं धुरूव थे इनको प्राप्त लक्षद्वीप के साथ खंड इन्ही के नाम से प्रसिध हुए प्रतीक वर्ष परवतों से विभक्त किया गया इस प्रकार इनके विभाजक गोमेद, चंद्र, नारग, दुन्दुभी, सोमग, सुमन, सुभराज परवत हैं यहाँ पर वास करने वाले प्राणी हानी लाब, काष्ट या रोग से मुक्ट सुख पूर्वक रहते हैं इन साथ परवतों से साथों वर्षों में बहने वाली साथ नदिया निकलती हैं जिन्हें अनुतपता, शिखी, विपार्शा, त्रिदिवा, अकिगा, अमृता और सुकृता के नाम से पुकारा जाता है प्लिक्षद्वीप के वर्षों में यूग की कोई दशा नहीं यहाँ का समय सदैवी त्रेता के समान रहता है किन्तु यहाँ वर्णव्यवस्था आवश्य है जिसके पालन से यहाँ के प्रानी रोग मुक्त रहते हुए 5000 वर्ष की आयू पाते हैं श्री विश्नु का यहाँ सोम रूप में भजन पूजन किया जाता है ब्राहमन, क्षत्रिय, वैशिय और शूद्र का यह चतुवन प्लिक्ष द्वीप आर्यग, कुरः, विदिश्य और भावी जातियों के द्वीप के नाम से माने जाते हैं इस द्वीप का नाम भी प्लक्ष नाम के विशाल का इवरिक्ष के नाम पर पढ़ा है यह द्वीप अपने ही समान आकार वाले एक्षूस के समुद्र से घिरा रहता है शालमल द्वीप के अधिपती महावीर वपुश्मान के साथ पुत्रों के नाम पर साथ वर्ष पुकारे जाते हैं जिन्हें श्वेतवर्ष, हरितवर्ष, जीमूतवर्ष, रोहितवर्ष, वैद्यूतवर्ष, मानसवर्ष, सुप्रमवर्ष कहते हैं यह द्वीप चारों और से अपने ही समान विस्तार वाले मदिरा सागर से घिरे हुए हैं मदिरा सागर को उसके दुगुने फैलाव वाले कुष द्वीप ने घेर रखा है आकार में शालमल द्वीप एकशूर सागर से दुगुने विस्तार वाला है इस द्वीप को साथ परवत कुमुद, उननत, बलाहग, द्रोनाचार्य, कंक, महर्शी और कुकुदमान साथ भाजित करते हैं इनसे योनी, तोया, वित्रिशना, चंद्रा, मुक्ता, विमोचनी और निवरिती ये साथ नदिया निकलती हैं इस द्वीप के निवासी ब्राहमन, शत्रिय, वैशिय और शूद्र, क्रमशा, कपिल, अरुन, पती और कृष्न कहलाते हैं इस द्वीप में चलमल, सेमल का एक महान व्रिक्ष होने के कारण ही इस द्वीप को शालमल द्वीप कहा जाता है जियोतिशमान कुष्द्वीप के अधिपती हैं इनके साथ पुत्रों के नाम से ही इस द्वीप के साथ वर्ष पुकारे जाते हैं जिन्हें उद्भिद, वेनुमान, वैरत, लंबन, घृती प्रभाकर और कपिल, वर्प कहा जाता है इनके विभाजित करने वाले ये साथ परवत हैं विद्रूम, हेमशेल, द्यूतिमान, पुन्यवान, कुशेशय, हरी और मंद्रा चल, इन परवतों से साथ नदिया निकलती हैं ये हैं धूत्पापा, शिवा, और मंदेह कहलाए जो भजन पूजन में विश्वास रखते थे, कुश्द्वीप में जगत जनार्दन की ब्रमरूप में पूजा होती है, कुश्द्वीप अपने चारों और समान विस्तार वाले धृत समुद्र से घिरा रहता है, कुश्द्वीप से लगभग दोगुने विस्तार वाला कुश्द्वीप घरित समुद्र को घेरे रहता है, कुश्द्वीप के स्वामी महात्मा द्योतिमान है, इनके साथ पुत्रों के नाम से ही इस द्वीप के साथ वर्ष पोकारे जाते हैं, जिन्हें कुश्चल वर्ष, मंग वर्ष, उष्ण वर्ष, पीवर अंधकारवश, मुनिवश और दुन्दू भिवश कहा जाता है, इनको साथ परवत विभाजित करते हैं, जिनके नाम है क्रौँच, वामन, अंधकारग, स्वाहिनी, दिवावरित, पुंद्री, क्वान और दुन्दू भी इन परवतों से प्रधान साथ नदिया निकलती है जो ये हैं गौरी, मुसुद्वती, संध्या, रात्री, मनोजवा, क्षाती और पुंद्री का, यहां के चतुरवरनी प्रानी पुषकर, पुषकल, धन्य और तिश्य कहलाते हैं, इन पुषकरादियों द्वारा भगवान विश्नु की शिव रूप में पूजा की जाती है यह क्रॉंच द्वीप अपने समान आकार वाले मठे के सागर से चारों और से घिरा है और यह सागर अपने से दोगुने वाले शाकद्वीप से घिरा हुआ है शाकद्वीप क्रॉंच द्वीप से दोगुना बड़ा है तिस द्वीप के स्वामी महात्मा भव्य के साथ पुत्रों के नाम पर साथ वर्ष हैं जिन्हें जलत कुमार, सुकुमार, मरीचिक, कुसुमोद, मौदाकी और महाद्रुम नामों से पुकारा जाता है जिनको उद्याचल, जलाधार, रैवतक, श्याम, अस्ताचल, अंबिके और केसरी ये साथ परवत विभाजित करते हैं सुकुमारी, कुमारी, नलिनी, धेनुका, एक्ष्यू, वेनुका और गबस्ती ये साथ नदिया इन साथ परवतों से निकल कर साथ वर्षों को सीचती हैं सिध्ध गंधरवों से सिज्जित और सुगंधित एक शालुक के आधार पर इसका नाम शाकद्वीप पड़ा यहां के चतुरवनी, प्रानी, क्रमशह, बंगू, मागद, मानस और मंदग कहे जाते हैं ये भगवान विश्नु की पूजा सूर्य के रूप में करते हैं इस शाकद्वीप को उसी के समान आकार वालेक शीर सागर ने घेर रखा है तथा सागर अपने से दोगुने आकार के पुशकर द्वीप से घेरा हुआ है पुशकर द्वीप, शाकद्वीप से दोगुना विस्तार लिए हुए है इस द्वीब के स्वामी महाराज सावन के दो ही पुत्र थे महावीर और धातकी, इनके नाम के अनुसार यहां दो ही वर्ष हैं, इसके बीच में एक मानसोत्तर नाम का परवत है जिसकी उचाई और चोड़ाई 50 सहस्र योजन है, ये दोनों वर्षों को विभाजित करता है, इ और परवत भी कम हैं, यहां पर ब्रह्माजी का उत्तम निवास थान एक वट व्रिक्ष निगोध्र है, भगवान नारायन की यहां पर ब्रह्मा रूप में पूजा की जाती है, ये द्वीब अपने फैलाव वाले गोलाकार मीठे जल के समुद्र से घिरा हुआ है, मुनी प समुद्र सदा जल से भरे रहते हैं, किन्तु चंद्रमा की कलाओं के कारण समुद्र का जल घरता बढ़ता रहता है, पानी का ये उतार चड़ाव 530 अंगुल तक दिखलाई देता है, उन्होंने बतलाया कि मीठे जल के सागर के चारों और एक सुनसान, सुनेहरी धरती है, यहां 10,000 योजन उचा और इतने ही फैलाव वाला विस्तृत परवत है, इस परवत के चारों और घना अंधिरा है, जो भ्रमांट कटाह से घिरा हुआ है, इस प्रकार इस सारे भूम अंडल का फैलाव लगभग 50 करोड योजन है, प्रित्वी के नीचे 10-10,000 योजन की दूरी पर अतल, वितल, नितल, गबस्तिमान, महातल, सुतल और पाताल लोक हैं, क्रमशा इनको भूमी अतल की शुकल वर्ण, वितल की कृष्णल वर्ण, नितल की अरुन वर्ण, गबस्तिमान की पीत वर्ण, महातल की कंकरीली, सुतल की पथरीली और पाताल की सुनहरी है, इन सभी लोकों में रहने वाले यक्ष, नाग, दानव, देत्य, राक्षस, आधी सैकडों जातियां सुख पूर्वक अनेक सुंदर महलों में निवास करती हैं पाताल लोक से नीचे परंपद विष्णु का शेश नामक्तमों में विग्रह है ये शेश भगवान सभी देवताओं द्वारा वंदित और पूजनिय सारे भूमंडल को फूलों की माला की तरह धारण किये हुए पाताल के तल में स्थित हैं पृत्वी और जल के नीचे यमराज की सत्ता के अधीन पापियों के निवास के लिए अनेक नरक बसे हुए हैं जिन में रौरव, महाजवाल, दारून, वहरजाल, सादंज, तमस, अप्रतिष्ठादी प्रमुख हैं जूट बोलने वाला, पक्षपात करने वाला और सच को छिपाते हुए जूठी गवाही देने वाला रौरव नरक भोगता है गौहत्या करने वाला, भृून हत्या करने वाला रोध नरक में जाता है मध्यपान सेवी आदी सूक नरक भोगते हैं क्षत्रियों और वनेकों का घाती ताल नरक में जाता है गुरुपत्नी तथा बहीन के साथ विशेब भोग करने वाला या राजदूतों का हत्यारा तप्त कुम्भ नरक भोगता है पुत्री तथा पुत्रवधू के साथ संभोग करने वाला महाजवाल नरक में जाता है सती साधी स्त्री को कुमार्गी के हाथों बेचने वाला तत्व लोह नरक में जाता है वेद निन्दक और वेद विरुध आचरन करने वाला अगम्यगामी लवर्ण नरक हो प्राप्त होता है मर्यादा भंजक और चोर कर्म करने वाला विलोहित नरक में जाता है देवताओं, ब्राहमनों अत्वा पिता के प्रती द्वेश रखने वाला ख्रिमी भक्ष नरक में जाता है और यग्य का अनिष्ट करने वाला ख्रिमी श्नरक में जाता है देव भूप, पित्रभू या अतिती भोग से पूर्व भूजन करने वाला लाला भक्ष नर्कवासी होता है और प्रानगाती शस्त्र बनाने वाला विश्यसन नरक में जाता है असत प्रतिग्रही और नक्षत रोप जीवी अधो मुख नरक में शूक आधी पक्षियों को पालने वाला मद्यविक्रेता, मित्रगाती और ग्रहदा करने वाला रूघरांधर नरक में, यग्यका विध्वन्स करने वाला वैत्रनी नरक में, पतित सदंश नरक में, नर्कों से होते हुए जल, क्रिमी, जलपशु, पक्षी, पशु, मनुश्य, धर्मात्मा, सज्जन, देवता के रूप में उतरोत्तर श्रेश्ट जाती में जन्नते हुए मुमुक्षु रूप में मोक्ष के अधिकारी हो जाते हैं। प्रायश्चित न करने वाले लोग बार-बार नर्क्वास के फेर में पड़े रहते हैं। अताह मनुश्य के लिए विष्णु का स्मरन ही श्रे हैं। प्रित्वी जितना विस्तार ही उप्रलोग का भी है। इसमें प्रित्वी से एक लाख योजन दूरी पर सूर्य मंदल स्थित है। सूर्य मंदल से एक लाख योजन दूरी पर चंद्र मंदल है और चंद्र मंदल से एक लाख योजन दूरी पर तारा मंदल स्थित है। तारा मंडल से दो लाख योजन दूर बुद्ध ग्रह है तथा इसके बाद शुक्र, मंगल, ब्रहस्पती, शनी, सब्तर्शी मंडल सभी एक दूसरे से दो दो लाख योजन दूरी पर टेके हुए हैं। सबतर्शी मंडल से एक लाख योजन दूरी पर जयोतिश्चेक्र का कामरूप धरूव मंडल है। इसके उपर एक लाख योजन दूर महरलोग है। यहां भरेगु आदी सिध्धगन वास करते हैं इसी महरलोग से दो करोड योजन दूर जन लोग है। यहां ब्रम्हा के मानस पुत्र संकादी रहते हैं। यहां से आठ करोड योजन दूरी पर तप लोग हैं जिसमें कभी दग्धन न होने वाले वेराग जाती के देवता वास करते हैं। यम लोग से बारा करोड योजन दूरी पर सत्यलोग अवस्थित है। इसी को ब्रहम लोग भी कहते हैं। इस हैं और इससे उपर 14 लाख योजन विस्तार वाला स्वर्गलोग है गू भूव स्वर्व ये तीनों जन तप और सत्य और कृतक त्रेलोक्या और कृतक क्रितक कहलाते हैं कल पांद के समय महरलोग जन्शून्य हो जाता है लेकिन नश्ट नहीं होता यह ब्रमांड अपने चारो अकाश से अकाश 10 कुना जहंग्कार से और एहंकार 10 कुना महतत्वर से और यह घिरा रहता है यही संपूर्ण जगत का का परभूत प्रकृत्प्रकृति इसी प्रधान में तिल के समान चेतन पुरुष अवस्थित हैं। प्रधान और पुरुष दोनों ही विश्णु शक्ती से आवेश्टित हैं। प्रधान से महतत्वर से पंचभूत, संपूर्ण विकार से देव, असुर आधी उनसे उनके पोत्र पोत्र आधी उत्पन होते है यह प्रक्रिया बीज के विकास के समान होती है क्योंकि जिस प्रकार बीज के विकास से अन्य व्रिक्षों में प्रस्फुटित होने से पूर्वज व्रिक्ष को कोई ख्षती नहीं होती। उसी प्रकार अन्य अनेक प्राणियों के उत्पन होने से पूर्ववर्ती प्राण विश्नु भी इसके कारण है. विश्नु ही इस जगत की अव्यक्त मूल प्रकृती है. विश्नु से अतिरिक जगत की कोई सत्ता नहीं है. सूर्य के रत का विस्तार 9000 योजन होता है और रत के इशादन का 18000 योजन होता है डेड करोर साथ लाख योजन धूरे की लंबाई होती है इस धूरे में ही रत का पहिया लगा होता है सुभा, दोपहर, शाम तीन नेमिया होती है परिवत्सर आधी 5 और 6 रितूओं के रूप वाले अक्षे स्वरूप समवत्सर में यह संपूर्ण कालचक्र स्थापित है गायत्री, ब्रिहती, उष्णिक, जगती, त्रिष्टुप, अनुष्टुप और पंक्ती साथ छंद होते हैं यही सूर्य के साथ अश्व है सूर्य के रत का दूसरा धूरा साड़े 45 योजन लंबा होता है दोनों इशादंडों का परिमा परत के अनुरूप होता है छोटा धूरा धूरूफ के आधार पर और दूसरा मानसुत्तर परवत पर टिका होता है इस परवत के पूर्व में इंद्र की वस्वोक सारा, दक्षिन में यम की सायमनी, पश्चिम में वरुन की सुखा तथा उत्तर में चंद्रमा की विभावरी नगरेया बसी हुई है सूर्य ही दिन और रात ही व्यवस्था करते हैं, दिशाओं विदिशाओं का ज्यान भी सूर्य से ही होता है, प्रतीक स्थान पर जहां सूर्य उदित होता है, वहीं से दिन शुरू होता है, जहां अस्थ होता है वहीं दिन समाप्त हो जाता है, इसी से पूर्व पश्चिम पूरे भूभाग को अतिक्रमित करने में लगा समय एक दिन रात होता है उत्तरायन में सूर्य मकर राशी में होता है इससे क्रमशा कुम्ब मीन राशियों में चला जाता है इसके पश्चात सूर्य भूमध्य रेखा के बीच में गमन करता है समान दिन रात के रूप में आ जा कर्क में आकर उत्तरायन से दक्षनायन में आ जाता है। इस थिती को पार करने में सूर्य तेजी से घूमता है दिन के समय सूर्य साड़े तेरा नक्षत्रों को बारा मुहूर्तों में तथा रात्री के साड़े तेरा नक्षत्रों को अठारा मुहूर्तों में पूरा करता है। दिन रात की छोटाई और बढ़ाई राशियों के परिमान के अनुसार होती है। उत्तरायन में सूर्य की गती दिन में तेज, रातरी को मन तथा दक्षिनायन में रातरी को तेज तथा दिन में मन होती है। वेदों में रात्री को उशा तथा दिन को व्युष्टी कहा गया है। इनका बीच का काल संध्या काल कहलाता है। इस संध्या के समय संदेह नामक भीशन देत्य सूर्य को डिकारना चाहता है किन्तु ब्राहमनों के सत्प्रयास, ओमकार से और गायत्री के मंत्रोचारन द्वा पूजे जल से सूर्य देव की रक्षा की जाती है। इस जल की शक्ती से ही सूर्य देव दैत्यों का नाश करते हैं। इसलिए ब्राहमनों को सूर्य की रक्षात चाहिए कि प्रातहकाल में तथा दिनात को संध्याकाल को मंत्र पूरे जल सूर्य को अर्ख्या रूप में 15 दिन रात का एक पक्ष तथा दो पक्षों का एक सौर मास होता है। प्रतीक मास में राका और अनुमती दो पूर्णिमाय होती हैं। सिनीवाली तथा कुहू दो अभावस्था होती हैं। माग, फागुन, चैत्र, वैशाक, जीष्ट, आशार ये छह मास उत्तरायन में तथा सावन, भादरपद, अश्विन, कार्तिक, अगहन तथा पौर्ष ये छह मास दक्षनायन में होते हैं। लोकालोक परवत की चारों दिशाओं में सुधामा, शंकपाद, हिरन्यरोमा तथा केतुमान नाम के चार लोक रहते हैं। अगस्त्य के उत्तरी मार्ग और अजवीथी के दक्षनी मार्ग अलग मार्ग से भिन्म रिगवीथी पित्रयान पत हैं। यहां यग्य यगादी करने वाले महात्मा लोग विच्छिन वैदिक धर्म की पुनास्थापना के लिए निरंतर प्रयत नशील रहते हैं। पूर्व धर्म प्रवर्ट तक बाद की संतान के यहां जन्म होते हैं। बाद के धर्म प्रचारक अपनी संतान रूप में जन्में पित्रिगन के यहां जन्म लेते हैं। इस प्रकार ये महात्मा निरंतर सूर्य के दक्षिन मार्ग में आते जाते रहते हैं। सूर्य का उत्तरिय मार्ग देव्यान कहलाता है। यह नागवीथी के उत्तर में तथा सब्तर्शियों के दक्षिन में स्थित होता है। इसमें इंद्रियों पर विजय पाएं लोग, संतान के प्रती अनिच्शुक तथा मोक्ष कमी 80,000 मुनी प्रलैय होने तक वास करते हैं। यही काल त्रिलोक की स्थिती तक अमर अर्थात मृत्यो रहित कहलाता है। प्रलैय काल में पृत्वी से लेकर धरूफ प्रदेश तक सब नश्ट हो जाता है। उपर की और सब्तर्शियों से उत्तर दिशा में उपर धरूफ प्रदेश में विश्नु का तीसरा तेज में द आधार भूत और वर्षा का आधी कारण है यहीं से सब के पापों का नाश करने वाली गंगा निकली है कहा जाता है कि विश्णु के अंगूठे के नाखून से निकली गंगा को धुरूफ दिन रात अपने मस्तक पर धारन रखते हैं इसी पवित्र गंगा के जल में द्वारा अग्मर्षन मंत्र का जाप किया जाता है विश्णुपद से बढ़ती हुई और चंद्रमंडल से होती हुई मेरु परवत पर गिरकर गंगा संसार के कल्यान के लिए सीता अलकनंदा चक्षू और भद्रा नाम की चार धाराओं में बंटकर अलग-अलग चार करने वाले पाप मुक्त हो जाते हैं तर पर यग्य करने वाले निर्वान पत के अधिकारी होते हैं यहां तक कि गंगा सोयोजन दूर से भी नाम लेने वाले का उध्धार कर देती है ऐसी परम पवित्र महिमामई भगवती गंगा का उध्गम स्थान यह विश्णु का विग्रह, तारे, नक्षत, राकाश गंगा की दोरी से ध्रूव के साथ बंधे हैं। उत्तानपाद के पुत्र ध्रूव ने परमपत प्राप्त करने की इच्छा से श्रीमन नारायन विश्णु की आराधना करके शिमुमार के पुच्छ स्थान में स्थिती प्राप्त की। ध्रुव में सूर्य और सूर्य में सकल जगत स्थित है। सूर्य ही संसार का जल खीच कर चंद्रमा का पोशन करता है। चंद्रमा उस जल को नदियों द्वारा अगनी, वायू और अमें मेगों तक पहुँचाता है। मेगों में यह जल निर्विकार रहता हुआ यथा समय बर्सा देते हैं, जिसके स्पर्ष मात्र से पृत्वी के प्राणी निश्पाप हो जाते हैं। अन्न, फल आदी से यग्य अनुष्ठान करके मूनी लोग देवताओं को प्रसन करते हैं। सर्पों तथा राक्षसों से अधिश्ठित होते हुए जगत को प्रकाशित करते हैं। इस प्रकार मैत्रे जी को संपून वृतांत सुनाते हुए पर आशर जी ने बताया कि सभी साथ गण एक-एक मास तक सूर्य मंदल में रहते हैं। मुनी लोग सूर्य की स्टुति करते हैं। गंधर्व यशगान करते हैं, अपसरायन रत्य करती हैं, त्राक्ष असरत के पीछे पीछे चलते हैं, यक्ष सूर्य की किरणों को थामे रहते हैं, सरप्रत की सज्जा करते हैं और बाल खिल्यादी नित्यप्रती सेवक के रूप में देख भाल करते हैं। ये सातों गण ही अ और फिर सूर्य के उदे और अस्थ होने और सूर्य से वर्षा होने की बात जो लोखमत में प्रचलित है उसका क्या आधार हुआ? मैत्रे जी की शंका का समाधान करते हुए पराशर जी ने कहा यद्यपी सूर्य स्वयम साथ गणों में से एक है फिर भी उनकी अपनी विशिष्टता है विश्णू की वेदत्रई पराशक्ती सूर्य को ताप्रूपी उर्जा प्रदान करती है और उपासक की पाप्वृती का नाश करती है प्रातहरिक शक्ती, मध्याहन में यजुशक्ती और अप्रहन में सामशक्ती सूर्य में वास करती है ये अवेद त्रे ब्रम्हा, विश्नु, महेश का भी रूप हैं। सर्ग के आदी में रिक्स्वरूप ब्रम्हा, मध्य में यजुर में विश्नु तथा अंत में साम में महादेव होते हैं। अता इस वैशनवी शक्ति के रूप में ही सूर्य में ब्रम्हा, विश्नु, महेश का वास होता है वस्तुतह सूर्य का कभी उद्य और अस्त नहीं होता वो सदैव स्थिर रहता है उनके सामने आने वाले को दरपन के समान उनमें अपना प्रतिभिम दिखाई देता है सूर्य की सुशुना किरन शुकल पक्ष में चंद्रमा का पोशन करती है और कृष्ण पन होता है सूर्य नारायन इसी प्रकार प्रित्वी से खीचे जल को अनाधी के लिए बरसा कर समस्त प्राणियों को प्रसंद करते हैं पराशम उनी ने सूर्य की भांती ही चंद्रमा आधी ग्रहों के विस्तार को इस प्रकार बताया कि तीन पहियों वाले चंद्रमा के रत और पित्रों की तुष्टी करते हैं। वे अपनी शीतल के रनोद्वारा और शधी आदियों में रस वर्षा करके मनुष्य जीव और कीट पतंगों का पोशन करते हैं। रत में शस्त्रों और पताका भी अपने धंग की अलग होती हैं। चंद्रमा के पास आता है तथा चंद्रमा से निकल कर सौर परवों पर सूर्य के पास आता है केतु का रत पुवाल के धुए सा होता है इसके अश्व लाखवर्णी होते हैं ये सभी रत वायुमाई डोर से धुरूव से बंधे हैं तथा स्वयम धुरूव को घुमाते रहते ह इस चक्र को प्रवह चक्र कहते हैं। वास्तव में श्री विश्णु के जल रूप से ही परवत, समुद्र, नदियों सहेत कमल के आकार वाली इस प्रित्वी की रचना हुई है। इस प्रकार यह सारा भूलोक विश्णु रूप ही है। यह सारी सृष्टी उन्ही का विलास है। जिस समय जीव शुधर रूप में हो जाता है। उस समय पदार्थ भेद का अनुभव नहीं रहता। घर पट आदी की भेद बुद्धी नश्ट हो जाती है। इस बदलते संसा को नित्य मानने की भावना अज्ञान ही तो है। इन्हीं को सत्य मानना मूर्खता के अतिरेक्त और क्या है। जिस प्रकार मिट्टी घड़ा बनती है। फिर वो कपाल बन जाता है। कपाल चूर्ण राज अनुरूप हो जाती है। उस प्रकार परंपत भगवान रूपों में सब जगह व्याप्त हैं। उनसे अलग किसी की कोई सत्ता नहीं। यही तत्व ज्यान है। अब मैत्रे जी ने तत्व ज्यान के विस्तार में जाते हुए पर आशर जी से प्रश्न किया कि भगवन योग-योक्त महात्मा राजा भरत सत्कर्मों के करने पर भी क्यों नहीं प्राप्त कर सके। इसका क्या कारण रहा। मैत्रे जी की जिग्यासा शांत करते हुए पर आशर जी ने बताया प्रित्वी के स्वामी भरत ने शाला ग्राम स्थान पर जाकर परमपद विश्नु का स्तवन अर्चन प्रारंब कर दिया। अहिंसा के पुजारी ह को देखा कि पानी पीने के लिए आये हिरनी सिंग की गरजना से डरकर जैसे ही आत्मरक्षा के लिए एक उंचे स्थान पर कूद कर पहुंची तो उसका गर्भ नदी में गिर गया और हिरनी मृत्यू को प्राप्त हो गई। क्रिपा के आगार महात्मा भरत उस मृगी के शि फिरकर चहल कदमी करने लगा अपनी बाल सुल्ब वृतियों से मृग शावक ने भरत जी के मन में एक ममता जगा दी थोड़ी देर के लिए भी यदि वो मृग का बच्चा कहीं चला जाता तो वे विचलित हो जाते और उन्हें भय लगने लगता कि कहीं बच्चे का कुछ बिगर तो नहीं गया इस मृग के बच्चे ने राजा भरत के राजयकाल को ही अपनी निमगनता में व्यतीत कराया साथ ही इनका मन ईश्वर चिंतन से भी विरक्त हो गया भरत जी के अंतिम समय में उनका ध्यान उस मृग बच्चे में ही अटका रहा इसलिए अगले जन्म म में वे जम्बूमार्ग में ही एक मृग के रूप में उत्पन हुए मृग रूप में भरत जी अपने राजसी अप पूर्वजन्म का समरन करते हुए संसार और अपने परिवार को छोड़ कर शाला ग्राम क्षेत्र में चले गए और अपने मृग बनने के कारण भूत कर्मो का विचार करने लगे इस प्रकार एक बार फिर उन्हें मृग शरीर छोड़ कर ब्राहमन कुल में जन्म लेने का अवसर मिला इस जन्म में भी पूर्वजन्म की यादबनी रहने पर वे संसार से विरक्थ हुए भरत सी लोगों के बीच अपने आपको विक्षिप्त सा प्र भरत जी शरीर से स्वस्थ थे अतव पूर्वजन के कर्मों का निवारन करते हुए जान बूज कर कठिन श्रम में लग गए एक बार राजा प्रिशत के सेवकों ने उन्हें विद्याहीन और संसकार शुन्य जानकर वर्ना श्रम व्यवस्था के विरुद्ध ब्राहमन धर् के प्रतिकूल आचरन करता जानकर वन्य पश्यू बना दिया लेकिन महाकाली देवी उनकी वास्तविक्ता जानती थी उसने अपनी तीक्षन धार वाले हथियार से मुख्य राज सेवक का गला काट कर उसका रेक्टपान किया और योगी पुरुष भरत को बंधन मुक्त किय एक दिन महाराजा सौवर राज अपने रत पर सवार कपिल मुनी से तत्व ज्यान प्राप्त करने के लिए उधर से गुजर रहे थे भरत के वास्तविक रूप को पहचानने में उनसे भूल हो गई और बिना काम का व्यक्ति समझते हुए उसे बलपूर्वक अपने रत में जोदिया भरत जी ने इसको भी पूर्वजन का फल मान कर स्विकार कर लिया और शिविका उठा कर चल दिये भरत जी अन्य तीन व्यक्तियों की अपेक्षा मंदगती से चल रहे थे राजा के सेवकों के बार बार को टोकने पर जब यह ग्यात हुआ कि शिविका भरत जी की म प्रती ऐसे वचन सुनकर भरत ने कहा श्रीमन न मैं मोटा हूं न मैंने आपकी शिविका उठा रखी है न मैं ठका हूं न मुझे श्रम सहन करने की आवश्यक्ता है भरत जी ने उन्हें समझाते हुए बताया कि तुम्हारी शिविका का वहन मैंने नहीं कर रखा पृत्वी पर मेरे पैर हैं और पैरों से कंदो तक अंगों उपांगों में विभक्त यह श्रीर है अता घ्रियों कि अभार कहा तुम्हारा यह श्रीर कहने भर को ही तुट शिविका पर रखा हुआ है वस्तुतह simplify का पर हो और मैं जमीन पर यह भी तुम्हारा भ्रम है स्रिष्टी के प्रत्येक जीव का शरीर पंच भूतों से मिलकर बना है तथा सत्थ, रच्ताम आधी गुन कर्मों के वशी भूत हैं कर्म विद्या जिन्य है, आत्मा शुधा, अक्षर मै शांत और प्रकृती से परे होती है यह न घटी बढ़ती है, न इसमें वृध्धी या क्षरन होता है तब फिर आपका यह कहना कि मैं मोटा हूँ क्या ओचित्य पूर्ण है यदि प्रिथवी पर चरन, चरन पर जंगा, जंगा पर उरू, उरू पर कटी, कटी पर उदर उदर पर बाहु, बाहु पर सकंध और सकंधों पर रखी हुई यह शिविका मेरे लिए भार हो सकती है तो इसी प्रकार तुम्हारे लिए भी भार हो सकती है क्योंकि यह सभी अनात्म तत्व मुझसे और तुमसे आत्म रूप से समान रूप से भिन है इसलिए आपको यह मानना ही पड़ेगा कि इस जगत के सकल प्राकृते को पादानों को पर्वतों, व्रिक्षों, ब्रहों और प्रित्वी आदी का भार समस्त जीवों ने ही तो उठा रखा है है राजन, विचारने के योग्य एक तथ्य यह भी है कि जिस पदार्ट से आपकी यह शिविका बनी है, उसी से तो हमारा तुम्हारा और समस्त जीवों का शरीर भी बना है इसलिए इसके प्रती ममत्व अनुभव करना नितांत असंगत है बेकार से दिखाई देने वाले इस मूर व्यक्ति के मुख से ऐसे तत्व ज्यानी वचनों को सुनकर बुद्धिमान राज शिविका से उतर कर भरत जी के पैरों में गिर पड़ा और बोला है महा ज्यानी कृपया यह बताकर अनुग्रहीत करें कि इस छिपे हुए वेश में आप कौन है आपका यहां शुभागमन किस निमित से हुआ है मुझ मूर्ट की शंका निवारन करने की कृपा करें भरत जी ने कहा मैं कौन हूँ यह बात इतनी सरलता से नहीं बताई जा सकती क्योंकि यह प्रश्न बड़ा जटिल है और इसका सही उत्तर क्या है इसे जानने के लिए अब तक न जाने कितने रिशी और महात्मा इसके बारे में प्रयत्न कर चुके हैं लेकिन सही अर्थ में मैं अमुक हूँ इस बात का उत्तर वे भी नहीं पा सके और जहां तक आने के कारण का बंध है तो यह आना जाना तो मनुष्य के करमफल के लिए होता ही रहता है अता मेरे आगमन के बारे में तुम्हारी जिग्यासा अर्थ हीनसी लगती है राजा ने भरत द्वारा इस प्रकार के वचन सुनकर यह स्वीकार किया कि करमफल भोग के लिए ही जीव देर धारन कर साथ ही मैं कौन हूँ इसका उत्तर नहीं दिया जा सकता ऐसा क्यूं है मैं जानना चाहूंगा और क्रिपा कर आप मेरी जिग्यासा शांत करें कि एहम शब्द से आत्मा में कोई दोश उत्पन नहीं होता लेकिन इसके प्रयोग से अनात्म में आत्म की प्रतिष्ठा उत्प आत्मा से प्रीथक है अप स्वयम इनमें आत्मा का प्रयोग आप किसके लिए और कहा करेंगे और जब समस्थजीव शरीर में एक ही आत्मा के अंश रूप में व Complete यमान है और जब आत्मा एक से अलग कोई वस्तु नहीं है तब मैं तुम आप वेका प्रयोग निरर्थकी तो है इसलिए मैं मैं हूँ तुम राजा हो यह वहन है और यह उसके चालक है यह समस्त प्रजा है इनमें से कोई भी रूप तो सत्य नहीं लकडी की शिविका के बारे आप में यह शिविका यदि एक लकडी से भिन है तो क्या आप लकडी की सत्ता को अलग कर विचार कर सकते हैं आपके सिर पर जो यह छत्र विद्यमान है इसकी शलाखाओं से अलग क्या इसका कोई महत्वर है यदि यही तथ्य हम स्वयम पर या तुम पर लागू करें तो प नमफल के भोग के भिन भिन रूप मात्र हैं क्यूंकि जीव न तो देवता है नहीं मनुश्य तथा न पशु है और न व्रिक्ष ही वास्तव में देखा जाए तो इस जगत में विभिन पद धारन किये व्यक्ति चाहे राजा हो या प्रजा सेनापती हो या सैनिक पारमार् वस्तु तो वही है जिसकी परिमान आधी के कारण कोई संग्या ही न रह जाए तुम अपने बारे में स्वयम सोच सकते हो तुम्हारे कितने ही रूप है प्रजा के लिए तुम राजा हो पत्नी के लिए पती पिता के लिए पुत्र बहें के लिए भाय मित्र के लिए मित्र और शत्रु के लिए शत्रु हो। किन्तु मेरे लिए क्या हो। क्या केवल सिर हो, केवल पैर हो, ग्रीवा हो, सकंध हो या केवल उदर। ये सभी अंगोपांग क्या तुम्हारे हैं। वास्तव में राजन, तुम इनसे अलग हो। अब तुम स्वयम सोच सकते हो कि तुम क्या कौन हो वास्तव में आत्मतत्व को इन सब चीजों से अलग करके ही समझा और समझाया जा सकता है अब तुम ही बताओ इस एहम का मैं तुम्हें क्या परिचे दूँ राजा सौवी राज ने इस प्रकार भरत जी द्वारा परम रहस्य पून एवं दिव्य तत्वग्यान को पा अक्षात आपके रूप में कपिल मुनी ने ही मुझे दर्शन देकर कृतार्थ किया है अब आप कृपा करके यह बताकर अनुग्रहेत करें कि व्यक्ति का परमश्रेय क्या है इस पर भरत जी ने राजा से कहा कि राजन पहले यह विचार करो कि तुम श्रेय जानना चाहते ह या परमार्थ क्योंकि सभी श्रेय परमार्थिक है एक तरफ धन, संपत्ति, राज्य, वैभव, पुत्र की कामना वाले व्यक्ति के लिए देवताओं की आराधना करके इन्हें प्राप्त करना ही श्रेय होता है तो वे पदार्थ उसके लिए परम श्रेय है लेकिन धर्म के लिए त्याज्य है और भोग के लिए प्राप्य है अतर यह परमार्थ नहीं इसी प्रकार पुत्र आदी भी परमार्थ नहीं क्योंकि कोई भी पुत्र किसी का पिता हो सकता है और कोई भी पिता किसी का पुत्र इस तरह प्रतियक पुत्र अपने पिता का रूप औ इस से तो सभी कारणों के कार्य पर्मार्थ कहलाए जाएंगे। राज्य आदी भी पर्मार्थ नहीं हैं क्योंकि वे अस्थाई हैं। कभी हैं, कभी नहीं और यदी ऐसा मान लिया जाए तो पर्मार्थ को भी आने जाने वाला माना जाएगा जबकि वो नित्य और अनश्वर हैं. इसी प्रकार यग्यादी भी वेद आदी से संपन्न होने के कारण पर्मार्थ नहीं हैं. ये भी घी, समिधा, चरुवादी नाश नाश्वान द्रव्यों से संपन्न होते हैं और इन से पूर्ण होने वाली क्रिया यग्यादी भी नाश्वान होते हैं. ज्यानी पुरुष पर्मार्थ को अविनाशी बताते हैं. इसी प्रकार निशकाम कर्म मुक्ती रूप को पाने के लिए साधन तो हैं. साध्य नहीं, इसी लिए पर्मार्थ नहीं. शरीर से आत्मा के प्रिथक होने की प्रक्रिया भी पार्थक्य भाव के कारण पर्मार्थ नहीं होती. इसमें भेद भावना है जबकि पर्मार्थ अभेद है. देखा जाये तो आत्मा और पर्मात्मा का संयोग भी पर्मार्थ नहीं. इसमें आत्मा और पर्मात्मा में यदि बिम प्रतिबिम का सहभाव भी मान ले तो भी इसे उपाधी का निराकरण ही कहा जाएगा। यही कारण है कि इन्हें परमश्रेय कहा जा सकता है, पर्मार्थ नहीं। पर्मार्थ का स्वरूप एक भिन वस्तू है। वास्तव में आत्मा एक ऐसा अव्यव है जो प्रकृती से परे अविकारी। जन्व मरन और वृद्धी से मुक्त सर्वव्यापी और निर्गुन तथा शुधरूप माना जाता है। इसका न तो कभी असत पदार्थों से कभी म पर्मार्थ दर्शन है। इसे इस प्रकार भी कहा जा सकता है कि एक ही वायू वेनू के विभिन छिद्रों से निकल कर सरगम की ध्वनिया निकालती है। यह ध्वनी भेधी उसमें द्वैत का आभास कराता है। इसी तरह नाना देहों के कारण, नाना कम प्रवृतियों के का यह पर्मात्मा भी भेध्वान प्रतीत होता है, लेकिन वास्तव में यह भेध अविद्या रूपी अंधकार के आवरन तक ही सीमित है। भरत ने राजा को महर्शी रिभू द्वारा महात्मा निदाग को दिये गया आदेश का वृतान्त सुनाया रिभू मुनी श्री ब्र लेकिन इसी बीच रिभू ने यह भी अनुभव किया कि निदाग की निष्ठा अद्वैत में नहीं है। इस घटना के हजारों वर्ष बाद एक दिन रिभू मुनी देविका नदी के किनारे बसे मुनी पुलस्त्य के उपवनों से सजजित, सम्रिध्धी से संपन्न और अत रमनिय वीर नगर में निदाग से मिलने आये। गुरु चरणों की श्रधा पूर्वक वंदना करते हुए निदाग उचित रूप में अग्यत दान करके मुनी रिशी से भोजन के लिए घर चलने का अनुरोध करने लगा। यह जानकर मुनी निस पश्ट रूप से आपको बताया कि विप्रवर मेरी किसी भी प्रकार के कुच्सित अन्न की अभिलाशा नहीं है। अतर तुम यह बताओ कि तुम्हारे यहां किस प्रकार का भोज्य पदार्थ प्रस्तुत है। इस पर निदाग ने बताया कि जो सत्तु, बाटी और पूरे इस समय मठा और खान के स्वादिश्ट पदार्थ का भोग करने की मेरी अभिलाशा है। इस पर निदाग ने अपनी पत्नी से इसी प्रकार का भोजन यथा शिगर तयार कराकर गुरु सेवा में प्रस्तुत कर दिया। इसको रिभु ने इच्छा अनुकूल रुची के साथ भोग है। यह सुनकर रिभु ने बतलाया प्रियवर जिसे क्षुधा सताती है, त्रिप्ती उसी की होती है। मुझे तो कभी भूख लगी ही नहीं। इसलिए त्रिप्ती का प्रश्ण ही कहां पैदा होता है। शरीर में पोशन अव्यवों की कमी से भूख तथा जल की कमी से प् स्वस्त। आने और जाने के प्रतियुत्तर में मुनी रिभु ने बताया मैं न तो कहीं जाता हूं न कहीं आता हूं। देहाधी के कारण अलग दिखाई देने के कारण भूख तत्व में भेध नहीं इसलिए तू मैं और वो मूल रूप में अलग नहीं है। यह तू न इसी स्वादिष्ट भूजन को नितांत अस्वादू और सुस्वादू भूजन को नितांत स्वादिष्ट बना देता है। गुरू की कृपा का बखान करते हुए उनसे परिचे पाने की अनुने विने करने लगा। शिष्ट के श्रध्धा भाव को देख कर रिभू ने अपना परिचे देते हुए सकल जगत का कारण रूप वासुदेव परमात्मा का स्वरूप जानने में रूची रखने और अभि प्रजा की सवारी निकल रही थी तथा निदाग कुशासन लिए समिधा के साथ भीर से अलग एक और खड़ा था। निदाग के समीप जाकर मुनी रिभू ने उससे अपरिचे की मुद्रा में प्रणाम किया तथा उसके इस प्रकार भीर से अलग खड़े होने का कारण पू पूछा कि आप तो इसी नगर के हैं क्या बताएंगे कि कौन राजा है और कौन दूसरे लोग हैं। निदाग ने सीधा सपात उत्तर दे दिया देख नहीं रहे। पहार के समान उचा जो महामानव मस्थ हाथी पर चला आ रहा है। वही तो राजा है। शंका करते हुए रि निदाग कुछ विचलित हुआ। फिर भी सयम रखते हुए उत्तर दिया रे भाई। जो नीचे है वही गज है और जो सवारी करता आ रहा है। वही राजा है। दोनों में वहन करने और होने का संबंध है। क्या यह इतनी सामान इसी बात भी तुम नहीं जानते। ट्रिभ भार वहन कर रहे हो, नीचे हो, अता हाथी हो। ट्रिभू ने प्रश्न किया यह ठीक है कि आप राजा के समान है और मैं हाथी के समान। लेकिन यह बताईए, आप कौन है और मैं कौन हूँ। ट्रिभू द्वारा यह तर्क सुनते ही निदाग को आत्मग्यान हो गया तथा गुरू रिभू को पहचान कर उसने उनके पैर पकर लिये तथा उनकी इस निशका महतों की कृपा के लिए बार-बार आभार प्रकट करने लगा। इस पर रिभू ने निदाग को सपष्ट बताया कि बाले काल में तुमने मेरी मन से श्रधा पूर्वक सेवा की थी। इसलिए तुम्हारे हित काम भाव से ही मैं पुना तुम्हारे समी पाया हूँ। थे महा बुद्धी, संसार में सकल पदार्थों में अदवत भाव द्रिष्टी रखना ही परमार्थ का सार है। यही तुम्हारे लिए मेरा उब्देश है। अप्रबोधित निदाग को गुरु मंत्र देकर रिभू चले गए। निदाग ने सर्वतर आतम बुद्धी तथा अदवत भाव को मंत्र रूप में धारन किया। फल्स्वरूप उसको मुक्ती प्राप्थ हो गई। इस कथा को सौवीर नरेश को सुनाते हुए भरत जी ने कहा राजन। जैसे आकाश एक है लेकिन वर्ण भिन्नता के कारण भिन रूप दिखाई परता है उसी प्रकार भ्रम एवं अज्यान के कारण ही आत्मा भिन भिन में द्रिष्टि गोचर होती है। वास्तव में जगत में नित्य आत्मा के अतिरेक्ट कुछ सार नहीं। व्यक्ति को मित्र मित्र के भाव को तिलान जली देते हुए अद्वेत विश्नु हरी का ही नाम जपते हुए मुक्ती का लाप प्राप्त करना चाहिए। इस प्रकार पराशर जी ने मेत्रे जी को बताया कि सौवीर नरेश ने तत्व बोध से परमार्थ बुद्धी को अपनाते हुए अद्वेत को मूल मंत्र स्वीकार कर लिया। भारत जी की भी इसी जन्म में मुक्ती हो गई। तृतिय अ अध्याए। सभी मनवंत्रों के बारे में स्वारोचिश, उत्तम, तामस, ट्रैवत और चाशुष मनु पूर्वकाल में हो चुके हैं। इस समय सूर्य पूत्र वैवस्वत मनु का सात्वा मनवंतर चल रहा है। स्वारोचिश मनवंतर में पारावत तथा तुषित देवता थे। इंद्र महाबली विपश्चित दे पूरुष। उत्तम मनवंतर में पांच देवता थे सुधाम, सत्य, जप, प्रतर्दन और वश्वर्ती तथा इंद्र थे सुषान्ती नाम के देवाधिदेव वशिष्ट के साथ पुत्र मनवंतर के सब्तर्शी थे। आज परशु और दीपतादी उत्तम मनु के पुत्र तामस मनवंतर में सुपार, हरी, सत्य तथा सुधी चार देवगण हैं और प्रतीक देवगण में 27 देवता होते हैं। सो अश्वमेद करने वाला राजा शिवी इस मनवंतर का इंद्र था। सब्तर्शी थे जियोतिरधामा, प्रिथु, काव्य, चैत्र, अग्नी, वनक केतु रूप और जानुबंध आदी पुत्र थे। रैवत मनवंतर के चार देवगण हुए अमिताब, भूत्रत, वैकोंठ तथा सुमेधा जिन में प्रत्येक के अधीन 14 देवता होते हैं। विभू इनके इंद्र तथा हिरन्य रोमा वेद, श्री उर्द्व बाहु, भव्य, प्रिथक और लेक जिनके प्रत्येक के अधीन 88 देवता थे। इनके इंद्र थे मनोजव तथा सुमेधा, विर्जा, हविस्मान, उत्तम, मधू, अतिमानव और सहिष्णू इनके सब्तर्शी हुए हैं। उरू, पुरू, और शत्द्योन इनके बलशाली पुत्र ह इस समय चल रहे श्राध मनवंतर के देवता आदित्य वसू तथा रुद्रादी हैं। पुर्णदर नामक इंद्र हैं तथा वसिष्ट, कश्यप, अत्री, जमदगनी, गौतम। विश्वामित्र और भार्द्वाज इस मनवंतर के सब्तर्शी हैं। श्राध मनु के नौ ध हर मात्मा पुत्र हुए जिनको एक श्वाक, न्रिग, धृष्ट, शयोती, नारिशंत, नाभाग, अरिष्ट, करुश और प्रिश्द्र के नाम से अमेहित किया गया। इन सातों मनवंतरों के परमपद विश्णु के भिन-भिन रूप में मूर्तिमान हुए। अखिल विश्णु की ही विभूतियां हैं। स्वायम भूव मनवंतर में आकूती के गर्ब से उत्पन यग्यपुरुष, स्वरोचिश में तुशिता के गर्ब से उत्पन अजित, उत्तम से सल्या के गर्ब से उत्पन सत्य, तामस में हर्या के गर्ब से हरी, रैव में संभूती के गर्ब से मानस, चाशुष में विकुंठा से उत्पन, वैकुंठ तथा सात्वेश राध्ह मनवंतर में अदिती के गर्ब से उत्पन, वामन रूप में विश्नु ही प्रकट हुए और अखिल विश्व का पालन किया, विश्व कर्मा की पुत्री संग्या का सूर्य से विवाह होने पर मनु, यम, और यमी तीन संताने हुई, सूर्य के तेज को सहन न कर पा सकने के कारण संग्या ने छाया को पती सेवा में छोड़ स्वयम तपस्या के लिए वन को प्रस्थान किया, इसके पश्चात सूर्य ने छाया के साथ विचरन करते हुए शनिश्चर एवं मनु तथा तपती एक पुत्री एवं दो पुत्रों को और उत्पन किया, एक बार सूर्य को यह रह से घ्यात हुआ कि छाया संग्या की रूपत धारिनी है वास्तव शरीर तो वन में अश्वर रूप में तपलीन है तो सूर्य स्वयम अश्वर रूप में वन को गए, वहां संग संग्या के साथ दो अश्वनी कुमार को जन्न दिया वीर अस्राव के दौरान रेवंत को जन्न दिया इसके बाद सूर्य संग्या को अपने साथ ले आए विश्वकर्मा ने सूर्य के तेज को कुछ कम करने का प्रयास किया लेकिन वो केवल तेज का आठवा हिस्सा ही कम कर सके वो आठवा हिस्सा पृत्वी पर गिर कर विश्व कर्माद्वारा विश्णु का चक्र, शंकर का त्रिशूर, कुबेर का विमान, कार्तिके की शक्ती और अन्य अनेक देवस्त्रों के निर्मान में काम आया। चाया पुत्रमनु संग्या पुत्र मनु के समान होने पर सावर्णी कहलाया। आने वाले आठवे मनवंतर के अधिपती यही सावर्णी मनु होंगे। इसके देवता सुतप, अमिताब, मुख्यगण होंगे। प्रतियक गन के अधीन 20 देवता होंगे, इसके इंद्र विरोचन पुत्र बली होंगे, दीपतिमान, गालव, राम, कृप, अश्वत्थामा, व्यास, तथा श्रिंग सप्तर्शी होंगे, विर्जा, उर्वरिवान तथा निर्भी कादी इनके पुत्र होंगे, दक्ष सावर् नवे मनवंतर के अधिपति होंगे, मरीची, गर्भ तथा सुधर्न, देवगन तथा इनमे प्रतियक के अधीन 12 देव होंगे, अध्भुत इंद्र होंगे तथा सावन, द्योतिमान, भाव्य, वसू, मेधातिथी, जियोतिश्मान और सत्य इनके सप्तर्शी होंगे, इनके अधीन 100-100 देव होंगे, शान्ती इनके इंद्र होंगे, थविश्मान, सुकृत, सत्य, तमोमूर्ती, नाभाग, अप्रतिमोजा और सत्यकेतु सप्तर्शी होंगे, सुक्षेत्र उत्तमोजा तथा भरिवे शाधी इनके पुत्र होंगे, धर्म सावर्नी 11 मनवंतर के अधि देवगन होंगे, प्रतीक के अधीन 30 देव होंगे, व्रिश इंद्र होंगे तथा निहस्वर, अगनितेजा, वपुष्मान, भृनी, आरुनी, हविश्मान और अंध सप्तर्शी होंगे, सर्वत्रग, सुधर्मा और देवानी काधी इनके पुत्र राज्य संचालन का कार् ट्रितु धाय, देवराज इंद्र बनेंगे तथा तपस्वी, सुत्पा, तपो मूर्ती, तपोर्ती, तपो धृती, तपो धृती, तायो द्यूती तथा तपो धन सप्तर्शी होंगे, इनके देववान, उप देव तथा देव श्रेश ठादी महान तेजस्वी पुत्र हो प्रुची तेरवे मनवंतर का अधिपती होगा। सुनामा, सुकर्मा, सुधर्मा, देवगन, प्रत्येक के 33 देवता, दिवस्पती इंद्र होगे। निर्मोह, तत्वदर्शी, निश्प्रिकंब, निरुत्सुक, धृतिमान, अव्यय, और सुत्पा सपतर्शी होगे। इनके पुत्र चित्र सेन और विचित्र बड़े कुशल शासक होगे। भौम चोधवे मनवंतर के अधिपती होगे। चाशुष, पवित्र, कनिष्ठा भ पुद्धियादी पुत्र होंगे, जो पृत्वी का पालन करेंगे। थे मित्रे जी, प्रतेक चार योग की समाप्ती पर जब वेदों का नाम समाप्त हो जाता है, तो मनवंतर के सपतर्शी ही वेद प्रचार करते हैं। सत्यय योग के प्रारंभ में धर्म की मर्यादा की स् समाप्ती तक पृत्वी का लालन पालन करते हैं। इस तरह न केवल मनुबल की सपतर्शी, देवगर्ण इंद्र तथा मनुवंशी भी मनवंतर के अधिकारी माने जाते हैं। 14 मनवंतरों के अंत में 1000 योग की अवधी वाले कल्प की समाप्ती होती है। तब इतने समय की ही रात्री होती है। इस समय तीनों लोकों को ग्रसित कर परमपद विष्णु शेश शय या लीन होकर निद्रामग्न हो जाते हैं। इस महाप्रलय रात्री के अवसान पर पुनाहर जोगुन के प्रभाव से स्रिष्टी संरचना होती है। इसलिए मनु, देवता, इंद्र मनु, पुत्र एक तरह से विष्णु के ही सात्वेकंश है। स्वयम, श्रीनारायन ही अनेक रूपों में अवतरित होते हैं, सत्ययूग में कपिल रूप में ज्यान उबदेश करते हैं। त्रेता यूग में चक्रवर्ती राजा के रूप में दुष्टों का सनहार और संतो की रक्षा करते हैं। द्वापर में वेदव्यास रूप में वेदों का विस्तार करते हैं। कलिकाल में कलकी रूप में दुराचारियों पर शासन करते हुए उन्हें सुमार्गी बनाते हैं। इस तरह स्वयम विष्णु ही संपून स्रिष्टी के कारण भूत हैं। यह व भगवान के व्यास रूप के विवरन का व्रितांत जानना चाहा। इस पर पराशर जी ने उन्हें अब तक 28 द्वापरों का व्यास विवरन इस प्रकार दिया। स्रिष्टी के प्रारंभ में वेद अविभक्त तथा एक लाख मंत्र वाला था। 28 विद्वापर में वेद व्यास ने अपने पूर्व के वेद व्यासों के अनुरूप ही चार भागों में सहयुक्त वेद को विभक्त किया। इनके अध्यान के लिए चार विद्वान शिश्यों को दीक्षित किया। पैल को रिगवेद, वैश्मपायन को यजुर्वेद, जैमिनी को सामवेद तथा सुमन्तु को अथर्ववेद का ग्याता बनाया। सूथ जातिया रोम हर्षन को पुरान इतिहास की शिक्षा दी। ऐसा करने के पश्चात वेद्व्यास ने यजु से अध्वर्यू के, रिख से होता के, सोम से उध्गाता के तथा अथर्वन से ब्रम्हा के कर्म की स्थापना की। इस तरह वेद्व्यास ची ने पहले तो वेद्व्रिक्ष की चार शाखाएं प्रस्फुटित की तद्निंतर पूरे वेद्वन की स्रिष्टी की जिसे इस प्रकार देखा जा सकता है। पहल ने रिगवेद का दो वर्गों में विभाजन किया और अपने दो शिश्यों इंद्र प्रमिती तथा वासकली को एक-एक खंट सुनाया। वासकली ने अपने खंट की चार शाखाएं अपने चार शिश्यों को बोध्य, अग्निमात्रिक, याग्यवल्क्य और पराशक को पढ़ाया। इंद्र प्रमिती ने अपने भाग को अपने पुत्र मकंडेया को सुनाया एवं पढ़ाया। इसी प्रकार इनकी शाखाएं तथा प्रशाखाएं शिष्य परंप्रा से आगे फूटती रही और इनका प्रसार होता रहा। इसी परंप्रा में शाकल्य वेदमित्र ने सहीता का अध्यान किया तथा आगे पांच शिश्यों मुद्गल, गोमुक, वात्स्य, शालिय तथा शरीर को पांच उप शाखाओं के रूप में विभाजित किया। इस प्रकार रिगवेद की शाखा प्रशाखाओं के मध्य विस्तार हुआ। इनका प्रचार करने वाले इसी लिए बहवरच कहलाए। व्यासची ने यजुर्वेद का अपने 27 शिश्यों को अलग-अलग घंड रूपों में ग्यान दिया। इनमें एक शिश्य ही ब्रमरत पुत्र यागयवल किया था। एक समय की बात है कि मेरु परवत पर कुछ विद्वान महार्शियों ने सम्मिलित रूप से एक आयोजन किया तथा यह भी विधान किया कि उसमें अनुपस्थित रहने वाला ब्रमहत्या का दोशी कहलाएगा। स्वयम वैश्मपायन ने इस आदेश की अवग्या की जिससे उन्हें स्वयम ब्रमहत्या का दोश सहना पड़ा। इसी क्रम में उनका भागिनी पुत्र भी काल ग्रस्थ हो गया। यह देखकर वैश्मपायन ने इस दोश की गंभीरता समझते हुए अपने शिश्यों से इस इस दोश से मुक्त करने के लिए समर्थ हूँ। याग्यवलक्य की इस दरपपूर्ण उक्ती को सुन व्यास जी न अपने सभी शिश्यों का अपमान अनुभव किया और याग्यवलक्य से अपनी दी हुई सभी दीक्षा लोटाने का आदेश दिया। ततकाल ही याग्यवल कि महाराज ने सारा यजुर्वेद उगल कर फेक दिया। जिसे सभी शिश्यों ने तीतर होकर एकत्रत किया इसलिए इन यजुश्रुतियों को अतितिर रूप में ग्रहन करने वाले रिशी तैंतिर्या कहलाएं। जिन्होंने ब्रह्महत्या दोश के निवारन के लिए यजुश्रुतियों का ज्यान प्रदान कीजिए जो मेरे गुरु श्री वैश्मपाइन जी के स्मरण में भी नहूं। ऐसी भक्त यागेवल्के की जिग्यासा जानकर सूर्यदेव ने उन्हें आया तयाम यजुश्रुतियों का ज्यान दिया। सूर्य ने यह ज्यान देते समय वाजी रूप धारन कर रखा था। इसलिए इन श्रुतियों को वाजनेई सहिता भी कहते हैं। जो भी इसके ग्याता या अध्यान करते हैं वे वाजी कहलाते हैं यागेवल्के द्वारप राप्त इन्शुतियों की कन आदी 15 शाखाएं हुई। पराशर जी ने सामवेद की शाखाओं का विवेचन करते हुए बताया कि महर्शी जैमिनी के पुत्र सुमन्तू और उनके पौत्र सुकर्मा ने सामवेद के भागों का अलग-अलग अध्यान किया। सुकर्मा ने अपनी सहिता के एक हजार भेद किये तथा अपने दो कुशाग्र बुद्धी शिश्यों हिरन्यनाब तथा पौश्पिंजी को इनका ज्यान कराया। ये दो भागों में आगे प्रचारित हुए। धेरन्यनाब ने सहिता को अपने 500 शिश्यों को पढ़ाया तथा वे उदीच सामग कहलाये। पौश्पिंजी ने अपने शिश्यों को अपनी अपनी सहिताओं का अध्ययान कराया। ये प्राच्य सामग कहलाये। फिरन यनाप के ही एक शिष्य ने सारे सामवेद को केवल 24 शाखाओं में विभख्त करके अपने शिष्यों को दीख्षित किया। इस प्रकार सामवेद का प्रचार हुआ। अथर्ववेद की सर्व प्रथम सुमिन्तू ने कबंध को शिक्षा दी। कबंध ने आगे इसे अपने दो शिष्यों देवदर्ष तथा पथ्य को दिया। देवदर्ष के चार शिष्य मेद, ब्रंबली, शौलकाइनी तथा पिपपलाद और पथ्य के तीन शिष्य जाबाली, कुमुदादी और शौनक ने इन्हें सहिताओं में विभाजत किया। शौनक ने आगे अपनी सहिता बभरू और सैंधव नाम के शिष्यों को पढ़ाई। सैंधव के शिष्य मुझ्जकेश ने इसे अपने पांच शिष्यों में बार्ट दिया जिन्हें नक्षत्र, कल्प, वेद कल्प, सनहिता आंगिरस तथा शान्ती कल्प कहा गया। इस प्रकार व्यास जी महाराज ने वेदों का विधिवत शाखाउं उपशाखाउं में विभाजन के पश्चात आख्यान, उपाख्यान, गाथा तथा कल्प, शुद्धी सहिता पुराणों की रचना की। व्यास ने पुरान का ग्यान अपने खास शिश्य रोम हर्शन जी को दिया। इन रोम हर्शन सूद्ध जी महाराज के सुमती, अग्निवर्या, मित्रायू, शांस्पायन, अकृत्वरन और सावर्नी। छे शिश्य हुए ये सभी सनहिताकार थे। व्यास जी ने पुरानों को 18 भागों में विभक्त किया जो इस प्रकार हैं एक। कुछ मुनियों महार्शियों ने इनके अतिरिक भी कुछ अन्यशाखाएं करते हुए उप पुरान भी कहें हैं किन्तु इन में सभी में सृष्टी, प्रलय, मन्वंतर, देवता, रोत्रुन के वनशादी का विस्तार से वर्नन मिलता है। आगे पराशर जी ने इन पुरानों में ही पदम पुरान के अनंतर कहा गया पुरान मैत्रे जी को सुनाने का उपक्रम करते हुए उसमें शर्ग, प्रतिसिग, वन्श मन्वंतरादी का वर्नन करते हुए परंपद विश्णु महाराज के गुनों की विस्तार से महिमा का गा उन्होंने बताया कि विद्याएं 14 प्रकार की होती है। छेह वेदांग, शिक्षा, कल्प, व्याकरन, निरुक्त, छंद, जयोतिश, चार वेद, रिग्यजू, सामधर्वन, तथा मिमानसा, न्याय, पुरान और धर्मशास्त्र. इनमें भी आयूर्वेद, अतशास्त्र, धन नुर्वेद तथा गांधव को भी सम्मिलित कर लिया जाए, तो 18 विद्याएं हो जाती हैं। तीन रिशी होते हैं, ब्रह्मर्शी, देवर्शी तथा राजा। लगभग सभी मनवंत्रों में शाखा भेद एक समान ही रहते हैं, क्योंकि ब्रह्मा के मुक्षे निस्रित भीष्म से किए गए प्रश्ण के उत्तर को सुनाते हुए कहा, भीष्म ने नकुल से कहा था कि उनका एक मित्र था। वो कलिंग देश का ब्रहमन था। एक बार उसकी मुलाकात जातिस्मर मुनी से हुई। उस मुनी ने ब्रहमन को उसके भविश्य के बारे में जो कुछ ब अपने प्रती इस प्रकार आस्थावान ब्राहमन की भक्ति देखकर मुनी ने ब्राहमन को यम तथा यमदूतों के बीच हुने वाला समवाद वर्नित किया। वो समवाद है नकुल। मैंने अपने मित्र से मित्रता के कारण जान लिया था। वही मैं तुम्हें सुना रहा हूँ यमराज ने अपने अनुचरों को यह सपश्ट आदेश दिया था कि विश्नु भक्तों को कभी कष्ट नहीं देना है क्यूंकि यम रूप में मुझे महाप प्रभू विश्नु ने ही प्रित्वी पर पाप बुन्य का लेखा जोखा रखने का कार्य सौपा है। इसलिए तुम विश्नु के शर्नागत भक्तों का आदर करते हुए उन्हें मात्र प्रनाम करके ही छोड़ दोगे। हाँ, जो विश्नु भक्ती से विमुख हैं उन पर और्व से वर्नाश्रम के बारे में जानना चाहा तो मुनी और्व ने इस प्रकार बताया कि ब्राहमन का मुख्य करतव अध्यन शील होना, दान लेना तथा भजन करना ही होना चाहिए। अपनी जीवंचर्या के लिए दूसरों के लिए यग्य करना तथा उन्हें पढ़ान चाहिए। सभी से मित्रता पूर्वक व्यवहार करना चाहिए। सनान नित्य लेकिन पत्नी समागम रितुकाल में ही करना चाहिए। क्षत्रिय का धर्म है ब्राहमनों को दान देना, यग्यादी का कारेक्रम संपन करना, शस्त्रादी से प्रजा की रक्षा, दानवों का दम मितिक कार्य करने उसके लिए भी आवश्यक हैं शूद्र का धर्म है ब्रहमनों या अपने से अवर जाती के मनुश्यों की सेवा करना उसे व्यवहार में विनम्र, शौच्वान, कप्ठीन, स्वामी सेवा में रत, पूजन तथा सत्संग में सनलग्न रहना चाहिए इस पर भी जीव के प्रती दयाभाव, सहिशनुता, सत्य बोलना, पवित्रता का ध्यान रखना, मीठा बोलना, निशकाम कर्म के प्रती आक्रिष्ट होना तथा व्ये के दान के प्रती उदार होना, सभी वर्ण के व्यक्तियों के समान रूप से आचरन के लिए आवश्यक धर्म है हाँ, अपात काल में अवश्य ब्राहमन वैशिय या क्षत्रिय धर्म का, क्षत्रिय केवल न वैशिय वर्ण के अनुरूप व्रित्ती अपना सकता है, लेकिन समयान उकूल परिस्थितियां होते ही पुनह अपनी व्रित्ती पर वापस लौट आना चाहिए पांच वर्ष की अवस्था के पश्चात उपनयन, यग्यो पवीत, संसकार कराकर बालक को शिक्षा हेतु गुरू आश्रम में प्रवेश दिला देना चाहिए, जहां वो गुरू सेवा करता हुआ, गुरू के उपदेशानुसार सत्य का आचरन, वेद का अध्ययन तथा व प्रवेश करना चाहिए, इस आश्रम में पिंदान से पित्रों की, यके द्वारा देवताओं की, अन्नदान से अतितियों की, स्वाध्याय से रिशियों की, संतान पैदा करके प्रजापती की तथा भिक्षादान से परिवराजिकों की सेवा करनी चाहिए, ग्रहस्थी का क करतव्य है कि वो घर में आय अतिथी का सम्मान करें, मीठी वानी से कुशल मंगल की सुध लें, सोने एवं भोजन के लिए शया तथा आसन की समुचित व्यवस्था करें, एक निश्चित अवधी तक ग्रिहस्त सुख भोगने के बाद सद ग्रहस्ती का यह धर्म हो जाता है कि वो अपनी पत्नी को पुत्र के हाथों सौप कर या अपने साथ रखते हुए वन में तपस्या के लिए गमन करें, केश दाड़ी बढ़ा कर पत्र, फल फूल आदी का आहार ग्रहन करते हुए प्रिथवी पर शैन करते हुए गर्मी, सर्दी, बरसाग की चिंता से मुक तपस लोग, दर्प तथा मात्सर आदी बुराईयों से मुक्त रहता हुआ ममता से परे हो जाता है, वो वृत्ती के लिए वृत्ती अपनाता है, समस्त जीवों को अभहधान देना उसका परम दायत्व हो जाता है, इस प्रकार विधिवत संपून जगत को ब्रहम की प्रतिकृती मानते हुए, धर्म का पालन करते हुए आचरन करने वाला मनुष्य अंत में ब्रहम लोग का अधिकारी हो जाता है, सगर के अनुरोद पर पिता का करतव्य समझाते हुए रिशी और जी ने कहा पुत्रूत्पन होने पर उसके सभी आवश्यक संसकार जात कर्म आदी अभ्युदैश राधा करे गुपता और दास का प्रयोग आवश्यक है आठ वर्ष का हो जाने पर पुत्र का यग्यो पवीत संसकार करना चाहिए और इसके पश्चात उसे विद्या पढ़ने के लिए गुरु कुल भेज देना चाहिए शिक्षा के संपूर होने एवं दीक्षित होने पर यदि पुत्र नैश्ठीक ब्रमचारी के रूप में जीवन वितीत करना चाहिए तो उसे वहीं गुरु आश्रम में गुरु एवं गुरु पुत्रों की सेवा करना चाहिए यदि वानप्रस्थिया सन्यासी बनना चाहिए तो उसे उसके लिए स्वतंत्र कर दिया जाए ग्रिहस्ट पालन में अपनी वृत्ती बना ले तो सुयोग्य कन्या से उसका विवाह कर देना चाहिए कन्या की आयू वर की आयू की तीन चौथाई होनी चाहिए और व्मुनी ने विवाह का उलेक करते हुए सगर को बताया की विवाह आठ प्रकार के होते हैं ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, आर्य विवाह, प्राजा पात्य विवाह, असुर विवाह, गंधर्व विवाह, ट्राक्षस विवाह तथा पिशाच विवाह इनमें से अपने अपने वर्ण में मान्या और अपनी कुल परमपरा के अनुसार पिता को चाहिए कि पुत्र का घर बसाए एक पिता का अपनी संतान के प्रती यही नैमितेक और कावे कर्म है इसी की पूर्ती करने पर वो इस लोक में यश का तथा पर लोक में परमगती का अधिकारी होता है पर आशर जी ने ग्रिहस्त के मुख्य आचरन इस प्रकार बताए बुद्धिमान व्यक्ति का धर्म है कि सुभा सवेरे उठे आलस्य को त्याग कर ग्राम या कस्बे से दूर शौचादी से निवरित होना चाहिए मलमूत्र के समय सिर को वस्त्रों से ढख लेना चाहिए ऐसे स्थान पर मनुष्य को अधिक समय न तो रहना चाहिए और न बोलना चाहिए मलमूत्र से निवरिती के बाद एक बार लिंग में तीन बार गुदा में मिट्टी लगा कर साफ करना चाहिए दस बार बाएं हाथ को साथ बार दोनों हाथों को धोना चाहिए फिर पेरों का प्रक्षालन करके कुल्ला करके मूँ धोकर स्नानादी से निवरिथ होकर देवों, पित्रों तथा रिशियों का तरपन करना चाहिए. यदि घर पर उपस्थित हो तो कुल्पु रोहित ब्राहमन और अतिथी को भी भूजन करना चाहिए. इसके बाद स्वयम शांति पूर्वक भोजन करना चाहिए उसे पहले मीठा, फिर नमकीन, फिर खटा और अंत में कटू और टीक्षन पदार्थों का सेवन करना चाहिए मनुष्य को पहले द्रव, बीच में ठोस तथा अंत में द्रव का सेवन करने से कभी रोग नहीं घेरता वो सदैव स्वस्थ रहता है इसके बाद धर्म के अनुरूप कार्य करता हुआ अपनी आजीविका के लिए धन अर्जित करने का उपक्रम करें संध्या उपासना करनी चाहिए संख्या उपासना दिन के उद्धै और अंत के समय दोनों समय करना बुद्धिमान पुरुष का परम करतव्य है सद्ग्रहस्त को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि वो पुलिंग नक्षत्र में युगम और उनमें भी पीछे की रात्रियों में शुप समय में अपनी विवाहिता स्त्री के साथ ही समागम करे यदि स्त्री अप्रसन है, रोगी है, रजस्वला है, अनिच्छुक है, क्रुध है, दुखी या गर्भवती है या स्वयम पुरुष इनमें से किसी से ग्रस्त है तो उसे समागम नहीं करना चाहिए भूखे पेट या अत्यंत गरिष्ट भोजन किये होने पर भी स्त्री समागम वर्जित हैं, इसके अतिरिक चतुरदशी, अश्टमी, पूर्णिमा और संक्रांती में प्रातहकाल, सांकाल तथा मलमूत्र के वेग के समय में ब्राहमन, देवता और गुरु के आश्रम, चैत प्रिक्ष के नीचे, पशुशाला, तीर्थ स्थान चौराहा जल आंगन में भी कभी मैथुन नहीं करना चाहिए, इससे न केवल बल, धन, आयू की हानी होती है, बल की व्यक्ति अप्यश का भागी बनता हुआ घोर नरक वासी होता है, एक अच्छे ग्रहस्थी का धर्म है कि उसे सदैव स्वच हुजले वस्त्रधारन करके रहना चाहिए, सत्य प्रिय और मधुर भाशी होना चाहिए, सजजणों के प्रती उदार और सेवा भाव रखने वाला तथा सोच विचार कर काम करने वाला होना चाहिए, नाक न कुरेदना, बंद मुँ से न खासना, जोर से न हसना, शब्द करते हुए अपान वायू न छोड़ना, ना खुनों को न चबाना, मूंच दाड़ी के बाल न चबाना, प्रत्वी पर न लिखना, दूसरे की नगन स्त्री को न देखना, उदे और अस्त होते सूर्य को न देखना, रात्री में चोरा ही, चैत्य व्रिक् करना तथा भोजन, देवपुजन, शुपकर्म और यग्यादी के समय न थूकना या न छीकना तथा अकाल, बादलों की गर्जना, पर्वत्योहारों, चंद्र और सूर्य ग्रहन के समय या किसी अशुद्ध स्थिती में अध्यान का न करना ही अपेक्षित है। इस प्रकार और व्मुनी ने राजा सगर को एक सद्ग्रहस्त के लिए आचरन के योग्या विधी विशेश का उपदेश देते हुए आगे प्रेत क्रिया की विधी बताते हुए कहा अपने बंधू बांधों को ठीक प्रकार से स्नान करा कर फूल मालाओं से सजजित कर इसके लिए पहले उन्हें वस्त रोस हित किसी जला शय में स्नान कराके मृट संबंधी को जल्की अंजली देनी चाहिए शाम के समय गाव में प्रवेश करके तिंकों की शया पर सोना चाहिए शौच काल में केवल दिन में ही निरामिश भोजन करना चाहिए युश्टिकाल इसके अलावा ब्राहमन के लिए 10 दिन, क्षत्रिय के लिए 12 दिन, वैश्य के लिए 15 दिन और शूद्र के लिए एक मास का अशौच माना गया है। समता के अनुसार 3, 5, 7 या 9 ब्राहमनों को श्रधा पूर्वक भोजन कराना चाहिए प्रेत की त्रिप्ती के लिए कुशासन पर पिंददान करके चारो वर्नों के प्राणियों को जल, शस्त्र, कोडा और लाठी का स्पर्श करना चाहिए। अत्वा सपिन संतानों में पैदा हुआ पुरुष ही श्रधादी कर्म करने का अधिकारी होता है। माग की अमावस्या के रोज यदि शत्भिशा नक्षत्र का योग हो जाए तो यह सयोग पित्रिगन की त्रिप्ती के लिए दुरलब किंतु परम पावन एवं उतक्रिष्ट होता है। घनिष्ठा नक्षत्र के योग से उस समय अपने कुल्वंशी द्वारा दिया गया तरपन 10,000 वर्षों तक पित्रों को त्रिप्त करने वाला होता है। भाद्र नक्षत्र के योग से 1000 वर्ष तक त्रिप्त होते हुए सोते रहते हैं। इसी तरहे किसी भी देथी को गंगा, शद्रू, यमुना, पिपासा, सरस्वती। गोंती आदी नदियों में स्नान करके आदर एवं श्रधा पूर्वक किया गया तरपन पित्रों को सोख एवं आनन प्रदान करता है। पित्रिगंट सदैव यही इच्छा एवं कामना करते हैं कि उनके कुल में ऐसा मतिमान वंशज उत्पन हो जो धन से लोब से मुक्त होकर हमारे लिए पिंड का दान करे। और व्मुनी ने बताया कि श्राध कर्म के लिए पवित्र बुध्धी एवं सुशिक्षित वेदग्या ब्राहमन होना चाहिए। किसी भी दुशकर्म में प्रवरित व्यक्ति, मित्रगाती, चोर या कुमारगी ब्राहमन इस कर्म के लिए आमंत्रित न किया जाए इसके लिए श्राध से एक दिन पूर्व सुपात्र को श्रधा पूर्वक आमंत्रित करना चाहिए। हाँ, यदि श्राध के दिन कोई बिन बुलाया ब्राहमन आ जाए तो उसे भी भोजनादी कराकर संतुष्ट करके भेजना चाहिए। श्राध कर्म के लिए सबसे पहले ब्राहमन के पैर धुलाकर कुशासन पर आसीन कराके अर्ग्यदान करे। उनकी आग्या लेकर देवों का अहवान करें। विधि पूर्वक धूपदान करके ब्राहमन के निर्देश पर मंत्रोप चार द्वारा पित्रों का अहवान करें। तद्नंतर अग्नी में मिष्ठान की आहूती देकर ब्राहमनों को श्रधपूर्वक भोजन कराएं। ब्राहमनों को भूजन कराते समय अपने पितामह या पित्रिगणों को ब्राहमनों के शरीर के अवस्थित मानकर श्रधापूर्वक उनकी त्रिप्ति करनी चाहिए। श्राध कर्म करने वाले कर्टा के लिए यहां आवशक है कि वो सतोगुनी भाव बनाय हुए क्रोध, उद्वेलन और असहिश्नुता अत्वा असयम का आचरण न करे। गया जी में किया गया श्राध कर्म अधिक पुन्यदाई होता है और ऐसा करने वाला श्राध कर्मी अपने पित्रों को शांत करके अपने जन्म को सफल करता है। पुन्यात्मा ही रहता है। मैत्री जी को सत शब्द का व्यापकर्थ बताते हुए मुनी पर आशर जी कहने लगे सत शब्द का अर्थ साधू होता है अर्थात सत कर्म करने वाला दोश्रहित व्यक्ती ही साधू है और ऐसे व्यक्ती द्वारा किया गया आचरण ही सदाचार इसके वक्ता और कर्ट्ता सब्त रशिगन मनु और प्रजापती हैं। एक और सदाचारी व्यक्ति जहां अपने सतकर्मों से लोक पर लोक को सुधार लेता है। वही इनके प्रतिकूल व्यवहार करने वाला व्यक्ति अपने कर्मफल के आधार पर दुर्गति पाता है। मैत्री जी ने पराशर जी से कहा कृपया मुझे नगन का स्वरूप समझाते हुए बताइए कि नगन किसे कहते हैं और व्यक्ति अपने किस आचान से नगन होता है। इसके उत्तर में पराशर जी ने महात्मा वसिष्ट द्वारा भीश्म को दिया गया वक्तव्य सुनाया। प्राचीन काल में देवता और राक्षसों के बीच काफी समय तक घमासान युद्ध होता रहा। उस युद्ध में देवता पराजित हो गए। तब देवताओं एक शीर सागर के उत्तरियतर पर जाकर तपस्या करके भगवान विश्नु की स्तुति की और अनेक प्रकार से उनकी आराधना की। देवताओं के इस प्रकार स्मरन किये जाने पर भक्तवतसल विश्नु गरूर पर सवार होकर अपने पूर्ण रूप में प्रकट हुए। उनके हाथों में शंक, चक्र, गदा, पादम सुशोभित थे। देवताओं ने अपने समक्ष विश्नु को देखकर उनसे दैत्यों से रक्षा करने की प्रार्थना की। देवताओं की दूर्दशा देखकर द्रवित हुए भगवान विश्नु ने माया मोह को अपने शरीर से अलग किया और देवताओं को मोहनी शक्ती देते हुए बोले कि यह शक्ती मोहिनी के रूप में मैं तुम्हें देता हूँ जिससे देत्य मोहित हो जाएंगे और वेद के प्रतिकूल आचरन करने लगेंगे। इस प्रकार पत्भरष्ट होकर युद्ध में पराजित होकर मारे जाएंगे। अपने उपक्रम में सफल हुए देवगण मोहिनी शक्ती को लेकर पुनव युद्ध क्षेत्र में आ गए। माया गिह तब किसलिए कर रहे हैं? सांसारिक सुक वैभव के लिए या जन्म सफल की कामना से? दैत्यों ने तब का उद्देश पालो के क्फल इच्छा को बताया. तब माया मोहिनी शक्ती ने उन्हें सुझाया इसके लिए मेरे अपेक्षाकृत सरल धर्म का सहारा क्यू नहीं लेते. अनावश्यक रूप से स्वर्ग प्राप्ती या मुक्ती के लिए इस बेचारे शरीर को कश्ट देने की क्या आवश्यक्ता? इस तरह माया मोह ने जूठी साधना के भुलावे में तप स्यारत दैत्यों को वेद विरुद्द और भरष्ट आचरन में प्रवरित कर द इसके पश्चात माया मोह में अन्य असुरों से भी बुद्ध धर्म का उपदेश देकर उन्हें यग्यकर्म से विरत कर दिया. यहां तक कि अब ये लोग इनकी निंदा पर उतर आए और इनके द्वारा निर्देशित विधिनिशेद का, यग्यपालन का और पित्रिगनों के श्राध कर्म का उपहास करने लगे. एक तरफ तो देवताओं में माया मोह द्वारा असुरों और दैतियों को वेद भरिष्ट कर दिया, दूसरी तरफ स्वयम भीशन युद्ध की तैयारी में लग गए. इस प्रकार एक बार जब फिर युद्ध की स्थिती आए तो पत मकर्म का भेद भुला बैठे थे. वेद मार्क छोड बैठे थे. इस प्रकार वेद त्रई का परित्याग करने से ही ये लोग नगन कहला है? इसलिए त्रई धर्म का परित्याग ही नगनता है. अपने धर्म का पालन न करके अन्यकर्म में प्रवरत भी नगन ही कहलाता है. इ उसकी पतनी का नाम शेव्या था, ये बड़ी धर्म प्रायना थी, उस धर्म परायन एवं पती व्रता के साथ एक बार शत्धनु ने परम समाधी द्वारा परम पद विश्नु की आराधना की, दोनु पती पतनी श्रधा पूर्वक, श्रधा भाव से व्रतदान करते हुए ज मित्र एक पाखंडी नगन के दर्शन हो गए, अपने मित्र के भाव में उन्होंने उस नगन से बातचीत कर ली, यद्यपी विदूशी, धंप्रायना तथा सुलक्षन पतनी शेव्या ने उससे कोई समवाद नहीं किया, तथा सूर्य दर्शन द्वारा उस पाप का शमन भ पेली, नगन पाखंडी से समवाद के कारण शत्धनू तो कुत्ते की योनी में उत्पन हुआ और शेव्या काशी के नरेश के यहां उत्पन हुई, शेव्या को पूर्व जन्म की सारी घटनाय स्मरन थी, वो पूर्व स्मरना थी, इस कारण उसने विवाहा नहीं किया, बोली है महाराज, याद कीजिए, अपने पूर्व जन्म के बारे में विचारिये, वरत उपवास काल में आपने पाखंडी से समवाद किया था, इसी कारण आपको यह निकरिष्ट एवं घरिने तियोनी मिली है, राजकन्या पूर्व जन्म वाली शेव्या रानी के अनेक बार समरन कराये जाने पर कुत्ते को सभी स्थितियां जियों की तियों याद आ गई, इससे वो उद्विग्न हो गया और प्रान त्याग दिये, इसके पश्चात राजा ने गीदर, बगुला तथा कौई की योनिया प्राप्त की, विदूशी कन्या ने अपने ग्यान चिक कन्या ने इस जन्म में भी पूर्वजन की याद दिलाकर उसे प्रबोधित किया, घर जाकर अश्वमेद के जल से उसे सनान कराया, इससे उसके सारे पाप शमित हो गए, अब वो अगले जन्म में जनक के घर में उत्पन हुआ, जनक के पुत्र के युवा होने पर काशी नर रहकर अनेक प्रकार से सुखी जीवन व्यतीत किया, इस प्रकार दोनों ही जब, तब, दान आदी से विश्नु का आराधन, स्तावन करते हुए परमधाम के अधिकारी बने, यह कथा सुनाने के पश्चात पराशर जी ने पाखंडियों, नगनों, दुराचारियों तथा प तिथी को श्रद्धा से न देखने वाला, पित्रों या पूजियों से पहले भोजन करने वाला, अपविध्या अपवित्र तथा वेदत्रई के विरुद्ध आचरन करने वाला व्यक्ति नगन कहलाता है, यह सभी घोरपात की नरक के भागी होते हैं, इनकी छाया से भी अतोर्थ अध्याय, मैत्रे जी द्वारा राजवन्षों का आख्यान सुनने की जिग्यासा देख कर श्री मुनी पराशत जी ने कहा मुनिव, अब तुम सर्व प्रथम इस श्रिंखला में मनुवंच का आख्यान सुनो, मनुवंच के आदी पूरुष स्वयम ब्रम्हा जी ह इस वंच में अनेक पराक्रमी, पुरुषार्थी, तेजवान, यशस्वी और कुशल राजा हुए हैं। इस स्रिष्टी के आदेव विश्नु हैं। उन्ही के शरीर रूप में हिरन्यगर्ब ब्रम्हा का सर्व प्रथम अवतरन हुआ। ब्रम्हा के डाएं अंगूठे से प्रजापती दक्ष, दक्ष से पुत्री अदिती का जन्म हुआ। इन्हीं ब्रम्हा की पौत्री अदिती के यहां विवस्वान ने जन्म लिया। ये मनू इन्हीं विवस्वान के पुत्र थे। आगे मनू के ही दस पुत्र उत्पन हुए इनका नाम था इक्ष्वाकू, द्रिश्ट, शर्याती, नरिश्यंत, प्रांशू, नाभाग, दिश्ट, करुश और प्रिश्ध्र, एक और रुचिकर प्रसंगी है कि मनु ने पुत्र की इच्छा से मित्रावरुन को प्रसंद करने के लिए यग्य का अनुष्ठान किया, किन्तु यग्य की भूल से अनुष पहली भाती पोशन होने लगा, युवा सुध्यून एक बार पार्वती जी के आरक्षक शेत्र में प्रवेश करने के कारण शाप का भागी बना और पुनह स्त्री रूप में परिनत हो गया, इसी परिवर्तित कन्या का चंद्रमा के पुत्र बुद्ध के साथ पाने ग्रहन हुआ जिसके फल्स्वरूप स्त्री बने सुध्यून के गर्ब से पुरूर्वा का जन्म हुआ, तत पश्चात रिशियों ने सुध्यून के पुनह युवक रूप में परिनत हो जाने के लिए प्रभु का यग्या रूप में बड़ी तनमयता एवं निष्ठा से आहवान क किया, यग्या प्रसाद के फल्स्वरूप यह स्त्री पुनह सुध्यून रूप में परिवर्तित हो गई, अब पुरुष सुध्यून ने उतकल, गया तथा विनत नाम के तीन पुत्रों को प्राप्त किया, महराज मनु ने मनु वशिष्ट के आदेश से सुध्यून को प् जनु का एक पुत्र व्रिशगर शाप का भागी बना और शूद्र योनी को प्राप्त हुआ, करुष के यहां कारुष नाम से महा पराक्रमी क्षत्रिय उत्पन हुए, दिश्ट का एक पुत्र नाभाग वनेक हो गया, इसका वंश इस प्रकार फला नाभाग के यहां जन्मेजय ने जन्म लिया, जन्मेजय से सुमती उत्पन हुए, ये सभी विशाल वन्शी कहलाए, महाराजा विशाल बड़े प्रतापी राजा थे, विशाला नगरी भी इन्ही की बसाई हुई थी, शर्याती की पुत्री सुकन्या ने च्यवन रिशी से विवाह करके आनत को जन्म दिया जो बहुत ही धार्मिक प्रवृती का था, शर्याती ने बाद में इसे अपने पुत्र के रूप में गोध ले लिया, आनत के रेवत न के साथ ब्रह्मा लोक में श्री ब्रह्मा जी के समीप पहुचा, ब्रह्मा उस समय गंधर्वों का अनृत्य गायन सुनने में व्यस्त थे, रेवत को प्रतीक्षा करनी पड़ी और इस प्रतीक्षा में उसे कई युग बीट गए, यद्यपी रेवत को यह समय एक महूट के स तुम्हें यहां आय बहुत लंबा समय बीट गया है, कई चतोरियोग पूरे हो चुके हैं, इस समय प्रित्वी पर 28 वा मनवंतर समाप्ती पर है, कलियोग शुरू होन वाला है जिन लोगों के नाम तुमने समभावित वरों में गिनाय है उसमें जहनेक के वन्शों का भी ल जब हूँ, ऐसी दशा में मैं अपनी कन्या का हाथ किसके हाथ में सौपूँ, तब ब्रह्मा ने कहा राजन, सर्वभूतों के आदी पूरुष स्वयम विश्नु इस समय अपने अंश रूप में अवतरित हो गए हैं, तुम्हारी कुशस्थली अब द्वारिका पूरी में बदल चुकी है, वहां स्वयम नारायन बलराम के रूप में विराजमान है, तुम अपनी कन्या का पाने ग्रहन उन्ही के हाथों करो, ऐसा सुनकर रेवत ब्रहमलोक से लौट गया, द्वारिका पूरी में श्री बलराम के साथ कन्या रेवती का पाने ग्रहन करा दिया, बलर के नगर कुशस्थली पर अपना अधिकार जमा लिया कुकुदमी के भायों को मार कर भगा दिया भाय भी त्रेवत वंशी छित्राय हुए इधर उधर भाग गए उनके अनेक दिशाओं में फैलने के कारण ही उनके वंशच क्षत्रिय सब दिशाओं में फैल गए मनु पोत्र धरिश्ट्र के वंश में धार्ष्ट क्षत्रिय हुए नाभाग मनु के एक अन्य पोत्र थे नाभाग के यहां अंबरीश ने जन्म लिया इनके वंश में क्रमशह विरूप प्रिशदश तथा रथीतर उत्पन हुए रथीतर के पोत्र आंगिरस थे अपने उचे तपो में जीवन व्यतीत करने के कारण ये खशत्रिय जन्म लेने पर भी ब्रहमन केहलाए इनहें इसीलिए खशात्रोपेत ब्रहमन कहा गया एकश्वाकु भी मनु पोत्र थे एकश्वाकु के सौ पुत्रों में विकुषी निमी और दन प्रमुक थे इनमें 50 पुत्र उत्तर भाग क तथा 50 पुत्र दक्षिन भाग के अधिपती बने। एक बार एक श्वाकू ने अश्टक श्राध का आयोजन किया। अपने जीश्ट पुत्र विकुशी को श्राधयोग्या मास लाने के लिए आदेश दिया। पिता की आग्या के अनुसार वो धनुश्बान लेकर वन में म्र पिता को अनुश्य लागर वकुश्य सेहन न कर सका। एक खरगोश के मास को स्वयम ख़ाकर शेश मास यगया के लिए लाकर पिता को सौंप दिया। एक श्वाकू के ुल पुर Ойط ने अपने इश्वरीय ग्यान से यह रहस्या जानकर राजा से यगया पूर्व मास भक्षन से श्राध्ध भोग के अपवित्र हो जाने का दोशी विकुषी को बतलाया पिता ने यह सुनकर विकुषी का परित्याग कर दिया तब से ही यह शशात के रूप में जाना गया राजा एक श्वाकू के स्वर्ग सिधारने पर विकुषी सिंगासन पर बैठा विकुषी के पुरन जय था पुरन जय का एक दूसरा प्रसिद्ध नाम था कोकस्थ राजा पुरण जय का यह नाम उसके द्वारा बैलरूप धारी इंदर के कंधों पर आरूर होकर दैट्यों के संहार करने पर पड़ा था यह कथा इस प्रकार हैं एक बार त्रेता में भयंकर देवसू संग्राम हुआ। देवता हारने लगे तो सभी देवों ने परम पद विश्नु से रक्षा के लिए विनती की। विश्नु ने उन्हें बताया। वे पुरंजय के शरीर में अंश रूप में अवतरित होकर देवताओं की रक्षा के लिए दैत्यों का नाश करेंगे। स्वीकार कर ली। इसके लिए इंद्र को व्रिशब का रूप धारन करना पड़ा। यूद में परमपद विश्नु के तेज से स्फूर्त राजा पुरंजय ने दैत्यों का एक-एक कर सनहार कर दिया। कुकस्त पुरंजय का वंश क्रमश इस प्रकार है। अनेना प्रितु विश्ट्रा विश्व चंद्र यूवनाश्व श्रावस्त ब्रेहद इश्व कुवलाश्व द्रिदाश्व निकुंब अमिताश्व क्रिशाश्विद प्रसे निजेत यूवनाश्व द्वितिय। यूवनाश्व ने संतान थे। अपनी संतान हींता के कारण यूवनाश् उनका यह दुहक सहा नहीं गया। उन्होंने युवनाश्व के लिए पुत्रिष्टी यग्य किया। आधी रात के समय यग्य के समाप्त होने पर मंत्रपूत जल के घड़े को यग्य वेदी पर ही रख कर सो गए। रात को जागे युवनाश्व ने प्यास लगने पर वो मंत पूत्र पूत्र यग्य जल ही पी लिया। प्रातर काल घर को खाली देख रिशियों ने पूचताच की कि युवनाश्व की पत्नी को पूत्र प्राप्ती के लिए दिया जाने वाला जल किस ने पिया। पत्ती पर समस्या यह हो गई कि मा के दूद के अभाव में यह बालक पोशित कैसे होगा। देवराज इंद्र ने उसे अपना आश्रे दिया। इसलिए इस बालक का नाम माधाता पड़ा। बालक के मुख में इंद्र ने अपनी तरजनी उंगली डाल दी। इस प्रकार यह ब बरीश तथा मुचकोंद पुत्रों तथा पचास पुत्रियों को जन्न दिया। एक स्थान पर सौभरी मुनी तपस्यारत थे। मुनी को बारा वर्ष से तपस्या करते हुए कोई व्यवधान नहीं आया था किन्तु जिस जलाशय में मुनी तपोट थे। वहां एक विशाल का इमत्स्याराज अपने परिवार के साथ सुख पूर्वक रहता था। मुनी को उसके पारिवारिक सुख मैं जीवन को देखकर जिग्यासा हुई। वो स्वयम भी पारिवारिक सुख की इच्छा से तपस्या छोड माधाता के पास गय तथा उनसे विवाह की इच्छा राजा माधाता सौभरी रिशी की जीर्ण शीर्ण दे को देख कर संकोच करते हुए सोचने लगे। राजा ने सेवक को बुलाकर मुनी को अंतहपोर में प्रविष्ट कर दिया। परधा में उनमें जगड़ा हो गया तो रिशी ने सभी से प्रेमपूर्वक विवाह करने का वचन दे कर शांत किया। राजा ने सेवक से जब यह समाचार पाया तो अपना सिर ही धुन लिया। वो प्रतिग्याबद था। अतह सौभरी से पचासो कन्याओं का विवाह कर दिया। विवाह के बाद मुनी पचासो को अपने आश्रम में ले आए। उन्होंने विश्व कर्मा को बुला कर प्रतियक कन्या के लिए सुवासित आवास के निर्मान का आदेश दिया। राज कुमारियों को यहां पती सुख के साथ भौतिक सुख उपभोग को मिले। पुत्रियों के स्नेहवश एक बार राजा माधाता सौभरी के आश्रम में आए। राजा ने यहां आकर जब अपूर्व राज वैभव संपन छटा देखी तो हत्प्रब रह गए। एक पुत्री के महल में जाकर उसकी कुशलक शेम पूछी तो उन्हें मालूम हुआ कि पुत पूरी भूरी प्रशंसा करते हुए वापस अपने महल को लोट गए। अपनी पत्नियों के साथ सुखपूर्वक रमन करते हुए सौभरी ने डेड़ सौ पुत्र उत्पन किये। उनका लालन पालन करते हुए वो प्रति दिन उनकी लीला में मग्न रहने लगा। वो उनके बालेकाल में ही युवा होने, उनके विवाह हेवं पुत्र पौत्रों की कल्पना करकर के प्रसंदना समय वितीत करने लगा। निश्चित समय पर उसने अपने पुत्रों का विवाहादी किया। वो पुत्र पौत्रादी से भरे पूरे परिवार का सुख लेने लगा। इस सुक भोगने के पश्चात भी अब वो पौतरादी के जन्म की वांचा में लिप्त रहता है। आखिर इस भौतिक वृत्ती का क्या कहीं अंत होगा? एक इच्छा पूर्ती के बाद दूसरी इच्छा जुर जाती है। मन के फेर में पड़ा व्यक्ती कभी अपने मन को परमार्थ में नहीं लगा पाता है। प्रिशी सौभर ऐसा विचार करते हुए चिंतन करने लगे उनकी यह सुखों में आ सकती उनके साथ जलाशय में रहने वाले मत्स्याराज की संगती से उपजी थी। वास्तव में यह साथ ही सब दुर्गुनों एवं दोशों की जड़ है। इसलिए तो शास्त्रों में मनुष्य की मुक्ती के लिए निस्संगता को आवश्यक बताया गया है। अब मुझे अपनी विशया सिक्ती पर नियंत्रन करते हुए करतवे की ओर आगे बढ़ना चाहिए। ऐसा विचार करके सौभरी निपत्नी, बच्चों, पुत्रवधुओं, पौत्रों आधी का संपून वैभव विलास के साथ परित्याग कर दिया और पुना परंपद विश्नु की शरण में जाने का उपक्रम किया। इस तरह प्रभुचरणों में पुनः अनुरिक्ति से प्रभु ख्रिपा से उन्हें अंत में स्वर्ग की प्राप्ती हुई। माधाता के पुत्र अमबरीश के यहां उत्पन युवनाश्व के पुत्र हारीत की संतती अंगिरा गोत्रिया होने के कारण हारीत कन कहलाई। माधाता का जीश्ट पुत्र पुरुकोज महा प्राक्रमी एवं प्रतापी राजा हुआ है। बहुत पहले पाताल लोक्वासी लगभग 6 करोड मौनेय गंधरवों ने नागवंच के सभी प्रमुक रतन और अधिकार छीन कर श्रीहीन कर दिया। नाग देवताओं ने श्री विश्नु की गुहार की और उनसे रक्षा की प्रार्थना की। श्री विश्नु ने उन्हें बताया कि वे माधाता के बड़े पुत्र पुरुकुस के शरीर में अंश रूप में अवतरित होकर गंधरवों को उनकी उध्धता का फल देंगे और उन्हें नश्ट करके नाग देवताओं को उनके रतन तथा अधिकार पुना लोटा नर्मदा को जो राजा पुरुकुस की पत्नी भी थी पुरुकुस को पाताल ले जाने के लिए तैयार किया। पाताल में पहँचकर राजा पुरुकुस ने विश्नु कृपा से गंधरवों का वध कर नागूं को उनके अधिकार दिलवा दिये। इसी के फलस्वरूप ना नर्मदा को यह वर्दान दिया नर्मदा का स्मर्ण करने वालों को कभी कोई सर्प नहीं काटेगा। यदि यह श्लोक ध्यानपूरवक निष्ठा से पढ़ा जाये नर्मदाये नमा प्रातह न नमंभाजिषी। नमुस्तू नर्मदे दुभआयम त्राही मा विश्ष्च स यही सत्यवरत मुनी विश्वामित्र के कारण त्रिशनकु कहलाए। दैवदोश से किसी प्रकार त्रिशनकु को चांडलता चिपक गई जिसके शाप से राजिय में 12 वर्ष तक वर्षा ही नहीं हुई। मुनी विश्वामित्र उस समय तपस्या लीन थे। सत्यवरत अपनी चांडलता से मुक्ती के लिए नित्यप्रती मुनी पत्नी एवं पुत्र की सेवा हे तो गंगा के किनारिस्थित वट्वरिक्ष पर म्रेग का मास रखाता था। तपस्या के पश्चाट जब मुनी को सत्यवरत की सेवा का रहे से ग्यात हुआ तो उन्होंने तपोबल से सत्यवरत को संदे स्वर्ग भेजने का उपक्रम कर दिया। इंद्रा दी देवगंड स्वर्ग के नियमों के अनुसार किसी भी पृत्वी लोकवासी का सदे स्वर्गाना सहन न कर सके। इंद्रा ने उसे पुना वापस पृत्वी लोक में भीजने का उपक्रम किया। इस कारण प्रिथवी से चला किंतु स्वर्ग न पहुंचा सत्यवरत अधर में लटक गया। इसी कारण वो त्रिशनकु कहलाया। राजा त्रिशनकु के पुत्र हरिष्च चंद्र से रोहताश भारत चंचु विजे रूरूक वरेक बाहु तक यह वन्ष परंप्रा चली। बाहु युद्ध में तालगंध तथा हैयक शत्रियों से पराजित हो जाने पर अपनी पत्नी महीशी को साथ लेकर वन में चला गया दूसरी और महीशी की सपत्नी ने गर्भाहीन करने के लिए महीशी को विश्ख खला दिया। इस कारण यह गर्भाशे में साथ वर्ष तक ठहरा रहा। राजा बाहु तो व्रिध होकर और मुनी के आश्रम में मृत्यू को प्राप्त हुआ। पती शोक में गर्भवती कि चिता में जाने लगी। मुनी और वरानी की गर्भावस्था के बारे में जानते थे। अता उन्होंने रानी को उसका धर्म समझाते हुए बाहू के वंशच को उधर में लेकर सती होने के अधर्म से रोख दिया। फलतु कुछी समय बाद रानी के गर्भ से एक सुन्दर प्रसंचित पुत्र उद्पन हुआ. यह बालक क्यूंकि विश्च के साथ उद्पन हुआ था, अता इसका नाम सगर रखा गया. युवा होने पर सगर को अपने पिता की मृत्यू के कारण रूप है है और तालजंद ख्षत्रियों का ज्यान हुआ तो सगर ने प्रतिग्या की कि वो अपने पिता के हत्यारों का वद करके ही शांती पा सकेगा। सगर ने है है तथा ताल जंद क्षत्रियों का वद किया और अपने पिता की आत्मा को शांती प्रदान की सगर के क्रोध से बचे क्षत्रिय सगर के कुल गुरु वशिष्ट की शरण में रक्षा की आचना के लिए गए वशिष्ट उन क्षत्रियों की बेगड़ी हुई वेशभूशा करके मुंदवा कर, कुछ को आधा मुंदवा कर, कुछ को बड़े हुए केश वाला बना कर जाती से निकाला दे दिया त तथा दूसरी विदर्ब के राजा की पुत्री केशनी थी, पुत्र की इच्छा से राजा सगर ने महर्शी और्व की पूजास्तुती की, महर्शी ने प्रसन होकर एक को एक तथा दूसरी को साथ हजार पुत्रों का वर्दान देते हुए उनकी इच्छा जाननी चाही सुम लिया यह पुत्र बड़ा होने पर कुमार्गी हो गया दुर्भाग्य से सगर के अन्य 60,000 पुत्रों ने भी उसी कुमार्गी पुत्र का ही अनुसरन किया अपने राज्य कर्म के अनुसार राजा सगर ने अश्व में धियग्य का आयोजन व्यवस्था के अनुसार सगर पुत पुत्रों उस यग्याश्व की सुरक्षा न कर सके और एक व्यक्ति अश्व को चुरा कर ले गया अश्व के पचेनों के आधार पर जब जगर पुत्रों से खोचते हुए पाताल में पहुंचे तो वहां उन्होंने देखा कपिल मुनी तपस्या कर रहे हैं और यग्याश्व पास ही घुमता फिर रहा है दुर्बुध्धी पुत्रों ने कपिल मुनी को ही यग्याश्व को चुराने वाला धूट समझकर समाधी अवस्था में ही मुनी पर शस्त्रों से प्रहार कर दिया कपिल ने जब सगर पुत्रों के शोर एवं अव्यवस्था फैलाने से समाधी भंग होती देखी तो उन्हें क्रोध आ गया उन्होंने जियों ही अपने नेत्र खोले समस्थ सगर पुत्र अपने ही शरीर से निकली ज्वाला से जुलसकर भस्म हो गये राजा सगर को अपने दुरबुध्धी पुत्रों द्वारा कपिल मुनी के साथ अशोभनिय व्यवहार तथा पुत्रों के अकारण मृत्प्राय हो जाने का अत्यंत कश्थ हुआ किन्तु यग्य के पूर्ण करने के लिए यग्याश चरावशक था अता सगर ने अपने पौत्र अंशुमान असमंजस के पुत्र को विनम्र जानकर कपिल मुनी के आश्रम से यग्याश्व लाने का दायत्य सौपा अंशुमान में धावी एवं सूझ बूझ वाला बालक थ उसने आश्रम में पहुँच कर सर्व प्रथम मुनी की स्तुती वंदना करते हुए उनका अभिवादन किया। मुनी ने अंशुमान के सौम्य एवं श्रधालू व्यवहार से प्रसन होकर यग्याश्व ले जाने की अनुमती प्रदान की। साथ ही यह वर्दान भी दिया कि अंशुमान के पौत द्वारा लाए गए गंगा के जल्द से ब्रमशाप दंडेत उसके पित्रिगन का उद्धार हो जाएगा तथा वे सद्गती को पा जाएंगे। कृतकृत्य अंशुमान मुनी कृपा से अभिभूत हो गया तथा यग्याश्व लेकर वापस लोटाया। सगर ने यग्य संपन कराया। वस्तुतह सगर पुत्रों ने यग्याश्व की खोज में जितना धर्ती को खोदा था, वही सागर जलकुंट बन गया था। अपने पुत्रों के सनेह के कारण सगर ने सागर को अपना पुत्र मान लिया. अंशुमान के यहाँ दिलीब जन में, दिलीब के यहां भागीरत उत्पन हुए, भागीरत ही कठोर तप के बल से ठर्ती पर गंगा लाए। उन्हीं के पुरुषार्थ के कारण गंगा को खैंभाग, नाभाग से इंबर्रीश सिंधु द्वीप, स्थिंधु द्वीप से अयुतायू, अयुतायू से रितुपन, रितुपन से सर्वकौम, सर्वकौम से सुहास, सुहास से 110 मितरसय उत पन हुए। एक बार राजा मित्रसय वन में घूम रहे थे, उन्होंने दो व्यागर को देखा, इन हिंसक पश्यों पर राजा ने जंगल के अन्य जीवों की रक्षा के हित वान से प्रहार किया, ये व्यागर वस्तुत असूर थे, अता मरते समय दोनों ने राजा से प्रतिशोत लेने का स मुनी वसिष्ट का रूप धारन कर राजा से कहा यग्य की पूर्ण आहूती के पश्चात नर्मास का भोजन करना चाहिए, तुम ऐसा भोजन तयार कराओ, मैं आता हूँ कहकर वो रूप धारी वसिष्ट चला गया, दूसरा दैत्य रसोईय के रूप में भोजन शाला में विराज मान था, राजा के आदेश का पालन करते हुए दूसरे दैत्य ने नर्मास का पकवान तयार कर दिया, वस्तविक मुनी वसिष्ट के आने पर भ्रमित राजा ने सोने के पात्रों में मुनी को नर्मास युक्त भोजन परस दिया, वसिष्ट को राजा द्वारा मास क के प्रस्ताव में कुटलता तथा च्छडम का आभास हुआ अपने ब्रह्मग्यान से उन्होंने जब यह जान लिया कि यह नर्मास है तो उनको अत्यंत क्रोधाया जिसके फल्स्वरूप उन्होंने राजा को नर्मास के खाने वाले राक्षस हो जाने का शाप दे दिया राज पत्नी ने राजा के लिए 12 वर्ष की अवधी तक डैत्य रूप में रहने का प्रावधान करते हुए शाप में संशोधन कर राजा को राहत दे दी। किन्तु राजा स्वयम को निर्दोश मानता हुआ मुनी के शाप से असंतुष्ट क्रोध में उनमत होकर विवेक खो बैठा तथा मुनी को ही शाप देने के लिए हाथ उपर उठ गया और जल लेकर संकल्प जल छोड़ने लगा। शाप की अवधी में वन में घूमते हुए मित्रसय मनुष्यों का भक्षन करने लगा। संयोग की बात है कि एक बार एक मुनी रितु काल में अपनी पत्नी के साथ भोग विलास कर रहे थे। मित्रसय की द्रिष्टी जब उन पर पड़ी तो वो भायभीत होकर भाग खड़े हुए। मित्रसय ने भाग कर रिशी को पकड़ लिया तथा उन्हें भोजन के लिए खाने लगा। तभी मुनी पत्नी ने आगे आकर उसे रोकते हुए कहा है प्रभू। आप स्वयम को पहचानिए। आप एक श्वाकु वंच के मित्रसय हैं जो शापवंच नर्मास भक्षी दैत्य बने हैं तथा मनुष्य भक्षन के इस बुरे कर्म को छोड़ दीजिए। मुनी पत्नी ने यह भी कहा कि मैं कामपीरित एक अत्रिप्त स्त्री हूँ तथा तुम स्त्री की कामदशा से भली भाती परिचित हो। अता मेरे पती को मुक्त कर मुझे त्रिप्ती के लिए अवसर दो। किन्तु यह सुनकर भी मित्रसह स्वयम को नहीं पहचान सका और उसने रिशी को उदरस्ट कर लिया। ब्राहमन पत्नी ने अपने पती के इस प्रकार दोख़द अंत से दुखी होकर अगनी में समाधिस्थ होते हुए मित्रसह को स्वयम कामपीरित अवस्था में संभोग की क्रिया में तुम्हारी भी मृत्यू हो जाएगी। कहते हुए शाप दे दिया। शाप की अवधी की समाप्ती पर पुनह अपने राजसी जीवन को प्राप्त कर राजा ने जब अपनी पत्नी मदयंती से रमन की इच्छा प्रकट की तो ततकाल ही उसे रिशी पत्नी के भाधान कराया। साथ साल बीट जाने पर भी जब गर्ब प्रसव में परिनत नहीं हुआ तब दुखी मदयंती ने उस पर पत्थर से चोट मार दी जिससे उत्पन बालक अश्मक कहलाया। अश्मक ने पुत्र मूलक को जन्न दिया। परशुराम ने पृत्वी पर से क्षत र apost हुआ। देशरत का इलिवल। का विश्वसर और विश्वसर का खटवांग नाम का पुत्र पैदा हुआ। देवताओं के आहवान पर खटवांग ने देवसूर संग्राम में देवताओं की ओर से लड़कर दैतियों का वद्दध किया। देवाताओं ने खत्वांग के बाहुबल से अभिभूत होकर उसे वर्दान मांगने का प्रस्ताव किया। खत्वांग ने वर्दान के फलस्वरूप अपनी आयू जाननी चाही। देवताओं के द्वारा उसे ग्यात हुआ कि वो एक महूत और जीवित रहेगा। यह जानकर खत्वांग शीगरही देव्यान पर बैठकर पृत्वी लोग पर आ गया और श्री वासुदेव में अपना ध्यान लगाकर उन्हीं में लीन हो गया। इसी खत्वांग के वन्शच थे श्री राम। यह वन्श इस प्रकार है खत्वांग के पुत्र दीग बाहु के रगु। रगु के अज, अज के दश्रत और दश्रत के चार पुत्र राम, लक्षमन, भरत, शत्रुगन हुए। राम बहुत बल्शाली थे, इन्होंने बाल्यकाल में ही मुनी विश्वामित्र के साथ उनके आश्रम में रहते हुए यग्यरक्षा की तार का वद किया, मारीच को यग्यशाला से समुद्र के पार फेक दिया। सुबाहु आदी दैत्यों को मृत्यू का मुख दिखाया, तिर्स्कृत अहिल्यका उद्धार किया। राजा जनक की प्रतिग्या पूरी करते हुए शिव धनुष को तोड़ कर सीता का वरन किया। इसके बाद उन्होंने धनुष भंजन से क्षुप्ध क्षत्रिय शत्रु परशुराम का मान भंजन किया। पिता राजा दश्रत की आग्या नुसार राम, सीता और लक्षमन के साथ वन को चले गए। वन में रामचंद्र जी ने खर, दुशन, कबंद और बली जैसे दुष्ट राक्षसों का वद किया। समुद्र पर पुल बांध कर रावन का संपून राक्षसों सहित वद किया। सीता जी को मुक्ट कराया। रावन के यहां एक वर्ष रहने के कारण अपवाद ग्रिस्ट सीता का अगनी परीक्षन कराकर राम वन की अवधी समाप्त कर पुनह अयोध्या को लोटाए। और इस प्रकार राम ने ग्यारा हजार वर्षों तक अयोध्या पर राज्य किया। राम के भायों में भारत ने गंधर्व लोक पर विजय प्राप्त की तथा शत्रुगन ने राक्ष सलवन का वध करके मतुरा नगर बसाया। एक लंबे समय तक प्रिथवी पर शान्ती एवं सुख का साम्राज्य चलाने के पश्चात राम अपने भायों सहेद देवलोक वापस चले गए। चारों भायों के यहां दो-दो पुत्र उत्पन हुए। राम के लव कुष, लक्षमन के अंगद और चंद्र केतु, भरत के दक्ष और पुषकल तथा शत्रूपन के सुबाहूं और शूर सेन। यह वंश परंप्रा कुष से आगे इस प्रकार चली कुष अतिथी निश्धा नलनब पुंडरी क्षेम देवानी कहिनिक रूरूपार यत्र देवल विच्छल उत्विज्र नाब शंखन व्युशित व्युश्व विश्व सहहिरन्य नाब पुष्य द्रूव संधी सुदर करने का निश्चे किया यग्य के होता के लिए उन्होंने वसिष्ट मुनी का निर्नय किया वसिष्ट ने इंद्र के यग्य में व्यस्त रहने के कारण उन्हें 500 वश प्रतीक्षा करने के लिए कहा यह सुनकर निमी मौन हो गए निमी के मौन को वसिष्ट ने स्वीकृती ज जानकर शीग्रता पूर्व किंद्र का यग्य समाप्त कर निमी के यग्य के लिए पधारे किंतु वहां होता कि स्थान पर गौतम को यग्य संपन कराते हुए देख कर वो क्रोधित होकर भड़क उठे सोय हुए निमी को देहहीन हो जाने का शाप दे दिया राजा निमी ने जागने पर बिना कारण जाने मुनी वसिष्ट को भी देहहीन हो जाने का शाप दे डाला निमी के शाप से वसिष्ट का लिंग देय मित्रावरुन के वीर्य में प्रविष्ट हुआ मित्रा वरुन द्वारा उर्वशी के रूप पर मुगध होने से स्खलित हो जाने पर वीर्य द्वारा विसिष्ट जी का पुनरजन्म हो गया दूसरी और देवताओं ने निमी की देव को भी तेल गंधादी में सुरक्षित रखा यग्य की समाप्ती पर यजमान के कष्ट को देख कर यग्य भाग के लिए आये देवगणों से पुरोहितों ने उसे आशीरवाद देने के लिए कहा तब निमी ने कहा मैं दोबारा देर धारन करना नहीं चाहता मेरी कामना है कि सभी प्राणियों के नेत्रों में मेरा वास हो तथास्तु कहकर देवों ने निमी को लोक नेत्रों में बसने का वरदान दे दिया राजा के राज्य विहीन होने पर अराजक्ता के भाय से मुनियों ने राजा के शरीर का अरणी के साथ मंथन करा के जनक का जन्म कराया अपने पिता के विदेह हो जाने के कारण जनक वैदेह कहलाए इन्हें मिथी के नाम से भी पुकारा गया क्योंकि अरणी मन्थन से इनका जन्म हुआ था। ये सभी मिथिला के राजा तत्वदर्शी और आत्म ग्याता थे। चंद्रवन्शी राजाओं के वन्ष का विवरन देते हुए पर आर्शर जी ने कहा ब्रह्मा के पुत्र अत्री प्रजापती का पुत्र चंद्रमा था। के अधिकार का दुखडा रोते हुए शिकायत की। ब्रह्मा ने चंद्रमा को समझा कर तारा को वापस करने के लिए आदेश दिया किन्तु हठी चंद्रमा ने किसी की बात नहीं मानी। इसी क्रम में ब्रहसपती के पक्ष एवं विपक्ष में दो दल बन गए। जियोंतियों करके तारा ब्रहसपती को दिला दी गई। तारा चंद्र के द्वारा गर्भवती हो गई थी। यथा समय उसने एक पुत्र को जन्न दिया। इस नवजात बालक के सौंदर्य पर ब्रहसपती और चंद्र दोनों ही मुगद हो गए तथा दोनों ही उसे अपनाने के लिए आतोर हो गए। दोनों में फिर जगड़ा हुआ। तब देवों द्वारा तारा से यह पता करके कि यह बालक किसका आंच है। बालक चंद्रमा को दे दिया गया। चंद्रमा ने उसका नाम बुद्ध रखा। इला से विवाह कर बुद्ध ने पुरुर्वा को जन्न दिया। मित्रावरुन के शाप के कारण उर्वशी को कुछ समय पृत्वी लोक पर रहना था। इसी लिए जब यह पृत्वी लोक आए तो राजा उसकी रुपराशी पर मुगध होकर उससे प्रण्य निवेधन करने लगा। तब उर्वशी ने समर्पन से पूर्व तीन शर्ट र पस लोड जाएगी। पूरुर्वा ने उर्वशी की ये सभी शर्ते मान ली। अब वो उन्मुकतता से उर्वशी के साथ रमन करने लगा। स्वर्व में उर्वशी की अनुपस्थिती खलने लगी। विश्वावसु गंधर्व को जब उर्वशी की प्रतिग्या के बारे में पता चला तो उसने एक रात को सोते समय उर्वशी के भेड के बच्चे धुखे से चुरा लिये। उर्वशी उनके अभाव में रोने लगी और उनकी रक्षा के लिए पुरुर्वा के पौरुष को चुनौती देने लगी। अपनी नगनता से बेखबर राजा पड़ा। राजा के इस प्रकार पीछा करने पर गंधरवों ने तभी एक प्रकार से तेज प्रकाश उत्पन कर दिया। राजा को नगन देखकर उर्वशी द्वारा रखी गई दो शर्ते तूट गई और इस प्रकार उर्वशी स्वर्ग को लौट गई। गंधरव भी भ अहेलियों के साथ उर्वशी दिखलाई दी। राजा अत्यंत दीन स्वर में उर्वशी से पुना प्रण्य याचना करने लगा। उर्वशी निस्त्री में इतनी अत्यधे का नुरक्ती पर पहले तो पुरुर्वा को धिकारा फिर आश्वस्त किया कि वो इस समय गर्भवती ह ठीक एक वर्ष बाद इसी स्थान पर एक पुत्र पुरुर्वा को सौप देगी। एक वर्ष बाद पुरुर्वा को उर्वशी ने आयू नाम का एक ओजस्वी पुत्र प्रदान किया। राजा पुरुर्वा के आयू के अलावा अमावसू, विश्वावसू, श्रतायू, शतायू तथा आयूतायू नाम के च्छ पुत्र और थे कुशाम्भ ने इंद्र के समान पुत्र प्राप्ती के लिए भायांकर एवं कठो तप किया कुशाम्भ के तप से अपने इंद्रासन को खत्रे में जानकर इंद्र ने स्वयम उसके पुत्र के रूप में जन्म लिया ये गाधी कहलाया गाधी के यहां सत्यवती ने जन्म लिया सत्यवती को रिचीक मुनी ने 1000 श्याम वरना घोडे देकर पतनी रूप में प्राप्त किया रिशी ने संतान की इच्छा से सत्यवती के समक्ष चरू प्रस्तुत किया सत्यवती की मा ने पुत्री को बहला फुसला कर उसका चरू स्वयम पी लिया तथा अपने लिए निर्धारित चरू को सत्यवती को दे दिया प्रिचीक को जब इस रहसे का पता चला तो उन्होंने सत्यवती को काफी बुरा भला कहा किन्तु सत्यवती ने अपने भूलेपन का हवाला दे कर तथा रिशी के चरण छूते हुए क्षमा याचना की। यथा समय सत्यवती के यहां जमदगनी तथा मा ने विश्वामित्र को जन्म दिया। जमदगनी रेनु की कन्या रेनुका से विवाह किया जिनसे परशुराम ने जन्म लिया। विश्वामित्र के यहां शून शेप ने जन्म लिया। यह बाद में देवरात के नाम से जाना गया। विश्वामित्र के अन्य पुत्रों में मधुच्छंद, धेननजे, कृतदेव, अश्टक, कच्छपादी हुए जिनसे आगे कौशिक वन्ष की काफी वृद्धी हुई. आयू के वन्ष का विवरन सुनाते हुए पर आशर जी ने कहा कि आयू का विवाह राहु की कन्या से हुआ. इसके यहां नहुष, क्षत्रवृद्ध, दंभरजी तथा अनेना नाम के पाँच पुत्रों ने जन्म लिया. क्षत्रवृद्ध के पुत्र सुहोता का आगे वन्ष इस प्रकार चला. सुहोता के तीन पुत्र हुए काश्या, काश्य तथा ग्रिस्मद. ग्रिस्मद के शौनिक हुए जिन्होंने चार वर्नों का प्रवर्तन किया. काश्य के पुत्र काशय हुए. इनके वंश में राष्ट्र दीरगत्पा धन्वंतरी हुए। यही धन्वंतरी आयुर्वेद का विभाग करने वाला तथा यग्य भाग का भोग करने वाला हुआ। में प्रतरदण काफी महत्व पूरन एवं प्रसिद हुआ। सभी शत्रुओं पर विजय पाने के कारण शत्रुजेत पिता द्वारा प्यार से वत्स पोकारे जाने के कारण सत्यवादी होने के कारण रितध्वज तथा कुवले नाम के अपूर वश्वधारी होने के कारण कुवल्याश के नाम से भी प्रसिद्ध हुआ आयू के चौथे पुत्र रजी के बारे में मैतर जी को सुनाते हुए पराशर जी बोले एक बार देवासुर संग्राम शुरू होने से पहले ही देवताओं एवं देत्यों दोनों ने तीनों लोकों के ग्याता ब्रह्मा से विजे के पक्ष की स्थिती जाननी चाही तो ब्रह् करने लगे दैत्यों से त्रजी ने विजयो प्रांथ स्वयम इंद्रपत की इच्छा रखी दैत्यों ने इंद्रपत को हिरन्यक शिपू के पुत्र प्रहलाद के लिए सुरक्षित बताते हुए यह प्रस्ताव स्वीकार कर दिया अंततह रजी के पास देवगनाय जिन्हों रजी को इंद्र रूप में स्वीकार करते हुए उसकी शर्ट सहर्ष मानली युद्ध हुआ रजी के देवताओं के पक्ष में युद्ध के कारण देवताओं की विजय हुई इंद्रासन चिनने के भाई से इंद्र ने रजी के चरणों में अपना सिर रखते हुए पुत् के बाद अपने उत्तराधिकारी होने का दावा प्रस्तोत करते हुए अपना राज्य मांगा तो इंद्र ने उन्हें निराश किया। इस कारण युद्ध दुआ और इंद्र हार गए। रजी यूत्रों ने पुनह अपने पिता का राज्य वापस लेकर इंद्रक्जा को पालिया। इंद्र इस पर राज्य को अधिक देर सहन न कर सका। उसने देव गुरु ब्रहसपती से सहायता मांगी। ब्रहसपती ने इसके उपाय है तू ऐसे यगय का अनुष्ठान किया कि रजी पुत्र वेद्विमुक तथा ब्राहमन विरोधी हो गए। इस प्रकार शास्त्र विरोधी होने के कारण वे तेजहीन हो गए। ऐसी दशा में वे इंद्र के आक्रमन का मुकाबला नहीं कर सके फल तहा पराजित हो गए। इस प्रकार इंद्र ने पुनह अपना खोया वेभव प्राप्त किया और सिंघासन पालिया। आयू के तीसरे पुत्र रमम के कोई संतान नहीं हुई। किन्तु दूसरे पुत्र शत्र वृध की संतानों का विस्तार हुआ। क्षत्र वृध्ध के पुत्र पृतिक्षत्र संजय जय विजय कृत हर्षवर्धन सह देव अधीन जयत से इंसान कृती क्षुत्र धर्मा। आयू के प्रथम पुत्र नहुष के याती, ययाती, सहयती, आयाती, वियाती और कृती छे पुत्र हुए। याती के जीश्ट पुत्र होते हुए भी राज में विरक्ती के कारण याती गद्धी पर बैठा। याती ने शुक्राचार्य की पुत्री देव्यानी और व्रिश्पवा की पुत्री शर्मिष्ठा से विवाह किया। देव्यानी से यदू तथा तर्वसू तथा शर्मिष्ठा से द्रहिव अनू एवं पुरू पुत्र उत्पन हुए ययाती शुक्राचार्य के शाप के कारण असमय ही बुड़ा हो गया स्वार्थी ययाती ने अपने जीश्ट पुत्र यदू से उसके योवन की मांग की किन्तु यदू ने पिता की कामेच्छा का तिर्सकृत करते हुए उसकी मांग को ठुकरा दिया क्रोधी ययाती ने पुत्र को संतान हीन होने का शाप दे दिया तथा स्वयम के उत्तराधिकार से अलग कर दिया यही अनुरोध ययाती ने अपने अन्य पुत्रों से भी किया पुरू को छोड़कर सभी ने पिता के अन्याय पूर्ण प्रस्ताव को तिरसकार के साथ अस्वीकार कर दिया पुरू ने पिता की दीन दशा को देखकर एक हजार वर्ष के लिए उन्हें अपना यौवन देकर स्वयम उनका बुड़ापा स्वीकार कर लिया पोतर से प्राप्त यौवन के बल से ययाती अब पूर्ण रूप से विशय भोग में लिप्थ हो गया वो समझता था कि एक हजार वर्ष तक विशय भोग करके वो त्रिप्त काम हो जाएगा किन्तु जब इतने पर भी उसकी काम भावना शांत न हुई अपितू और अधिक भढ़क गई तो उसकी समझ में आ गया कि जैसे अगनी में घी डालने पर वो शांत होने की अपेक्षा और अधिक भढ़कती है उसी प्रकार कामवासना में विशय भोग से त्रिशना शांत न होकर और भढ़कती है अता इसके शमन का एक मात रुपाए इसका त्याग ही है उसने गलानी का अनुभव करते हुए विशयों की दास्ता को तिलांजली दे दी और इश्वर भक्ती में स्वयम को प्रवरत करन यदू के वंष में ही विशधु ने क्रिष्ण रूप में अवतार ग्रहन किया था यदू के सहस्रजित क्रोंतू नल तथा नहुष चार पुत्र हुए इनमें सहस्रजित के तीन पुत्र हैह, खेहय तथा वेनुहाय हुए, खेहय का वंष क्रम इस प्रकार रहा है, देहाई के धर्म धर्मनेत्र कुंती सहजिता महीशमान भद्रश्रेन्य दुर्दम धनक हुए। धनक के चार पुत्र हुए कृतवीर्य, कृतागनी, कृतधर्म एवं कृत ओजा। कृतवीर्य के यहां महाप्रतापी अर्जुन ने जन्म लिया जिसने भगवान दतात्रेय को प्रसन करके अनेक वर्दान प्राप्त किये। अर्जुन ने अपने पौरुष एवं वीर्ता के बल पर 85,000 वर्ष तक राज्य किया। उसने अपने पर आक्रमन करने वाले शत्रु रावन को पशु के समान बांध कर नगर के सुनसान स्थान पर रख दिया। अर्जुन के अत्यंत आत्ताई हो जाने पर परशुराम ने इसका वद किया। अर्जुन के सौ पुत्र हुए जिनमें शूर, शूर सेन, व्रिष सेन, मधू तथा जायतध्वज प्रमुख हुए। जायत ध्वज के पुत्र तालजंग के भी सौ पुत्र हुए। इनमें वीतिहोत तथा भरत प्रमुक थे। भरत के यहां वरिश ने जन्म लिया जिसके पुत्र वरिशनी के भी सौ पुत्र हुए। इसी कारण इसके वंच का नाम व्रिष्णी वंच कहलाया। महाराज यदू के नाम से यादव तथा मधू के नाम से माधव वंच भी बढ़ा। यदू के ही द्वितिय पुत्र क्रोष्टू का वंच ध्यजी निवान से ख्याती रुशन कू चितरट शशिबिंदू तक चला। शशिबिंदू ने एक लाग स्त्रियों के साथ विवाह किया और दस लाग पुत्रों को जन्न दिया। इनमें प्रिथु श्रवा प्रिथु कर परावरित हुए। इनसे रुख मेशुप प्रिथु, ज्यामद, वलित और हरित पांच पुत्र उत्पन हुए। ज्यामद बड़ा कीर्तिमान राजा था। ज्यामद की पत्नी शैव्या वंध्या थी। उससे कोई संतान नहीं थी। लेकिन ज्यामद पर उसकी पत्नी पू परुन क्रंदन करते देख उसका हिरदय पसीज गया और वो उसे अपने साथ राज महल में ले आया। संतान के एच्छुक राजा ने उसे प्रभु कृपा रूप में जानकर स्त्री के रूप में स्वीकार करने का निश्चे किया लेकिन महल में पहुँचने पर रानी की क् भंगिमा को देख वो विचलित हो गया और उसने कन्या का परिचय शेव्या की पुत्रवधू के रूप में कराया। लेकिन वो संतान हीन थी। तब जियामध ने यह कहकर समस्या सुलजाई की पुत्र होने वाला है। मैं पहले ही वधू का प्रबंध कर लाया हूँ। इश विधर्ब के क्रए कोशिक तथा रूमपात तीन पुत्र उत्पन हुए। रोमपात के वन्ष में वभरू धृति कौशिक चेदी हुए। चेदी के वन्षज ही चैत्य कहला है। विधर्ब के पुत्र करत का वन्ष क्रम इस प्रकार रहा कुंती से धिरिश्टी निधृती दशाह व्योमाजीमूत विकृती भीमृत नवरत दशरत शकुनी करंभी देवरात देवक्षत्र मधु कुमार्वन शनू पूरुमित रंशु सत्वात। इन्ही सत्वत के चतोर्थ पुत्र अंधक के एक पुत्र भजमान के वंश में देवगर्ब उत्पन हुए। इनके पुत्र शूरसेन के पुत्र वसुदेव के यहां यदू वंशी कृष्ण ने जन्म लिया। सत्वत के वंश में उत्पन होने के कारण इनके वंशी सात्वत कहलाए। सत्वत के साथ पुत्र हुए भजन, भजमती, देव्य, अंधक, देवावृध्ध, महाभोज तथा वृष्णी। भजन के च्छ पुत्र हुए। देवावृध्ध बहुत बड़े प्रतापी राजा के रूप में प्रसिध हुए। इनके पुत्र बभरू भी महाप्रतापी हुए। महाभोज के वंशज भोजवनशी कहलाए। वृष्णी के सुमित्र तथा युधजित नाम के दो पुत्र हुए। इनमें सुमित्र के अन्मित्र, अन्मित्र के निध्य, निध्य के प्रसेनिजित तथा सत्राजित दो पुत्र हुए। सत्राजित सूर्य के मित्र थे, अतह सत्राजित ने सूर्य को प्रसं करके उनसे न्यमंतक मनी प्राप्त कर ली और अपने गले में लटका कर जैसे ही उसने द्वारिका में प्रवेश किया लोगों ने मनी के प्रभाव से उसे ही सूर्य समझ लिया, क्रिश्न के मन में उस मनी को प्राप्त करने की इच्छा तो हुई लेकिन राज्य में विद्रोह के भई से उन्होंने यह हिम्मत नहीं की। सत्राजित ने वो मनी अपने भाई प्रसेनजित को सौप दी। प्रसेन को उस मनी के रख रखाव का पूरा ज्यान नहीं था। वास्तव में मनी को धारन करते समय मनुष्य को शुचिता का पूरा ध्यान रखना पड़ता था। वो लापरवाही में उस मनी को धारन करे हुए ही शिकार को चला गया। वन में उसे एक सिंग ने मार डाला। सिंग मनी को मूह में रखकर जैसे ही चलने को हुआ जामवंत ने उसे मार डाला मनी को लेकर जामवंत गुफा में आ गया। मनी को खिलोना समझ कर जामवंत के बच्चे खेलने लगे। दूसरी ओर नगर में यह समाचार फैल गया कि कृष्ण स्वयम मनी हड़ अपना चाहते थे। अतह उन्होंने प्रसेन को मरवा डाला है। इस मिथ्या प्रचार को खत्म करने के लिए श्री कृष्ण अपने साथियों सहेत प्रसेन को ढूंडने निकल पड़े। खोचते हुए वन में उस जगह पहुँच गए जहां प्रसेन को सिंग ने मारा था। सिंग के चिन्ह का पीछा करते हुए कृष्ण जामवंद की गुफा तक पहुँचे। कृष्ण और जामवंद का यूद्ध हुआ। यह यूद्ध 21 दिन तक चला। गुफा से बाहर बैठे कृष्ण के साथियों ने साथ आठ दिन प्रतीक्षा करने के बाद कृष्ण को मरा समझ कर निराश लोटने पर उनके सारे क्रिया कर्म पूरे कर दिये। कृष्ण ने जामवंद को पराजित करके अपने वश में कर लिया। फल्स्वरूप जामवंद ने अपनी कन्या जामवती तथा स्यमंतक से मनी लेकर कृष्ण को सौंपदी। कृष्ण दोनों को लेकर द्वारिका लोटाए। कृष्ण को जीवित पाकर द्वारिका में पुनः हर्ष को लहर दौर गई। कृष्ण ने सत्राजित को उसकी धरोहर स्यमंतक मनी लोटा दी और अपने उपर लगे मिथ्या आरोप का खंडन कर दिया। कृष्ण के इस व्यवहार से प्रसन होकर सत्राजित ने अपनी बहन सत्यभामा का विवाह कृष्ण के साथ कर दिया। अकरूर, कृतवर मा और शत्राजित की बहन से विवाह के इचुक थे लेकिन अकस्मात सत्राजित के इस व्यवहार से वे सत्राजित के विरोधी हो गए। शत्राजित को भरका कर मनी चीनने की योजना बना डाली। इस बीच वर्नावत में दुर्योधन की कूटनीती के शिका होने के फलस्वरूप पांडवों के जलने का समाचार पाकर कृष्ण वर्नावत चले गए। पीछे सत्राजित से मनी चीनकर शत्धनवा ने उसका वद्ध कर दिया। दुखी सत्यभामा ने कृष्ण को स्वयम जाकर इस घटना की सूचना दी तो कृष्ण ने बलराम के सा भाग खड़ा हुआ। कृष्ण ने उसका पीछा किया और सुदर्शन से उसकी गर्दन ही काट दी। शत्धनवा के मृत शरीर की तलाशी पर भी जब कृष्ण को मनी नहीं मिली तो कृष्ण को बलराम पर संदे हो गया। बलराम को कृष्ण का आविश्वास सहन नहीं हो पाया और इस कारण उन्होंने कृष्ण से संबंध तोड़ लिये और विदेह नगर चले गए। कृष्ण भी निराश और दुखी मन से द्वारे का लौट आये। स्यमन तक मनी शत्धनवा ने अक्रूर को सौप दी थी। उसके प्रभाव से नित्य ही एक स्वन मुद्रप प्राप्त करके अक्रूर रोज ही यग्यादी का अनुष्ठान करने लगे। सभी और सुक शान्ती का सामराज्य था। कृष्ण के विदेह जाकर अनुने विने करने पर बलराम भी द्वारे का लौट आये थे। किन्तु कुछ समय बाद किसी कारण खिन होने पर अक्रूर द्वारे का छोड़कर अन्यत्र कहीं चले गए तो मनी का सुक प्रभाव क्षीन होने लगा। दूर्भेक्ष, अनावरिष्टी, रोग और उपद्रवों ने सब और त्राही त्राही मचानी प्रारंब कर दी। कृष्ण को एक व्रिध अंधक नाम के यादव ने बताया अ देखते सारे कष्ट कर गए। उपद्रव शांत हो गए तो कृष्ण को लगा कि निश्चे ही अक्रूर के पास स्यमंतक मनी है। कृष्ण ने बड़ी कुशलता से अक्रूर को यह जता दिया कि उन्हें ग्यात हो गया है कि शत्धनवा के पास जो मनी थी वो उसने अक्रूर भी दे दिया कि वो चाहे जिसे दें। यादवों ने अक्रूर के इस कृत्य पर उनकी हिरदय से प्रसंशा की और कृष्ण ने मनी पुनह अक्रूर को दे दी। पर आशर जी ने यदू वंच का विवरन आगे बढ़ाते हुए कहा कि अनमित्र के पौत्र प्रसेन एवं सत् अन्य पौत्र शेनी का पौत्र सत्यक हुआ। इसी के यहां यूयुधान, जिसे सातिकी कहा गया यूयुधान के संजे, संजे के कुनी और कुनी के यूगधर हुए। शेनी के वंशत शैन्य कहलाए। अनमित्र के ही एक पौत्र प्रिश्णी थे जिनके पौत्र श्वाफल अक्रूर के देववान तथा उपदेव दो पुत्र थे यदू कुल में ही जन्मे सत्वत के चौथे पुत्र अंधक की वनशावली इस प्रकार है अंधक के चार पुत्र हुए कुकुर, भज्डमान, शुधुक्वाल और वरहिश कुकुर से धृष्ट का पोतर मा विलो मा अन अनक दुन्दू भी अनिजित, पुनर वसु अहोग देवक और उग्रसेन कंज, देवक के यहां चार पुत्र तथा साथ पुत्रियां जन्मी, ये साथों कृष्ण के साथ ब्याही गई, अंधक के द्वितिय पुत्र भजमान से विदूरत शूर शमी प्रतिक्षत्र स्वय पुत्र शूरसेन के यहां मारिशा के गर्ब से वसु देव आदी 10 पुत्रों एवं 5 पुत्रों का जन्म हुआ क्रिष्न वसु देव के पुत्रց थे, शूरसेन की चार पुत्रीयों में एक कन्या पृथा को अपने नेशन तान मित्र कुंति को दत्तक रूप में प्रदान की इस प्रिथा कुंति का राजा पांडू से पाने ग्रहन हुआ जिसने धर्म वायु तथा इंद्र के द्वारा क्रमशह युधिश्थिर भीम और अर्जुन को तथा अविवाहत रूप में सूर्य द्वारा कर्ण को जन्न दिया पांडू की दूसरी पत्नी मादरी द्वारा अश्विनी कुमारों से नकोल एवं सहदेव की उत्पत्ती हुई शूर्सेन की दूसरी कन्या भुत्देवा का वृध्ध धर्मा से विवाह हुआ जिसके यहां दंटवक्र नामक महादेत्य ने जन्न लिया तीसरी कन्या शुतकीर्ति का केकई राज से विवाह हुआ इसके विवाह करके शिशुपाल को जन्न दिया पूर्व जन्न में यही शिशुपाल दैत्य राज हिरन्यक्षिपु तथा महाबली रावन के रूप में उत्पन हो चुका था जो इस जन्न में कृष्ण के हाथों मारे जाने पर सायुज्य मुक्ति का अधिकारी हुआ इसके पश भद्र ने रेवती से विशट और उन्मुक को जन्न दिया सारण ने साष्टी, शिशु, सत्य और धृति को जन्न दिया प्रोहेनी के गर्ब से ही वसुदेव द्वारा भद्राश्व, भद्र बाहु, दूर्दम और भूत आधी पुत्र जन्न में वसुदेव द्वारा ही एक अन्य पत्नी मदिरा से नंद, उपनन तथा कृतक का तथा एक अन्य भद्रा से उपनिधी और गर्द का जन्म हुआ, वैशाली के गर्ब से कौशिक उत्पन हुए, देवकी के गर्ब से वसुदेव द्वारा उत्पन कीर्तिमान, सुशेन, उदायू, भद्र सेन, रिज क्रिष्णू का क्रिष्ण रूप में आगमन हुआ, इनहीं की क्रिपा से योग निद्रा ने यशोदा के गर्ब से जन्म लिया, जो वसुदेव के यहां क्रिष्ण की जगह कंस द्वारा मार दी गई थी, इस प्रकार क्रिष्ण रूप में अवतरेत प्रभू ने पर पुनह धर्म की स्थापना की, उनके पुत्र प्रद्यूम्न का रुक्म की पुत्री रुक्मती से चिवा हुआ और अनिरुद का जन्म हुआ, अनिरुद का सुभद्रा से विवाह हुआ और वज नाम का पुत्र जन्मा, वज्र के प्रतिबाहु और प्रतिबाहु के सु अनुक अंधम मरूत हुए मरूत नहसंतान थे इन्होंने पुरुवंश या दुश्यंत को पुत्र रूप में गोद लिया जिससे तुर्वसु का वंश पुरुवंश में समागया याती के तृतिय पुत्र द्रह्यू बभरू से तू आरण या गंधार धर्म धृत दूर्दम प्रचेता शत्धर्म जन्मे चौथे पुत्र अनुके तीन हुए समानल, चक्षू तथा परमेशू समानल से काल्यानल स्रिंज यश पुर्ण जय जन्मेजय महाशाल महामना उशीन और तितिक्षू नामक दो पुत्र हुए उशीन के शिवी, न्रिक, नर, क्रिमी और वर्य नाम के पांच पुत्र हुए आगे शिवी के प्रिशदब, सुवीर, केकई तथा भधरक चार पुत्र उत्पन हुए तितिक्ष से रुष्द्रत हेम सुत्पा बली का जन्म हुआ बली की पतनी से दीर घत्मा नामक मुनी द्वारा अंग, वांग, कलिंग, सुहयर और पॉं कर्मा व्रहत भानू व्रहनना जैद्रत विजे धृती धृत्वरत सत्य कर्मा से अतिर्थ हुए, अतिर्थ ने कुंती द्वारा त्याज्य पुत्र वसुसेन को पाला जिसे कर्ण के नाम से जाना गया, कर्ण से व्रिशसेन हुए, यूद में व्रिशसेन के संतान हीन मारे जाने से यह वंश यहीं समाप्त हो गया। यहाती के कनिष्ट पुत्र पुरू के यहां जन्मेजय का जन्म हुआ। अप्रतिरत के एक पुत्र कान के पुत्र मिधाति थी की वंश जी कानवायन ब्राहमन कहलाए। दूसरे पुत्र एलीन के यहां दुशन्त ने जन्म लिया जिसके यहां शकुंतला के गर्ब से भारत ने जन्म लिया। भारत के नाम पर ही यह आर्य भूमी भारत वर्ष कहलाती भरत की तीन पत्निया थी इन में नौ पुत्र जन में ये सभी पुत्र भरत के अनुरूप नहीं थे अता कामना से भरत ने मरुत्सों यग्य किया यग्य के फल्स्वरूप मरूदगर्ण ने उसे भरदवाज नामक बालक पुत्र रूप में प्रदान किया भरदवाज के पु जन्म हुआ। इसी से एक शत्रोपेत ब्राहमन गागया तथा शैन्य कहलाएं। महावीर्य से दुरिक्षे और दुरिक्षे से त्रययामनी पुष्कर रिंगी तथा कपी का जन्म हुआ। ये भी बाद में ब्राहमन हो गए। व्रेक्षत्र के ही एक अन्य पूत्र हस्ती ने ह व्रिहदिश्यू से व्रिहद्धनु व्रिहद कर्मा जैद्रत विश्वजित सेंजित से चार पुत्र रुचिराश्व, काश्य, द्रिढ़नु और वच्सेहनु। पुचिराश्व से पृथू सेन पार नील के सौ पुत्र हुए। इनमें जियेश्ट समर से पार, सादश्व और सुपार हुए। सुपार से पृथू सुकृति विम्राज अवह ब्रमदत विश्वसेन उदक सेन भलाभ ने जन्म लिया। हस्ती के दूसरे पुत्र द्विजमीर का वंश इस प्रकार चला द्विजामीर से यवीना, यवीना से धृतिमान सत्य धृति द्रिर्णों में सुपार्शव सुमती सन्नतिमान से कृत पैदा हुए। कृत ने हिरन्यनाब से योग विद्या सीख कर प्राचीन सामग शृतियों की 24 सहिताओं की रचना की। इन्ही कृत से उग्रायोद उत्पन हुए। इन्होंने नीपवन्शी क्षत्रियों का नाश किया। उग्रायोद से क्षेम्य सुधीर रिपुनजय भहुर्थ हुए। ये सभी राजा पूरु के वन्शज होने के कारण पूरु वन्शिय कहलाए। हस्ती के सबसे बड़े पूत्र अजमीर ने एक अन्य पत्नी नलिनी से नील को जन्न दिया। नील से शान्ती सुशान्ती पुरंजय रिश हर्यश्व हुए। आगे हर्यश्व के पांच पूत्र हुए मुंगल, स्रिंजय, व्रिह देश्यू, यवीनर और कामपिल्य। पां पूत्म रिशी से शतानंद को जन्न दिया। शतानंद के यहां धनूर्वेद में पारंगत सत्यत धृती उत्पन हुए। सत्यत धृती के यहां कृप तथा कृपी नाम के सुपुत्र एवं एक पुत्री उत्पन हुई। दिवोडस मित्रायु चयवन सुदास सौदास रिष्ट के तूने जन्म लिया। अजमीर के ही एक पुत्र रिष्ट का वंच का इस प्रकार रहा रिष्ट सम्वरन कुरू, कुरू वंच के प्रमुक राजा, जहां परीक्षित तथा सुघनू हुए। सुघनू से सुहुत चयवन कृत को प्रिच वसु प्रत्यग्र फ्रांबू, कुचेल, मत्स्या, और व्रिहद्रत, पांच पुत्र हुएूए। व्रिहद्रत का एक पूत्र कुशाग्र, व्रिषब पुष्प्वान सत्यहित सुधन वाजचिच्तू जन्मे। व्रीहद्रत का एक पूत्र जन्म के समय दो खंडों में बंटा हुआ उत्प पुत्र जी ने कहा कुरू के एक पुत्र परीक्षित के यहां जन में जय, शुरुत सेन, उग्रसेन तथा भीम सेन पुत्रों ने जन मलिया। दूसरे पुत्र जहनू के यहां सुरिट से विदूर सार्व भॉमजयद से इनाराध्यता यतायू अक्रोधन देवातिती से रिश हुए। ये रिश अजमीर के पुत्र से भिन है। रिश से भीम सेंच दिलीब प्रतीप उत्पन हुए। प्रतीप के तीन पुत्र हुए पापी ने बच्पन में ही घर छोड़ दिया था और वन को चले गए थे। इस कारण शांतनु ने राज्य की बागदोर संभाल ली थी। पराशर जी ने बाहिक की वंश परंपरा को इस प्रकार वर्णित किया। बाहिक के पुत्र सोमदत के तीन पुत्र हुए भूरी, भूर विचित्रवीर्य स्वयम यक्ष्मा का रोगी था। व्यास द्वारा विचित्रवीर्य की दो पत्नियों अंबा एवं अंबालिका ने नियोग के द्वारा धृत्राश्ट्र एवं पांडु को जन्म दिया। इन राजवधुओं के साथ आई-दासी के यहां विदूर ने जन्म लिया। धृत्राश्ट्र के यहां गांधारी से सौ पुत्र जन्मे जिन में दुर्योधन सबसे बढ़े तथा दुषासन सबसे छोटा था। पांडु को कामातुर क्रौच पक्षी युगल में से एक को मार देने के कारण शाप्त था कि वो संभोग में प्रवरित हो मारों से नकोलेवं सहदेव उत्पन हुए। ये पांचो पांडु पुत्र पांडव कहलाएं। इनके यहां द्रौपदी से क्रमशह युधिष्ठर के प्रती विंध्या, भीमसें से शृतसेन, अर्जुन से शृतकीर्ती, नकुल से शृतानीक और सहदेव से शृतर्मा न मनिपोर राजकुमारी से बभरुहान तथा सुभद्रा से अभिम्यू को उत्पन किया। नकुल ने रिनुमती से निर्मित्र को तथा सहदेव ने विजया से सुहोत्र को जन्न दिया। अश्वत्थामा द्वारा ब्रहमास्त्र छोड़े जाने पर अभिमत्यु पुत्र को प्रित्वी पर भविश्य में शासन करने वाले शासकों का वृतान्त सुनाते हुए बताया कि परीक्षित के यहां चार पुत्र उत्पन होंगे जन्मेजय, शृतसेन, उग्रसेन और भीमसेन। इक शेमक होगा। यहां आकर कुरुवंच समाप्त हो जाएगा। इक्ष्वाकु वंच में व्रिहा द्वल से व्रिक्षिन, उरूशे वत्सव्युहाज, प्रतिव्योम, दिवकर, सहदेव, व्रिहादेश, भानुरत, प्रतीत, आश्व, सुप्रतीक, भरुदेव, इन अंतरिक्ष, सुपर्ना, अमित्रजित, व्रिहद, राजधर्मी, कृचिन्या, रननजय, संजय, शाक्य, शुद्धोधन, सिध्धार्थ, राहुल, प्रुसेन, जित्क, शुद्रक, कुदंक, सुरत, इक्ष्वाकु वंच का अंतिम वंशत सुनीत होगा। इससे आगे क 1000 वर्ष तक शासन करने के पश्चात समाप्थ हो जाएगा। रिपुनजय का मंत्री सुनिक, रिपुनजय का वध कर अपने पुत्र प्रद्योध को राजगदी सौप देगा। प्रद्योध से विशाखियूग जनक नंदिवर्धन नंदी तक यह शासन 138 वर्ष तक नंदे पुत्र शिशुनाब जिसके आगे के शासक शिशुनाब वन्शी कहलाएंगे से काकवार्ण क्षे मधर्मा क्षतोजा विधिसार अजात शत्रू अर्मक उदयन नंदे वर्धन दूई महाननदी के 362 वर्ष तक शिशुनाब वन्शी यह शासन चलेगा शूद्रा के गर्ब से उत्पन यह महाननदी क्षत्रियों का नाश करेगा इसके आठ पुत्र होंगे जिनमें सुमाली नाम का जियेश्ट होगा ये 100 वर्ष तक राज्य करेंगे इसी वन्श के 9 नंद्र राजाओं का कूट नीती के विद्वान ब्राहम अंचानक या बिन्दुसार अशोक सुयशा दशरत सैयोत शालिशुक सोमशर्मा शत्धनवा व्रिहद्रत 10 मौरे शासक 163 वर्ष तक राज्य करेंगे इससे आगे 10 शुंगवन शियर राजा होंगे इन में पुश्यमित्र नाम का सेना पती अपने स्वामी व्रिहद्रत का वद करके सत्ता हत्या लेगा पुश्यमित्र से अग्निमित्र सूजेष्ट वसुमित्र उदन्क पुलिंदिक घोश्वसु वज्रमित्र भागवत देवमूती तक चलता हुआ यह वन्श 112 वर्ष राज्यासीन रहेगा यहां आकर कन्वविन्शिय वसुदेव देव भूती का वद करके स्वयम गद्धी पर बैठ जाएगा वसुदेव से सुशरमा तक की चार पीडियां 45 वर्ष तक शासन करेंगी सुशरमा अपने सेवक बली पुच्छक द्वारा मारा जाएगा बली पुच्छक के बाद राज्य का उत्तराधिकारी उसका भाई कृष्ण होगा यह आंद्रजातिय शासन कृष्ण के शांत करनी पूर्णोत संग्षात की इन लंबोदर पिलाक में गजवाती पटुमान से होता हुआ पुलो माची आदी 30 पीडियों से 456 वर्ष तक चलेगा इसके बाद आभीर जाती के साथ गद्भिल जाती के 10 शिक जाती के 16 यवन जाती के 8 तुर्क जाती के 14 मुन जाती के 13 और मौन जाती के 11 राजा 1060 वर्ष तक राज्य करेंगे कलियुक के अंत में प्रिथवी पर विपत्ति का नाश करने के लिए और धर्म की रक्षा करने के लिए स्वयम परमपद विश्नु भगवान नारायन संबल ग्राम के वासी एक ब्राहमन विश्नु शर्मा के यहां कल की रूप में अवतार ब्रहन करेंगे प्रभू के अवतरण से तब प्रिथवी पर सत्योग आएगा लोगों में धर्म के प्रतियास्था पैदा होगी बुद्धी निर्मल होगी सुक शान्ती और वैभव फैलेगा कलियुक का कुल समय तीन लाग साथ हजार वर्ष श्री कृष्णा के तिरोभूत होने से प्रारंब होकर कल की रूप में अवतरित होने तक चलता हुआ समाप्त हो जाएगा पुनह कुरूवंशी राजा देवापी और इक्षवा कुवंशी राजा मरू पृत्वी लोक पर आकर क्षत्रिय वंश का प्रारंब करेंगे ये दोनों ही आगे आने वाले मनुवंश के प्रवर्ट तक होंगे इस प्रकार मेत्रे जी को पूर्ववर्ती राजाओं के चरित्र को सुनाते हुए पराश जी ने कहा कि महा बल्वान और धर्मात्मा इक्षवाकू, जहू माधाता, सगर रघुवंशी राजा नहुश और ययाती आदी आज केवल कथाशेश रह गए हैं उनके चरित्र का वृतांत सुनकर मनुश्य सांसारिक मुहमाया में नपड़े, इसी लिए ये आख्यान सुनाया गया है पंचम अध्याए, पराशर जी ने विश्नु द्वारा यदुकुल में अवतार धारन करने का वृतांत सुनाते हुए मेत्रे जी से कहा बहुत पहले की बात है महाराज देवक ने अपनी पुत्री देवकी का विवाह वसुदेव के साथ कर दिया विवाह के पश्चात कंस, वसुदेव और देवकी को विदा देने के लिए रत पर बिठा कर ले जा रहा था अचानक उसने आकाशवानी सुनी जिस देवकी को तुम प्रेम पूर्वक विदा दे रहे हो उसी के गर्ब से पैदा हुई आठवी संतान तुम्हारी प्राण नाशिक होगी ये अशुग ववानी सुनकर कंस अपन संतुलन खो बैठा और तुरंथी तलवार से उसका वद करने के लिए तयार हो गया देवकी के पती वसुदेव ने अपनी नवविवाहिता पत्नी के प्राणों पर आये संकट को देख कर कंस से उसके जीवन की आचना करते हुए कहा कि हम तुम्हें देवकी के गर्ब से उत्पन सभी संताने सौप देंगे तुम इसके प्राण मत लो कंस ने यह सोचकर कि वो इसके गर्ब से होने वाली संतानों को जन्ते ही मार देगा देवकी को मारने का विचार त्याग दिया दूसरी ओर प्रित्वी पर कालनेमी दैत्य के उग्रसेन के यहां कंस के रूप में उत्पन होने के कारण और अरिष्ट धेनुक केशी प्रलंब और सुंद्रद आधी-आधी अनेक धूर्त और भयंकर राक्षसों का भी अन्य अनेक राजाओं के घर में अवतरन होने से भयानक उत्पात होने लगे भार पीडित प्रित्वी भाईभीत होकर गौ के रूप में सुमेरु पर्वत पर होने वाली देवताओं की सभा में गई और ब्रम्हाजी से इन दैत्यों के भार से इनके द्वारा मचाए गए उत्पात से अपने पतन की ओर संकेत करते हुए उद्धा के लिए याचना की प्रित्वी इस असहनिय भार से पीडित और दुखी होकर आपके समक्ष आपकी शरण में आई है कृप्या इसका कष्ठ हरन कर उद्धार करें ब्रम्हाजी द्वारा प्रित्वी की इस तरह दुर्दशा को सुनकर महाप्रभु विश्नु ने अपने एक सफेद और एक काला दो केश उखाडे और कहा मेरा यह काला केश देवकी के आठवे गर्ब से उत्पन होकर कंस जैसे राक्षसों का दमन करते हुए प्रित्वी का उद्धार करेगा विश्नु भगवान ऐसा कहकर अंतरधान हो गए ब्रम्हा देवताओं सहित अपने अपने लोग को लोट गए नारद जी ने विश्नु द्वारा पृत्वी को दिया गया यह आश्वासन सुन लिया कंस ने जिस आकाशवानी को सुना वो यही नारदवानी थी इसके पश्चात कंस ने रत को वापस मोड़कर वसुदेव और देवकी को अपने कारागार में बंद कर दिया अपने वचन के अनुसार वसुदेव ने अपनी प्रत्येक संतान कंस को सौपी और इस प्रकार कंस ने उनकी छह संतानों की हत्या कर दी। सात्वी संतान के समय भगवान विश्णु ने योग निद्रा को बुला कर उसे आदेश दिया कि वो सात्वे गर्भ को अपने चमतकार से वसुदेव की दूसरी पत्नी रोहिनी के गर्भ में इस प्रकार स्थापित कर दे की गोकुल में रहने वाली रोहिनी की उस संतान की वास्तवे जन्नी लगे दूसरी तरफ मत्रा में वसुदेव यह प्रचारित कर दे की देवकी का गर्भ पात हो गया है ऐसा करने से कोई संदेय नहीं हो पाएगा रोहिनी के गर्भ से उत्पन यह बालक गर्भ से आकर्षन के कारण संकर्षन कहलाएगा देवकी के आठवे गर्भ से मैं स्वयम जन्न लूंगा उस समय तुम गोकुल गाउं में नंद की पत्नी यह शोदा के गर्भ से उत्पन हो जाना श्री नारायन के आदेश आनुसार योगमाया ने यथा देश सात्वे गर्भ को रोहिनी के उदर में स्थापित करा दिया और तब स्वयम श्री विश्नु ने देवकी के गर्भ में प्रवेश किया तथा यशोदा के गर्भ में योगमाया ने प्रवेश किया समय पूरा होने पर कृष्ण का अवतरन हुआ अपनी कोक से विष्णू को कृष्ण के रूप में उत्पन हुआ देखकर वसुदेव दमपती ने प्रसन भाव से उनकी स्तूती वंदना की और अपने चमतकारिक रूप से कंच से रक्षा की कामना की भक्तों पर कृपा करने वाले भगवान श्री नारायन को कृष्ण रूप में पाकर एक टोकरी में रखकर वर्षा की भीशन रात में वसुदेव उन्हें गोकुल ले जाने के लिए तैयार हुए दूसरी और उनके इस प्रयास को सफल करने के लिए भगवान की योगमाया ने काराग्रे के रिक्षिकों को गहरी नींद में सुलाते हुए सभी बंद दरवाजे खोल दिये और इस समय का लाब उठाते हुए कृष्ण को टोकरी में छिपाए हुए वसुदेव बड़ी सरल से बाहर आ गए इसी समय भीषन जल वर्षा के कारण यमुना अपने पूरे योवन पर थी लेकिन वहां भी श्री नारायन की कृपा से वे बिना किसी बाधा के यमुना पार करते हुए गोकुल पहँच गए जब वसुदेव जी नंद के यहां पहँचे तो उस समय तक यश प्यानेक और द्वार पाल नींद में सोए हुए थे कंस को भी इस प्रकार के बाल परिवर्तन को आभास नहीं हो पाया उधर नंक के यहां पुत्र उत्पन होने की खुशी में उत्सव मनाया जाने लगा कंस को देवकी के यहां पुत्री के जन्म का समाचार मिला तो वो हत प्रब हो गया किन्तु फिर आठवी संतान को अपना प्राण नाशक मानते हुए उसने उसे विनष्ट करने में लेश मात्र भी संकोच नहीं किया उसने रोती बिलक्ती देव की और वसुदेव के अनुने विने की किंचित भी चिंता नहीं की और कोमल बालिका को पत्थर की शिला पर पटक दिया ठीक उसी समय वो बालिका उसके हाथों से छूट कर आकाश में विलीन हो गई वहां से आकाशवानी हुई जिसमें कहा गया रे कंस तेरा वद करने वाला तो पैदा हो चुका है अब तू अपनी खेर मना यह सुनकर कंस और अधिक चिंतित हो गया अपन करते हुए न केवल सभी देवताओं के अनिष्ट के लिए यग्य करने वालों को मारने का आदेश दिया बलकि सभी ताजा पैदा हुए बच्चों को भी और विशेश रूप से उन बच्चों को जो शक्तिशाली और हिरिष्ट पुष्ट दिखाई दे मारने के लिए विश सांतवना देने के बजाए पश्चा ताप करने लगा और अपने महल में चला गया कारागर से मुक्त होने के बाद वसुदेव ने नंजी के यहां जाकर बुडापे में उन्हें पुत्र होने पर बधाई दी और सुखी जीवन की कामना करते हुए वापस लोट आए बच्च पूत्ना के लिए यह वर्दान था कि वो जिस बालक को स्तनपान कराएगी वो अतकाल मृत्यू को प्राप्थ हो जाएगा भगवान त्रिकाल दर्शी विष्णू के एंश्रूप श्री कृष्ण यह रहस से जानते थे अता उन्होंने क्रोध में आकर अपने जमतकारी हाथ पूत्ना के स्तनों को इस प्रकार कसकर दबाया कि उसका सारा नाड़ी संस्थान चर्मरा गया और वो शीघ्रही मृत्यू को प्राप्थ हो गई मरते समय पूत्ना ने अपने विशाल देत्य रूप को फैला कर भयानक चीतकार किया उसका यह रौरव क्रंदन सुनकर सारे गोकुलवासी जाग गए उनके लिए यह एक अच्रच था उन्होंने देखा कि पूत्ना मरी पड़ी है और सामने कृष्ण मुस्करा रही है यह द्रिश्य देखकर ममता मई मा यशोदा ने भय से जटपर कृष्ण को उठा लिया और प्यार से चूम कर कलेजे से लगा लिया बालक क्रिश्ण पर ग्रेह दोशों को उतारने के खयाल से गाय की पूंच से उसे जाड़ा तथा नंद ने उसके कल्यान की कामना करते हुए बालक क्रिश्ण के मस्तक पर गोबर का तिलक लगा दिया कुछ समय इसी संदेह में बीता इसके बाद एक दिन यशोदा ने बालक क्रिश्ण को छकड़े के नीचे सुला दिया क्रिश्ण की लात लगने से वो छकड़ा नीचे तूट कर गिर गया उसमें रखा दूद और घी का बरतन तूट गया यशोदा को अचरज हुआ कि यह सब कैसे हो गया चकड़े के तूटने से सब तरफ शोर सम मच गया यह कोई जान ही न पाया कि चकड़ा इतनी उपर से अपने आप कैसे गिर गया जो बालक वहां पास में खेल रहे थे उन्होंने बताया कि क्रिश्ण की टांग उचालने से यह चकड़ा गिरा है उन्होंने यह स्वयम अपनी आँखों से देखा है यह शोधा यह सुनकर अत्यंत चिंता करने लगी उपाय स्वरूप उसने बालक क्रिश्ण को गोध में उठा लिया और उसके कल्यान के लिए उपाय करने लगी समय आने पर गर्ग मुनी ने देवकी के पुत्र का नाम क्रिश्ण तथा रोहिनी के पुत्र का नाम बलराम रख दिया दोनों का उपनयन संसकार भी यथाविधी संपन हुआ दोनों ही बालक बड़े शरार्ती वो उधमी थे राख और गोबर से सने हुए दिन भर ग्वालों और बच्छडों के बीच खेलते रहते थे यद्यपी यशोदा उन्हें इस प्रकार शरारते करने से रोकती थी पर वे यशोदा मा की एक भी नहीं सुनते थे एक दिन जुन्जला कर यशोदा ने कृष्ण को ओखली से बांध दिया और वो घर के काम में लग गई कृष्ण शैतान तो थे ही उखल को खीचते खीचते यमल तथा अरजुन नामक आंगन में लगे दो पेड़ा के पास ले गए और उखल को इस प्रकार खीचने लगे कि उनके कारण दोनों पेर जर से उखर गए जैसे ही व्रिक्ष धरार्शाई हुए भीशन शोर हुआ जिसे सुनकर सारे ब्रजवासी यशोदा के घर पर जमा हो गए वहां का द्रिश्य अजीब मनोहारी था उखल से बंधे कृष्ण मुस्करा रहे थे और पेर गिरे पड़े थे उनके उदर से रसी, दाम, बंधी थी उनका तभी से दूसरा नाम दामोदर पड़ गया नित्यप्रती होने वाले उत्पातों से भहेभीत ब्रजवासियों ने अपने रहने का स्थान बदलवाया था क्योंकि पूतना, शकट आधी दैत्यों का वद तथा यमल अर्जुन का समूल गिरजाना अचरच तथा आतंकित करने वाली घटनाय थी, और इस तरह ब्रजवासी गोकुल छोड़कर व्रिंदावन आ गये, यहां आकर भी क्रिशना अपने कौतुकों से ब्रजवासियों का मन खुश करते हुए उन्हें सुक पहुँचाते थे, वर्षा रितु के आने पर आकाश में बादल छा गये, चांदनी मलिन हो गई चारों तरफ कभी इंद्रधनुष, कभी बादल, कभी भयंकर वर्षा और कभी सूर्य का चमकना जैसे मोहग द्रिश्य उपस्थित होते, क्रिशन इस मनोहारी में ग्वाल बालों को साथ लेकर व्रिंदावन की विहार करने लगे, एक दिन बिना बलराम के वो अकेले ही यमुना के किनारे पहँच गए, वहां उन्होंने भयंकर विश्धर काल्यनाग का एक विशाल कुंद देखा, इस भयानक विश्धर की फुफकार से आसपास के किनारे लगे और खड़े पेड़ और वनस पतियां व को विशेला कर वनस पतियों और पशु पक्षियों तथा मनुश्यों तक को विश से प्रभावित कर दिया है, यह सोच त्रिकाल दर्शी के बाल रूपने पास ही के एक कदम के व्रिक्ष पर चड़कर उस विश्धर के कुंद में छलांग लगा दी और ताल ठुक कर एक कु अपनी कुनलियों में करना प्रारंब कर दिया और अपने दांतों से उन्हें काटना प्रारंब कर दूसरी ओर जिन गोप ग्वालों ने यह द्रिश्य देखा था वे घबरा गए और चीतकार सी करते हुए ब्रज की ओर भाग खड़े हुए तुरंत जाकर मा यशोदा को यह दूखद वृतांत कह सुनाया यह सुनना था कि सारे ब्रज में शोक छा गया सभी बिलगते हुए नंद जी बलराम और यशोदा मैया के साथ घटना स्थल पर पहांच गए उन्होंने देखा कि असहाई से कृष्ण सर्प के दंतक्षती का आगहात सहते हुए अभी के लिए यतन शील हैं निरुपाय से सभी ब्रजवासियों ने यशोदा की बिलक्ती पुकार में स्वर मिलाते हुए विलाप करना शुरू कर दिया कृष्ण ने उच्छलकर पहले स्वयम को सर्प बंधन से मुक्त किया फिर अपने दाहिने हाथ से काल्यनाग के विशाल फन की यह दुर्दश्या और पीडा देखकर कृष्ण के वास्तविक रूप को पहचान कर त्रिकाल दर्शी भगवान से उनके जीवन की रक्षार्ट प्राणों की भिक्षा मांगते हुए अनुने विने करने लगी नाग पत्नियों का निवेदन सुनकर कृष्ण को द्रवित होता जानकर काल्यनाग भी साहस करके कृष्ण की स्तूती करने लगा और कहने लगा है परम कृपालु देव आपने मेरे पौरुष एवं विश को नश्ट करके मेरा मान मर्दन कर दिया है अब मैं आपसे अपने प्राणों की भीक मांगता हूँ कृप्या मुझे मेरे स्थल बनाए मेरे कदम चिन्ह तुम्हारे मस्तक पर अंकित हो गए है अब कभी गरूर तुम पर आक्रमन नहीं करेगा यह कहते हुए दीन बंधू कृष्ण ने कालिया को पल्ला पर कर दिया कृष्ण की आग्या के अनुरूप कालियनाग सपरिवार यमुना को छोड़कर स पर शित हुए बाहर निकले तुम्रित प्राय मनुष्य के पुनर जीवित हो जाने के समान गोप वाले उन्हें गले लगा कर स्नेय से दुलारने लगे एक दिन कृष्ण बलराम के साथ गौई चराते हुए एक सुंदर तालाब के किनारे पहुँचे वहाँ एक गधे की आक इस तालाब पर रहने वाला राक्षस धेनुक इनकी रक्षा करता है यदि उस राक्षस से सामना करने का मन हो तो फलों की ओर आक्रिष्ट होना वरना लौट चलो गोप ग्वालों की बात की चुनोती जानकर ततकाल ही कृष्ण ने और बलराम ने वरिक्षों की टहनिया जुका दी काफी सारे फल जड़कर जमीन पर गिर पढ़े यह शोर सुनकर सोया माली धेनुक जाग गया उसने आते ही बलराम जी की चाती पर भयानक चरन प्रहार किया इस पर क्रोधित बलराम जी ने उसे पैर से ही पकड़कर हवा में ही घुमाना शुरू कर दिया जब वो कुछ मिलकर उनकी भी वही गती की इसके बाद यह स्थान भी बिना किसी आतंक के सभी गोपों के लिए रमनी अस्थान बन गया एक बार की बात है अपने संगी साथी ग्वाल गोपों के साथ वन में खेलते कूदते हुए क्रिश्नानंद मग्न विचरन कर रहे थे कि प्रलव नाम का राक्षस भी गोपों की शकल बनाकर उनके बीच आ गया और सब के साथ मस्ती में नाचते हुए मौका पाते ही बलराम जी को अपनी पीट पर बिठा कर भाग खड़ा हुआ बलराम तुरंत यह रहस्य जान गए उन्होंने चिल्ला कर क्रिश्न को पुकारते हुए कहा एक प्राक्षस ग्वालों की शकल में धोखे से उठा कर ले जा रहा है। साधारन मुस्कराहत लाते हुए क्रिश्न ने बलराम से अपने मनुष्य रूप को त्याग कर वास्तविक रूप को पहचान कर व्यवहार करने का संकेत दिया। यह सुनते ही बलराम जी ने अपनी चेश्ट होकर जमीन पर गिरपड़ा और मृत्यू को प्राप्थ हुआ। इस प्रकार कंस के ही तीसरे रक्षक प्रलम कभी अंत हो गया। वर्शा काल के बीट जाने पर सारे ब्रज में शरत काल के आगमन पर इंद्रोत्सव मनाने की तयारी होने लगी। इस पर क्रिश्न ने ब्रज के बड़े व्रिद्धों से इसकी पूरी जानकारी की। बाबा नंद ने क्रिश्न की जिग्यासा शांत करते हुए कहा वात्स। इंद्र जल के स्वामी हैं। उनकी क्रिपा एवं प्रेरना से ही वर्शा होती है। वर्शा से अन्नाधी पैदा होते हैं जिससे अंतर प्राप्त करने के लिए हमारा सब का दायत्व है कि हम स्तुति वंदना से उन्हें सदय प्रसन बनाए रखें। श्री कृष्ण ने इंद्र के प्रती अपनी अवग्या का मान दर्शाते हुए कहा न तो हम किसान हैं और न व्यापारी, हम तो वन में रहने वाले हैं। हमारे लिए तो देवता हमारी गौएं ही हैं। जिस व्यक्ति की आजीवेका जिस से चलती है वो तो उसकी आधार रूप में पूजा स्तुति करता है। वही उसका वास्तविक इष्ट देव होता है। और जो मनुष्य अपने इष्ट देव की उपेक्षा करके अन्य किसी देव की पूजा अर्चना में समय गवाते हैं वे कभी भी न लोक में न पर लोक में यश के भागी बन पाते हैं। हमारे पश्यू तो पहाडों पर घास आदी से ही अपनी क्षुधा मिटाते हैं। इसलिए हमें तो परवत राज की स्तुति करनी चाहिए। अता इंद्र की जगर गिरी अत्वा गोईग्य करना चाहिए। यह कहते हुए क्रिश्न ने सभी वृध गोपों को संबोधित करते हुए आग्या दी की जो भी सामगरी आपने इंद्र पूजा के लिए एकत्रित की है उसे परवत पूजा में प्रयुक्त करें। सारे ब्रज का दूध पूर्वक यही किया। परवत राज की धूप, दीप, नैवेद द्वारा पूजा करने पर सबको ऐसा लगा कि भगवान विश्नु प्रसन होकर उन्हें गोवर्धन के रूप में दर्शन देकर कृतार्थ कर रही है। देवराज इंद्र ने इस कृत्य को देखकर अपना अनुभव किया और ततकाल क्रोध में कुपित होकर भयंकर मेग निर्मित कर घंगो मुसलाधार वर्षा प्रारंब कर दी। प्रलय का साद्रिश्य उपस्थित हो गया। सब और विनार्ष मूँ चौड़ा करके मानों तांडव करने लगा। गाय, बैल अन्य उपयोगी पर संकट आ गया। ऐसी दशा में कृष्ण ने यह जानकर कि यह सारा उत्पात अपनी पूजा के बदले परवत राज की पूजा से रुष्ट इंद्र का प्रतिशोत स्वरूप हैं मन में विचार किया कि अगर इस समय ब्रजवासियों की इस संकट की स्थिती से रक्षा न बुला लिया। इस प्रकार गोवर्धन के नीचे आने से सभी ब्रजवासी, गाय, बैल तथा अन्य पशुगन इंद्र के कोप से मुक्ती पाकर राहत अनुभव करने लगे। इंद्र ने गोवर्धन परवत की शरण में आय सभी जनों को सुरक्षित जानकर अपना प्रति क्रिष्ण के दर्शन के लिए गोकुल प्रस्थान किया और क्रिष्ण की शरण में आकर निवेदन करते हुए कहने लगा है प्रभू। आपने प्रित्वी का भार हलका करने के उद्देशे से ही अवतरन किया है। मैंने परंपरा कत यग्यादी के निशेद को अनुचित मा आया हूँ। ऐसा कहते हुए इंद्र ने एरावत के घंटे में भरे देवजल से क्रिष्ण जी का अभिशेक करते हुए उन्हें गोओं के स्वामी होने के कारण गोविंद नाम से संबोधित किया तथा बहुविधी स्तूती वंदना करते हुए निवेदन किया कि प्रभू मेरे अंच से उतपन अर्जुन की रक्षा का दायत्वम में आप पर सौपता हूँ। क्रिष्ण ने इंद्र से प्रसन होकर उन्हें अर्जुन की रक्षा के प्रती आश्वस्त किया। इंद्र के वापस देवलोक लोट जाने पर क्रिष्ण भी अपने ग्रह को लोट एक दिन श्री क्रिष्ण बलराम जी के साथ हकेले ही रात को अपनी प्रिय वेनू पर मीठी मृदुल रागिनी में तान छेड बैठे। बासुरी की तान का सुनना था कि उनके चारों और अनेक गोपियां, गोप पतनियां आकर जमा हो गई। क्रिष्ण ने अपनी तरंग म साथ रासलीला करके शरत रितु के चंद्रमा की ज्योत्सना से रात्री को प्रकाशवान कर दिया। इस समय सम्मोहन में फासी गोपियों की दशा ऐसी हो गई कि वे एक क्षन को भी क्रिष्ण का विरा सहन नहीं कर सकी। क्रिष्ण के पलभर को भी उज़ल होते ही उनकी दश को सभी लोग रास में मगन्थे की अरिष्ट नाम का देत्य बैल के रूप में सबको भाईभीत करने आ गया। उससे भायातुर सभी गोप पत्नियां, गोपियां, हे क्रिष्ण, हमें बचाओ, हमें बचाओ का उद्धोश करती हुई चीखने चिलाने लगी। अपने रंग अपना सींग घुसेरने की नियत से वो दैत्य बैल रूप में आगे दोड़ा। उस दैत्य के निकट आते ही क्रिष्ण ने उसके मन का भेद जानते हुए उसके सींग पकड़कर अपने घुटनों को उसके पेट पर दे मारा और उसकी गरदन मरोड कर एक सींग ही उखार द किया। नारद मुनी ने क्रिष्ण के इस प्रकार अलोकिक एवं चमतकारी कृत्यों का बखान करते हुए कंस को आंदोलित कर दिया और वसुदेव तथा देवकी के गर्ब से आठवे पुत्र के रूप में क्रिष्ण को जन्म का रहस्य खोलते हुए अरिष्टा सुर प्रलश्व का वद, कालिय नाग का मान मर्दन, यमल और अर्जुन जैसे व्रिक्षों का जड़ से उखार फेकना, शकट का उलट देना एवं गोवर्धन परवत को धारन कर लेने वाली घटनाय कह सुनाई। इन्हें सुनकर कंस बहुत चिंतित हो गया। कंस ने भरी सभा म वसुदेव जी को बुला कर डाटा और निश्चे किया कि वो दोनों आत्ताई बाल को बलराम तथा कृष्ण को युवा होने से पूर भी खत्म कर देगा। इस तरह आपने महाबली चानूर तथा मल विशेशग्य मुष्टिक जैसे मल्लों से अत्वा कुवल्या पीर हाथी से उन्हें मरवाने की योजना बनाते हुए अकरूर जी को दोनों ही बालकों को मतुरा ले आने के लिए भेज दिया। केशी दैत्य पहले से ही कृष्ण के वद के लिए वरिंदावन में आ चुका था। वो अश्वा रूप में गोपों पर आक्रमन करने लगा। उसके आत तोड़ डाले और क्षनभर में ही यमलोक पहुचा दिया। राक्षस केशी से मुक्ति पाए सभी ब्रजवासी कृष्ण के प्रतिया भार प्रकट करते हुए उनकी प्रशंसा तथा अभिनंदन करने लगे। गोकुल में उपस्थित होकर नारद मुनी ने कृष्ण को प्र संघर्ष वाले दिन युधस्थल पर ही आपके दर्शन करूंगा और आपके हाथों कंज के मारे जाने पर आपका पुनह अभिनंदन करूंगा। अगले दिन अक्रूर जी कंज के आदेशा नुसार रत पर चड़कर क्रिश्ण को बलराम के साथ लेने आप पहुचे। ब्र घर ले आए। भोजनाती करने के पश्चात अक्रूर ने कंस द्वारा वसुदेव के प्रती किये गए दुष्ट आचरन का वर्नन किया। क्रिश्ण ने बताया कि वे यह सब पहले से ही जानते हैं। उनकी मनोदशा समझते हुए क्रिश्ण ने बलराम के साथ मतुरा जाना स्वीकार कर अक्रूर जी को आश्वस्त किया। दूसरे क्रिश्ण और बलराम का अक्रूर जी के साथ मतुरा जाने का समाचार सुनकर सभी गोपिकाएं। ब्रजागनाय तथा गुआल बालों पर मानो वज्रपात्सा हो गया। सभी लोग विलापसा करते हुए क्रिश्ण क को मतुरा जाने के रोकने के निश्फल प्रयास करने लगे। लेकिन होनी को कोई नहीं टाल सका। रास्ते में यमुना में क्रिश्ण और बलराम के सनान करते समय जब अक्रूर जी ने भी सनान करके इश्वर में ध्यान लगाया तो उन्हें क्रिश्ण और बलराम के अपने को सफल कामी मानते हुए आगे गमन किया मतुरा में पहुंचकर कृष्ण ने एक रंग्रेज के घर में प्रवेश करके उनसे कुछ रंग बिरंगे वस्त्रम मांगे त्रंग्रेज ने उन्हें न केवल तिर्सकृत किया बलकि काफी बुरा भला भी कहा इस पर कृष्ण ने उसका सिर्ही धर से अलग कर दिया और मनपसंद कपड़े पहन कर बाहर आ गये यहां से आगे वे एक माली के घर में प्रविश्ट हुए माली ने उन्हें कोई देव पुरुष जानकर स्वागत किया और उन्हें पुष्पादी भेट किये माली ने उनके आगमन को अपन के होने का वर्दान देते हुए उससे विदाली मार्ग में आगे उन्हें लेप करने का बरतन ले जाती हुई एक कुबड़ी युवती मिली कृष्ण ने एक कामी पुरुष की भाती आसक्त नेत्रों से उसे देखा और उससे बात चीत की उस सुंद्री ने बताया कि वो अन अपने शरीर पर वो लेप लगा कर स्वयम को सुशोभित कर लिया उससे प्रसान होकर कृष्ण ने उसको बड़ी युवती की ठोड़ी पर अपने हाथ की आगे की दो अंगुली लगा कर पैरों को अपने पैरों में दबा कर उचका दिया प्रभू की कृपा से वो युवत पुना सुन्दर शरीर वाली युवती के रूप में रूपांतरित हो गई प्रभू की इस आकस्मिक कृपा से पुना रूप सौंदर्य को लोटा देखकर युवती अत्यंत आभार प्रकट करती हुई प्रभू को अपने घर आने का आमंतरन देने लगी कृष्ण ने फिर क रिक्षिकों द्वारा यग्य के उद्देश्य से प्रयोग किये जाने वाले धनुष के बारे में बतलाने पर कृष्ण ने धनुष उठा कर उस पर प्रत्यंचा चड़ा दी ऐसा करने से वो धनुष तूट गया धनुष के तूटने से भयानक शोर हुआ जिसससे सारी मतु द्वारा नगरी हत प्रभ होकर गुंजायमान हो गई धनुष को तूटा देख यग्यरिक्षिकों ने कृष्ण पर आक्रमन कर दिया तो दोनों ही कृष्ण एवं बलराम यग्यरिक्षिकों का सनहार करते हुए यग्यशाला से बाहर आ गये कांस को जब कृष्ण और बलरा का आदेश दिया तथा दूसरी और कुवल्या पीठ हाथी को आदेश दिया कि वो दोनों बालकों को पैरों से कुचल कर मार दे ऐसा आदेश दे कर किन्स अपने आदेश के अनुपालन के समाचार की प्रतीक्षा करने लगा अपने आयोजन के अनुरूप दूसरे दिन कंस ने बड़े पैमाने पर अतितियों को आमंत्रत किया और उन्हें उनके आसनों पर विराज मान करा कर स्वयम सिंघासन पर बैठकर आगे की कारिवाही का अवलोकन करने लगा। बिगुल बजने लगे, पहले तो रंगभूमी में चानूर तथा मुष्टिक राक्षस प्रविष्ट हुए, बाद में कृष्णन तथा बलराम भी उनका अनुगमन करते हुए आ गए। योजना के अनुसार महावत ने कुवल्या पीर हाथी का दोनों बालकों के पीछे दोनों भायों ने हाथी के एक-एक दांट को उखार कर उसी दांट को हाथियार रूप में प्रयूक्त करते हुए महावत पर प्रहार कर दिया। महावत इस आक्रमन के लिए तैयार नहीं था, अता प्रभाव सहन नहीं कर सका और नामशेश हो गया। उधर हाथी भी दंद शूल से तडप तडप कर मर गया। मंडप में उपस्थित सभी स्त्री पुरुष दोनों अल्पवे बालकों का कौतुक मैं साहस देखकर मंत्र मुगधा होकर उनकी प्रशंसा और स्तुती वंदना करने लगे। में कृष्ण ने चानूर को उपर उठा लिया और उसके निर्जीव हो जाने पर धर्ती पर पटक दिया। दूसरी और बलराम जी ने मुष्टिक के माथे पर मुकों घूसों से उसके वक्षस्थल पर घुटनों से प्रहार करके मृतक के समान जानकर जमीन पर धराशाई कर द दिया। दोनों ही दुष्ट दैतियों के सनहार के पश्चात मलराच दोशल अपने कर्तब दिखाने मंच पर आया। कृष्ण ने उसे अपने बाएं हाथ से घूसा मार कर परलो कगामी कर दिया। ये अद्रिश्य देखकर कंस आग बबूला हो गया। उसने अपने अनुच जर उसके आदेश का पालन करें इससे पहले ही कृष्ण कूद कर सिंगासन मंच पर पहँच गए। उन्होंने कंस के केशों को पकर कर जोर से खीचते हुए उसे जमीन पर पटक दिया। फिर स्वयम उसकी छाती पर कूद कर बैठ गए। कंस ने कृष्ण के द्वारा उसे इस प्रकार धर्ती पर गिराते ही प्रांट त्याग दिये। कंस के वद के बाद उसके भाई सुमाली ने दोनों भाईयों पर आक्रमन कर दिया किन्तु बलराम जी ने अपनी चतुराई से उसे भी मार डाला। इस प्रकार दुष्टों का दलन कर कृष्ण ने मंच पर उप अस्थे तथा उपेक्षित खड़े देव की एवं वसुदेव जी के चरन स्पर्श करते हुए प्रणाम। माता पिता ने अपने अश्रुपूरित नेत्रों से उन्हें गले लगा लिया। उधर पती के मरन के पश्चात कंस की पतनिया उसके शोक में विलाप और क्रंदन क करने लगी। ऐसा वातावरन देख कर स्वयम कृष्ण भी द्रावित हो उठे। फिर भी सैयत होकर उन्होंने शोक विल्वल परिवार को सांत्वना दी और अंतिश्टी संस्कार की व्यवस्था कराई। नाना उग्रसेन ने उनका अनेक प्रकार से अभिनंदन किया। यह स सबकार्य संपन कराकर श्री कृष्ण तथा बल्राम संधीपन गुरु के आश्रम में विद्याध्ययन के लिए चले गए। मात चौसट दिन में ही दोनों भाय अस्ट्र मंत्रोप निशद, रहस्य, तथा अस्ट्र प्रयोग, संग्रय, सहेत संपून धनुर विद्या में प आगरा किया तो गुरु ने उनकी विलक्षन प्रतिभा देखकर साक्षात सूर्य तथा चंद्रमा के समान चमतकारी प्रकाशवान जानते हुए प्रभास क्षेत्र के खारे समुद्र में अपने मरे पुत्र को पुनह जीवित लाने का अनुरोध किया। कृष्ण जब गु जन देत्य से युद्ध किया तथा उसे मार डाला। उसके अस्थी रुपी शंक को बजाते हुए कृष्ण यम पूरी पोहँच गए। वहां वो बालक यम यातना को बड़े कश्ट में भोग रहा था। कृष्ण ने बालक को वहां से मुक्त कराया और लोट कर पुनह गु लोट आने पर सभी मथुरार वासियों ने उनका उल्लस से थरदय से स्वागत किया किन्तु तभी एक अनिष्ट के संकेत भी दिखलाई पड़े। कंस के श्वसो जरासंध ने अपने दामात कंस का बदला लेने के उद्देश से 23 अक्षोहिनी सेना के बल से उन पर आक्रमन कर दिया। बलराम तथा कृष्ण के पास थोड़ी ही सेना थी लेकिन वे शत्रू से भीड़ गए। श्री कृष्ण ने धनुष, अक्षेबानों तथा कामोत की गदा लेकर बलराम ने हल तथा सुनंद मूसलों से शत्रू सेना पर प्रती आक्रमन कर दिया जिसका जटका ज जेल नहीं सके और भाग खड़े हुए। किन्तु कुछ दिन के विश्राम के पश्चात जरासंद ने फिर नए सिरे से सेना जुटा कर मतुरा पर आक्रमन कर दिया। इस बार भी कृष्ण और बलराम से हार कर वो भाग खड़ा हुआ। इस प्रकार जरासंद का कृष्ण से लड़ने के लिए आना तथा भाग खड़ा होना लगभग 18 बार चला। कृष्ण के नेतरित्व में यादवों की छो सेना जरासंद की सेना को पचारती रही। यादवों की सभा में एक बार गाग्यजी को उनकी पतनी के भाई ने नपुनसक कहकर अपमानित किया। इस परशन दिये और अभीष्ट प्रदान किया। इसके उपरांत एक पुत्रहीन यवन्राज ने अपनी सेवा से गाग्यजी को प्रसंद करके उनकी स्त्री के साथ समागम करके कृष्ण वर्ण के वज्र के समान कठोर वक्ष वाले कालेवन बालक को उत्पन किया। उसे राज अते ही कालेवन ने अपनी विरात सेना के साथ प्रित्वी पर तथा यादवों पर अपना आक्रमन अभियान शुरू कर दिया। कृष्ण ने यह तथे जानकर कि कालेवन तथा जरासंद के दो मोचों पर यादवों की छो सेना एक साथ लड़ेगी तो एक पक्ष से विजे कृष्ण ने समुद्र से लगभग डेड़ सो किलोमीटर यानी बारह योजन भूमी मांग कर उसमें द्वारिका की रचना की। कालेवन द्वारा मतुरा के घेरे जाने पर कृष्ण ने सभी मतुरार वासियों को द्वारिका भिजवा दिया और लोटकर अकेले ही कालेवन स से भीर गए जैसे ही कालेवन उन पर लपका कृष्ण महाबलवान मुचुकूद की गुफा में घुस गए वो महाबली उस समय सो रहा था कृष्ण का पीछा करते हुए कालेवन भी उसी गुफा में पहुँच गया और जैसे ही उसने सोए मुचुकूद पर कृष्ण जानक मुचुकूद ने देवताओं को विजय श्री दिलाई लेकिन इस विजय में वे बहुत अधिक ठक गए थे। अतह उन्होंने देवताओं से लंबे समय तक सोने का वर्दान प्राप्त कर लिया था। फिर क्या था? मुचुकूद ने सरवेश्वर हरी को कृष्ण रूप में समक्ष पाकर उनकी बहुविधी स्तूती की और चरणों में गिरकर वंदना करने लगा। उसकी भक्ती से प्रसन भगवान ने मुचुकूद को दिव्य लोक में जाकर दैविय भोगों को भोगते अंत में उच्शकुल में जन्म लेकर मोक्ष प्राप्त करने का वर्दन दे दिया। गुफा से निकलकर मुचुकूद तो गंधमादन परवत पर तप करने के लिए चला गया। श्री कृष्ण मतुरा में घेरा डाले पड़ी कालेवन की सेना को अपने वश में करके द्वा वारिका ले आय और महाराज उग्रसेन के अधीन कर दिया। वरुन ने एक बार प्रित्वी को धारन करने वाले शैश्टना के अवतार रूप बलराम जी को गोप ग्वालों के साथ विचरन करते हुए वन में देख लिया तो उनके उपभोग के लिए वरुन ने कदम के पह अचते गाते बजाते प्रसन मन से मदिरा का सेवन किया। धूप से अत्यंत व्याकुल बलराम जी ने एक बार शीतलता पान के उद्देश्य से यमुना जी को स्नान के लिए आमंतरित किया। यमुना ने यह जान कर कि यह तो एक उनमत का प्रलाप है। उनके आहवान की सामना करने लगी। इस पर बलराम जी ने उन्हें एक निर्धारित मार्ग पर बहने का प्रतिबंध लगाकर उनपर कृपा करते हुए उन्हें छोड़ दिया। यमुना मिस्नान करके बलराम जब बाहर आय तो सामने लक्षमी को पाया। लक्षमी ने उन्हें एक सुनदर क एक कुंडल तथा वरुन द्वारा भेजी गई कभी न मुर्जाय जाने वाले फूलों की एक माला भेट की और साथ में दो नीलवर्नी वस्त्र भी दिये बलराम इनको धारन कर अत्यन प्रसन हुए ये सभी चीजे उनकी शोभा बढ़ाने वाली थी वहां से ब्रजभूमी में लोट कर दो मास बलराम यहां रहे अपनी अनेक लीलाएं की ब्रजवासियों को प्रसन किया तत पश्चाद द्वारिका लोट गए द्वारिका में उन्होंने रैवत मुनी की पुत्री रेवती से विवाह किया रेवती से उनके यहां निशट तथा उलूक नाम के दो पुत भीश्मक के पुत्र रुकमी का यादवों से भयंकर द्वेश था इसी कारण कृष्ण द्वारा विवाह का प्रस्तावाने पर भीश्मक उसे स्वीकार नहीं कर सके और इसके विप्रीट शिशुपाल से विवाह करना निश्चे कर दिया इस विवाह में जरा संथ तथा अन विदूरत शिशुपाल जरा संथ तथा शाल्व आधी राजाओं ने क्रोध में कृष्ण का वद करने का पूरा प्रयास किया किन्तु महाबली बलराम और उनके साथ ही यादवों की चोली के सामने पर रास्त हो गए यह त्रिश्य देखकर भीश्मक पुत्र रुकमी ने घर न लोटने की प्रतिग्या करके कृष्ण का पीछा भी किया लेकिन कृष्ण की माया के आगे उसका बस नहीं चला। कृष्ण की लीला से उसकी सारी सेना नश्ट हो गई और कृष्ण ने रुकमी को धर्ती पर गिरा दिया। वैदे कृती से कृष्ण ने रुकमिनी से विवाह किया और प्रद्यूम नाम के एक अत्यंत शक्तिशाली सुन्दर पुत्र को प्राप्त किया। दैवयोग से प्रद्यूम नाभी छह मास का ही था कि शंबरासुर नाम का राक्षस उसे अपना प्रान घाती जानकर प्रसूति का ग्रह से ही उठा कर ले गया और समुद्र में फेक दिया जहां भयानक मगरों का देरा था। एक भयानक मगर ने प्रद्यूम को ग्रसित कर लिया। यह बालक दैर्वी कृपा का धनी था। अतव मगर द्वारा पचाली जाने पर भी जीवित रहा। कुछ समय बाद कुछ मच्छुआरों ने जाल डाल कर मगर पकर लिये। उनमें से इस विक्राल मगर को की घर की सारी रसोई का कार्य अपने सामने करवाती थी। अतव मगर का पेट भी अपने सामने ही चिरवाया। उस मगर के उदर से वो ज्योतिमान तेजस्वी बालक निकला तो इसी ने नारद मुनी से उसके बारे में सब कुछ स्पष्ट बता दिया कि यह कृष्ण पुत् मायावती के चमतकार से जीवित रहा और अब यह तुम्हारे समक्ष है। नारद ने मायावती से यह नुरोद किया कि मायावती इसे स्वयम पाले। मायावती ने नारद की आग्या को आशीरवाद मान कर बड़े चाव एवं प्रेम से बालक का पालन प्रारंब कर दिया। यहां तक वो बालक बड़ा होकर पूर्व युवा एवं बड़ा ही रुपवान हो गया। मायावती स्वयम उस पर मुगध हो गई। इस प्रेम के वशी भूत ही उसने प्रद्यूम्न को सभी राक्षसी विद्याएं भी सिखा दी। युवन के उद्दाम प्रवाह में जब मायावती ने प्रद्यूम्न से प्रणय याचना की तो प्रद्यूम्न को यह सब विधान के विप्रीत लगा। तभी मायावती ने उस पालत बालक के जन्म का सारा रहे से ग्यापित कर दिया। उसकी वास्तविक मारुकमिनी तो आज तक अश्रुपूरित नेत्रों से उसकी कुशलता की कामना कर रही है। यह सुनते ही क्रोधि प्रद्यूम्न ने शश्वरासूर से युद्ध किया और उसकी विशाल सेना को नश्ट कर दिया। ट्राक्षसी सातों मायाओं को प्रभावीन करते हुए। शश्वरासूर की आठवी माया का प्रयोग करते हुए उसका वद्ध कर दिया। यह विमान द्वारा मायावती के साथ द्वारे का आ गया। कृष्ण रूप प्रद्यूम्न को अंतहपोर की रानियों ने जब देखा तो उन्हें कृष्ण का भ्रम हो गया लेकिन रुक्मिनी के मन में उसके प्रती ममत्व जाग उठा। वो कहने लगी कि बेटा मेरे मन में तो तुम्हारे प्रती वात्सल्य भाव जाग रहा है। रुक्मिनी और प्रद्यूम्न की अभी बातचीत प्रारंभी हुई थी कि तभी अर्दपूर में श्री कृष्ण नारत के साथ पधारे। नारत जी ने यह रहे से उद्गाटत किया कि यह प्रद्यूम्न रुक्मनी का वही बेटा है जिसे शश्वरासूर प्रसूती कक्ष से ले गया था। नारत जी ने यह भी बताया कि प्रद्यूम्द के साथ में आई हुई यह स्त्री मायावती वास्तव में शंबरासुर की पत्नी नहीं है बलकि प्रद्यूम्द की ही पत्नी है पूर्वजन में कामदेव के भस्म हो जाने पर पती के पुनरजन की प्रतीक्षा करती हुई इस द प्रद्यूम्न कामदेव का ही तप और मायावती रती का ही रूप है। ये दोनों आपके पुत्र और पुत्रवधु हैं। अब आप इन्हें स्वीकार करके सुखलाप करें। नारत के ये वचन सुनकर कृष्ण और रुक्मिनी की प्रसन्नता की कोई सीमा न रही। द्वारि चारू आदी नौ पुत्र जन्न में। क्रिश्ण की 16,000 रानियों में रुक्मिनी के अतिरेक्ट सत्यभामा, भद्रा, सत्या, रोहिनी, कालिंदी, लक्ष्मना और मित्रविंदा प्रमुक्थी। प्रद्यूम्न ने रुक्मी की कन्या से विवाह करके अनिरुध नाम के वी जना बना डाली और बलराम द्वारा लगाए गए सभी दावा को जीत कर भरी सभा में रुक्मी का उभास करने लगे। बलराम की इस हार से प्रसन होकर कलिंगराज भी उभास करते हुए अनाप शनाप बखने लगा। इस पर क्रुध होकर बलराम जी ने एक करोर मुद्रा क दाव लगा डाला और उसे जीत लिया। सभा में उपस्थित सभी राजाओं और प्रत्यक्षदर्शियों के स्वीकार के बाद भी रुक्मी ने इस दाव में अपनी हार नहीं मानी तो बलराम जी ने अडियल रुक्मी का वद कर डाला और दुष्ट उपासी कलिंगराज के दात तोर दिये। और इनके सभी समर्थकों को भी मौत के घात उतार दिया। दुष्टों को उनके कर्म का फल देते हुए अपने यादव बंधुओं को साथ लेकर बलराम जी द्वारिका लोट आये। दियोग देकर उपकृत किया किंतु प्राग जोतिशपोर के राजा नरकासुर के उतपात से जो जन तथा धन हानी हो रही है। उससे समस्त पृत्वी आतंग के तथा दुखी है। इस दुष्ट राक्षस ने अनेक देवताओं, सिध्ध महात्मा और इशी मुनियों, तप प्रभू, वो दुष्ट तो स्वयम मेरी मा अदिती के अमरित रस्रावी कुंडलों और मेरे एरावत हाथी को भी हस्तकत करना चाहता है। उसकी दानवी प्रवृतियां दिन पर दिन बढ़ रही हैं। पृत्वी के सभी नर नारी उससे त्रस्त और पीडित हैं। आप कृ पूरी यात्रा में भी कृष्ण को अनेक दुष्ट शक्तियों का नाश करना पड़ा। वास्तव में जयोतिशपूर के चारों और सौ योजन तक फैला हुआ भू भाग मुर नाम के दैत्य द्वारा बड़े प्रयत्नों से बनाए गए नुकीले तारों से घिरा होने के कार जयोतिशपूर में प्रवेश करते ही कृष्ण के सामने नर्कासूर अपनी सेना के साथ तैयार था। कृष्ण ने अपने सुदर्शन चक्र से उसके शरीर के दो टुकड़े करके धर्ती पर फेक। स्तुति की फिर कहा है प्रभो। आपने तो अपने ही पुत्र का वद्ध कर डाला। आपको स्मरण नहीं रहा कि वराह रूप में आपने मेरा उध्धार किया था। जब मेरे साथ आप ही के समागम से यह नर्स्तुसर पैदा हुआ था। यद्यपी यह दुष्ट और दुराचारी था तब भी मेरा और आपका पुत्र ही था। अब मेरी आपसे यह विनती है कि इसकी संतान की रक्षा का दायत्व आप स्वीकार करें। कृष्ण ने धर्ती की प्रार्थना स्वीकार की और उसके पिता की राजगद्धी उसे देते हुए और नर्कासु द्वारा दूसरों की चीनी और चुराई गई वस्तुओं को अपने अधिकार में लेते हुए सत्यभामा के साथ द्वारिका के लिए रवाना हुए। कृष्ण ने स्वर्ग के देवताओं को नर्कासुर के वद्व का सुखत समाचार भी दिया। अधिती को उसके कुंडल और वरुन को उसका छत्र वापस लोटा दिये। इस सारे कारिक्रम के पश्चात इंद्र और उसकी इंद्रानी ने कृष्ण को सत्यभामा सहित स्वर्ग में आमंत्रित करते हुए उनका बहुविधी स्वागत सत्कार किया। शची ने श्रधा पूर्व का आराधन पूजन तो किया किन्तु भूलवश सत्यभामा को एक सामानिस्त्री समझ बैठी और देवरिक्ष कल्प के पुश्पुने नहीं दिये। सत्यभामा के लिए यह बात चुभने वाली थी। इंद्र के नंदनवन में कृष्ण के साथ भ्रमन करते हुए उसने अनेक मनोरम, मोहक और मन को आनन्द देने वाले सुर्भिध पुश्पों से लदे व्रिक्षों के साथ पारजात व्रिक्ष भी देखा। पारजात व्रिक्ष के रूप सौंदर्य एवं गंध पर मुगद सत्यभामा ने कृष्ण से उसे द्वारिका ले चलने के लिए अनुरोध किया। पत्नी प्रिया की इच्छा देखते हुए कृष्ण ने ऐसा ही उपक्रम किया। वन के रिक्षकों ने पारजात व्रिक्ष को इंदरानी के अधिकार की वस्तु कहते हुए कृष्ण को रोकने का असफ़ल प्रयास किया और सचेत करते हुए कहा कि नियम विरुद्ध इस व्रिक्ष को ले जाने से देवता कुपित हो जाएंगे और इतनी छोबात के लिए देवताओं से वैर बढ़ाना आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। ट्रिक्षकों से तर्क करती हुई क्रोधित सत्यभामा ने कहा कि चंद्रमा, लक्ष्मी, अम्रित और मदिरा के समान ही समुद्र मंथन से प्राप्तियह पादप भी किसी की व्यक्तिगत संपत्ती नहीं। वही इस अंधिकार चेष्टा का समाचार मौलियों द्वारा मिला। उसने देवसे न सहेत इंद्र को चल्दबल से किसी भी प्रकार से कृष्ण को परास्त कर पारजात व्रिक्ष को वापस लोटा लाने के लिए भेज दिया। कृष्ण तो स्वयम शक्ति रूप थे। विश्णू के अंच थे। अता उन्हें वरुन के पाश, यम के दंड, कुबेर के पोत, अगनी के ताप और शिव के त्रिशूल को प्रभावहीं करने में कोई देर नहीं लगी। इंद्र भी हताश हो गए। वो वज्र को हाथ में लेकर लड़ने लगे। कृष्ण ने वज्र को अपने कबजे में ले लिया और कृष्ण के वाहन गरूर ने एरावत को घाल कर दिया। इस संकट से इंद्र घबरा कर भाग खड़ा हुआ। तभी सत्यभामा ने इंद्र और शची के अभिमान को तूटता देख इंद्र का मान मर्दन करते हुए कहा तुम्हारी इसी शक्ति के बल पर शची को घमन था। लो ले जाओ यह पारजात व्रिक्ष। मैंने इसे जीत करते हुए अनुरोध किया कि वे इस व्रिक्ष को द्वारिका पुरी ले जाए। कृष्ण इंद्र के अनुरोध को स्वीकार करते हुए और उन्हें कृतार्थ करते हुए पारिजात व्रिक्ष सहित द्वारिका लोटाए। द्वारिका में यह पारिजात पुष्प संपत्ति और वैभव की वर्षा होने लगी। रुकमिनी के अतिरिक्त क्रिष्ण की अन्य पत्नियों से संतानों का वर्णन करते हुए पर आश्चर जी ने कहा कि सत्यभामा ने भानू, भौमेरिक को, रोहिनी ने दीप्तिमान और तामरपक्षादी को, मित्रविंदा ने प्रमुक पुत्र था, उसी प्रद्यूम्न के पुत्र अनिरुध से वज्र का जन्म हुआ, अनिरुध युध में रोका जा सकने वाला अजेयर और महाबलशाली था, उसका विवाह बली की पौत्री और बानासुर की पुत्री उशा से हुआ था, इस विवाह में कृष्ण और शंकर का भायनकर युद्ध हुआ, बानासुर शंकर पक्ष की ओर से लड़ा, शिव और कृष्ण के युद्ध को विस्तार से बताते हुए मुनी पराशने बताया, एक बार दैत्यराज बानासुर की पुत्री ने शंकर तथा पार्वती को रतिक्रिया करते हुए देख कर स्वयम भी उसी प्रकार के सुख प्राप्ती की कामना की। पार्वती जी ने उसके मन की इच्छ जानकर उसके मनोनुकूल वातावरन शीघ्र ही बन जाएगा कह कर आश्वस्त किया। पार्वती ने यह भी बताया कि वैशाक मास की शुकल पक्ष की द्वादशी की रातरी को तेरे साथ बलात समागम करने वाला ही तेरा पती होगा. पार्वती के कथनानुसार ही उस रातरी में स्वप्न की दशा में ही उशा से एक पुरुश सम्भूग कर गया. उशा ने जागने पर जब उसे पुरुष को अपने समीप न पाया तो वो बौरा उसकी स्मृती में हेनात आप कहां चले गए कहती हुई विलाप करने लगी और अपने प्रिय को पाने के लिए जल बिन मीन की भांती छटपटाने लगी इस घटना के बारे में उशा की सभी सखिया अन्भिग्यत ही अतहवे उसकी कोई भी सहायता न कर सकी किन्तु वानासुर के प्रिय मंत्री क्रिम्भानू की पुत्री चित्रलेखा उसकी पीडा से गंभीर रूप से जुड़ गई उसने उशा को रहस्य को गुप्त रखने का वचन देते हुए उससे सारी कथा जान ली उसने सप्ताह भर में ही उशा के प्रेमी को उसकी सेवा में प्रस्तुत करने का वचन देकर उशा को पूरी तरह आश्वस्त कर दिया अपने और अन्य ग्रह आधी के काम में व्यस्त हो गई ठीक समय आने पर उशा के सम्मुख एक प्रमुख व्यक्ति देव गंधर वसुर दैत्या आधी के चित्र प्रस्तुत किये और उशा से अपने प्रेमी को पहचानने के लिए कहा तो उशा ने कृष्ण के पौत्र प्रद्युम्न के पुत्र अनिरुद के चित्र को देखते ही पहचान लिया। चित्रलेखा ने बताया कि ये कृष्ण का पौत्र है। साथ तालों में बंद द्वारिका में वास करता है। फिर भी मैं तुम्हें आश्वासन देती हूँ तुम्हारा मिलन शीग रही कराऊंगी। बानासुर से हैस्र भुजावाला देत्य था। वो बहुत बलशाली था। उसके सम्मुख कोई ही नहीं पाता था। कोई उसका प्रतिद्वंदवी था ही नहीं। उससे अपनी समस्थ भुजाए निश्प्रयोजन लगने लगी तो उसने शिव जी से ग्यात किया क्या कभी उ वजा को तूटा हुआ पाया तो वो युद्ध की कामना से प्रफुलित हो उठा एक और बानासुर युद्ध की संभावना से प्रफुलित था और दूसरी और अपने योग बल से चित्रलेखा द्वारिका से अनिरुद का हरन करके उशा के कक्ष में ले आई अपने महल में उ अतकाल अनिरुद का वद कर डालने का आदेश दे दिया किन्तु महा प्राक्रमी अनिरुद ने अपने सुरक्षित अस्त्र से सभी सेवकों और अनुचरों को यमपूरी पहुँचा दिया सेवकों के इस तरह हताश होकर मारे जाने का समाचार सुनकर क्रोध में फुफकारता हुआ देत्यराजबाना सुर्स्वयम रत पर चड़कर अनिरुद से युद्ध के लिए ततपर होकर आ गया किन्तु वो किसी प्रकार से उस पर विजय न पा सका तो छल से उसने भी बताया कि कुम्भानू की पुत्री चित्रलेखा उसे योगमाया के बल से ले गई क्यूंकि बानासुर की पुत्री उशा उसके प्रेम में अनुरक्त थी। ये अवरितान्थ सुनकर क्रिश्ण अपनी यादव सेना को लेकर प्रद्युम्न तथा बलराम के साथ ज्वर ज्वर से कृष्ण पर आक्रमन किया किन्तू विश्णू ज्वर की काट से उसका कुछ भी प्रभाव न हो सका। अब कृष्ण की समस्त यादव सेना बानासुर की सैन्य शक्ति को रौंदने लगी। अपनी शक्ति शाली सेना का इस प्रकार सर्वनाश देखकर घबराया बानासुर रक्षा के लिए शिवजी की शरण में पहुचा तो शिवज ने बानासुर के पक्ष में कार्टिके के साथ सहयोग करना स्वीकार कर लिया। अब क्रिष्ण और शंकर में भीशन यूद्ध छेड़ गया। चारो तरफ प्रलय का द्रिश्य उपस्थित हो गया। क्रिष्ण ने अपना अमोग जुमकास्त्र छोड़ा जिससे अलसाई मुद्रा बनाए शंकरतो यूद्ध से विरत रत के प्रिष्ट भाग में जा बैठे। गरूर ने उनके वहन को भी नश्ट कर दिया। प्रद्यूम्न के अस्त्रों से पीड़ित कार्टिके भी पलायन क कर गए। इस प्रकार अपनी मूल शक्ती को प्रभावीन देखकर बानासुर स्वयम रत पर चरकर युद्ध में सन्नध्ध होकर लड़ने लगा। अब बलराम जी ने भी अपने कर्तब दिखाए और बानों की ऐसी तीवर एवं प्रबल वर्षा की की बानासुर की अधिका करने लगे। काफी समय पश्चात कृष्ण ने दैत्य पर विजय पाने हितू अपने सुदर्शन को घुमा दिया। तभी नगनावस्था में दैत्यों की कुल देवी कोटरी कृष्ण के सम्मुक प्रकट हो गई। मर्यादा का ध्यान करते हुए कृष्ण ने आखे बंद क करके सुदर्शन छोड़ दिया। बानासुर के सभी प्रहारों को बेकार सिध्ध करते हुए सुदर्शन ने बानासुर की सभी भुजाएं काट डाली। केवल दो भुजाएं शेश रह गई। इन्हें भी काट डालने के लिए कृष्ण ने पुनह सुदर्शन छोड़ने क का उपक्रम किया तभी मध्य में शिव ने आकर दैत्य का पक्ष लेकर क्षमा याचना की और कहा महाप्रभू मैंने इसे अजेया होने का वर्दान दे रखा है कृप्या मेरे वर्दान को तो आप जूठा न करें कृष्ण ने हमारा वचन आपका वचन समान धर्म है अता जब हम में कोई भेद नहीं तो फिर इसको छोड़ दिया जाता है ऐसा कहते हुए बानासुर के मृत्युकाल को टाल दिया और अनिरुदूशा को साथ लेकर दलबल सहेत कुशलता से द्वारिका नगरी को लोट आए पॉंद्रवंश में एक वासुदेव नाम का राजा हुआ है वो अपने मिथ्या अहनकार और अग्यान में स्वयम को श्री विष्णु के रूप में अफ्तरित वासुदेव समझ कर व्यवहार करने लगा उसने कृष्ण की ही भाती अव्यव और वेश्भूशा बना ली और स्वयम की पूजा स्तुति कराने लगा जब उसे यह ग्यात हुआ कि द्वारिका में भी एक अन्य व्यक्ति वासुदेव के नाम से जाना जाता है तो उसने अपने दूद के द्वारा यह समाचार प्रेशित करवाया ये सभी मिथ्या चिक्रादी संकेतों को त्याग कर मेरे जीवन संकट में आ जाएगा। कृष्ण ने इस सुभास जनक समाचार को सुना तो उनके मन में अपने समरूप को देखने की जिग्यासा पैदा हुई। कृष्ण ने दूद से कहलवा दिया कि मैं आपके राजा का मनतव्य जान गया हूं कल मैं अपने संकेत और वेशबू कृष्ण अवश्य लेकर आऊंगा तब सत्य का स्वयम निर्नय हो जाएगा। गरूर पर चड़कर कृष्ण पॉंट्रक की राजधानी में पहांच गये। वक्ष पर श्रीवत्स का संकेत और अनेक रतनादी धारन कर रखे है तो कृष्ण उसके इस रूप को देख कर हसने लगे। यूद की स्थिती आ गई तो कृष्ण को पॉंट्रक का दंब चूरन करने में एक शनांश भी नहीं लगा। उसकी सारी सेना नश्ट भरष्ट हो गई। कृष्ण ने उस दुष्ट मित्याचारी से कहा तुमने अपने दूत द्वारा ये सभी चिन्ह मांगे थे। तो मैं इन्हें यहीं छोड़ रहा हूँ। कृष्ण ने उन चेहनों को जैसे उतारा वैसे ही उन्होंने पॉंड्रक को चीर डाला। काशी नरेश पॉंड्रक की यह दशा देखकर स्वयम युद्ध के लिए आगे बढ़ा तो प्रभू ने शांग धनू से छोड़े एक ही क्षण में उसको भी निस्ते जेवं सुना तो उसने पुरोहित से परामर्ष करके भगवान भूले शंकर का स्मरन किया और उन्हें प्रसंद कर उनसे पित्री घाती के लिए कृत्या उत्पन करने का वर्दान मांगा। पुत्र को समस्थ सेना को पूरी काशी नगरी को जला दिया। कृत्या भी जलकर भस्म हो गई। और चक्रपुनह क्रिष्ण के पास लौट आया। क्रिष्ण जी के साथ साथ शैशनाग के अवतार बलराम जी के पराक्रम की भी चर्चा करते हुए श्रीपराश जी बोले ज प्रकार पाश में बांधे जाने का समाचार मिला तोक शुब्द बलराम स्वयम कौर्वों के बीच में चले गए हस्टिनाप्पूर की सीमा के समीप स्थित बगीचे में बलराम के विश्राम का समाचार सुनकर सभी प्रमुख लोगों के साथ स्वयम दुरियोधन उनके आत इसने है अनिता हमें आपकी शक्ति से कोई भय नहीं है साम्मिय का छोड़ा जाना संभव नहीं कौर्वों के इस प्रकार रूखे व्यवहार और अपने प्रस्ताव की उपेक्षा को बलराम सहन नहीं कर सके और सभी कौर्वों के दर्प को चूरण करने के उद्देश से अपन से क्षमा याचना करने लगे कौर्वों को आखरकार पराजस्वीकार करते हुए साम्म को उसकी प्रयसी के साथ ससम्मान विदा करना पड़ा इस प्रकार बलराम अकेले ही कौर्वों के दर्प को तोड़ कर साम्य सहित वापस लोटाए कृष्ण ने नरकासुर का वध देव करना तथा सभी मानविय मर्यादाओं का उलंगन प्रारंब कर दिया यह द्विविद इतना अधिक दुष्टता पून कार्य करने लगा कि निरप्राद ग्रामीनों के गाउं के गाउं जला देता था और शेश पर परवत शिलाएं गिरा देता उसने तो धर्ति पर से मर्या पात्र फोर डाले स्त्रियों पर फब्दियां कसने लगा तथा बल्राम जी का उपहास करने लगा प्रारंब में बल्राम जी ने उसे सामान्य रूप से डराने धमकाने से सही मार पर लाने का प्रयास किया किन्तु प्रतियोतर में दुष्ट ने एक पत्थर की शिलाही बल् बल्राम ने भूतल से उसका प्रतिकार कर दिया। फिर भी, द्विविद को शान्ती नहीं मिली तो उसने उनकी छाती में एक घूसा मारा तो बल्राम ने द्विविद के सिर पर घूसा मारकर उसे अचेत कर धर्ती पर गिर दिया। द्विविद के मरने पर देवों को बड़ी प्रसन्नता हुई और इसके लिए सभी देवगन बलराम का उपकार मानते हुए उन पर पुष्पवर्शा करने लगे। इस प्रकार सभी दुष्टों, दानवों, दैत्यों का सनहार करके कृष्णन तथा बलराम ने विश्णू तथा शेशावतार के रूप में महाभारत की 18 अक्षोहिनी सेना का भी सफाया कर दिया। और पृत्वी के भार को हलका करके, धर्म तथा मर्यादा की फिर से स्थापना करके मानव देहत्याग कर पुनह अपने विश्णू धाम चले गए। द्वारिका छोड़ने से पूर्वी प्रभू ने विप्रशाप के कारण अपने कुल का भी नाश पूर्ण करा दिया। आगे यादव कुल को लगे विप्रशाप से उनके विनाश और कृष्ण के देहत्याग के संस्मरन को सुनाते हुए पर आशर जी ने बताया एक समय की बात है कि कुछ अधिक अभिमानी तथा दिक भ्रमित युवा यादवों ने आश्रम में वास कर रहे मुनी विश्वाम कान और नारद से परिहास करते हुए उनके व्यक्तित्व के प्रतिकूल व्यवहार किया युवको ने सांध को स्त्री वेश में मुनियों के समक्ष लाकर पूछा कि कृप्या बताएं यह स्त्री पूत्र जमेगी या पूत्री मुनियों ने उनकी धूर्टता को जानते जन देगी जिससे तुम्हारे सारे कोल का ही नाश हो जाएगा कुछ समय बाद साम्य के पेट से एक मुसल किला उग्रसेन को इस संदर्ब में सारी जानकरी दी गई उग्रसेन जी ने उस लौह मुसल का चूरण करवा कर समुदर में फिंक्वा दिया इससे समुदर में टीकी नोक वाले अनेक सरकंडे उपजाए। मूसल की बची नोक भी सागर में ही फेक दी गई जिसे एक मचली ने उदरस्त कर लिया। यह नोक मच्छूओं द्वारा मचली चीरे जाने पर जरा व्याद के हाथों लग गई। व्याद ने उसे अपने बान में लगाकर उससे एक अस पुरे दायत्व का निर्वाह हो गया है और अवतार धारन के आपको सौ वर्ष हो चुके हैं। सभी अभीष्ट पूरे हो चुके हैं। अतह आप पुना स्वर्ग लोटकर उन्हें कृतार्थ करें। स्वर्ग आपके बिना सूना सा लगता है। यह सुनकर कृष्ण ने कहा बिना यादव कुल के नाश के पृत्वी का भार हलका नहीं हो पाएगा। अतह साथ दिन में मैं उनके विनाश हो चुकने पर समुद्र से मांगी द्वारिका पुना समुद्र को सौप कर स्वयम ही यह दे छोड़कर आ रहा हूं। इस प्रकार कृष्ण के आगमन की से आश्वस्त वायु स्वर्ग लोड़ गए। द्वारिका में नित्य ही मच रहे उतपीरन और उतपात को देख कर शांतमना कृष्ण ने उन सभी से द्वारिका छोड़कर प्रभास क्षेत्र में चलने के लिए कहा और अपने प्रियस सखा उध्धव के असमय समक्षा जा हां, मेरा भुवन तलमग नहीं होगा। भक्तों के हित उसमें सदैव वास रहेगा। श्री कृष्ण जी से इस प्रकार आदेश पाकर उध्धव जी तो बद्रीनात चले गए। यादव गण यहां आकर अत्यांत उच्रिंखल हो गए। मदेरा का अत्यधिक सेवन करके पर उनको समुद्र में फेके जाने पर उत्पन, लोहे के नुकीले सरकंडों को तोड़ तोड़ कर एक दूसरे पर फेक कर मारने लगे। यह लोहतीर के समान प्रहारक सरकंडे यादवों को वेदना पहुंचाने लगे। कृष्ण ने उन्हें उनका करतव्य बोध कराते हुए युद्ध शांत करने का भरसक प्रयास किया किन्तु उनका नाश निकर था अतह विवेक्शुन्य यादव आपस में ही मिथ्या अहंकार के वशीभूत मरते रहे। लेकिन कृष्ण की राय अत्वा पराम शत्वा आदेश का उन्होंने लेश मात्र भी प्रभाव अनुभव नहीं किया। कृष्ण ने इस प्रकार अपनी अवमाना देख कर बहुत सरकंडों को अपनी मुठी से उखार कर यादव पर फेक। थोड़ी ही देर में बलराम तथा कृष्ण तथा उनके सारती दारुक को छोड़े सभी यादव नामशेश हो गये। कृष्ण का जैन रत भी समुद्र में समाधिस्थ हो गया। कृष्ण के सभी अस्त्र शस्त्र, शंक, गदा, चक्र, तूनीर, धनुश और खग भी उनके संकेत से विश्नु धाम पहँच गये। इसी समय कृष्ण ने देखा एक व्रिक्ष के नीचे बलराम समाधिस्थ हो गये हैं तथा उनके म वसुदेव से समस्त यादवों के विनाश का समाचार दे दे। साथ ही यह भी कह दे कि बलराम ने परम गति प्राप्त कर ली है। कृष्ण ने दारुक से सपष्ट बता दिया कि उनके द्वारिका गमन के पश्चात कृष्ण स्वयम भी मानव देख का परित्याग कर क्योंकि यह द्वारिका भी समुद्र में लीन हो जाएगी। दारुक ने यथा देश अपना दायत्व पूर्ण करते हुए उग्रसेन तथा वसुदेव को पूरा वृतान तथा संदेश कह सुनाया। अर्जुन के द्वारिका आने पर सभी ने तकाल द्वारिका से प्रस् यह बान वही था जो मूसल की अवशिष्ट नोक से बनाया गया था क्रिश्न के पास पहुंचने पर जब व्याद को ग्यात हुआ कि उसने शिकार के भ्रम में एक साधनारत योगी पर बान चला दिया तो वो पश्चाताप में क्षमायाचना करने लगा। क्रिश्न ने उसक पर जब भामद्वारा इंद्रानी से बलपूर्वक लाया गया पारजात व्रिक्ष भी स्वर्ग सिधार गया। क्रिश्न के स्वर्ग गमन के पश्चात अर्जुन ने सभी यादवों के शवों को एकत्रित करके उनका अंतिम संसकार किया। उन्होंने भी सशरी रगनी में समाधी लेली। शेश बचे द्वारिका वासियों को साथ में लेकर अर्जुन ने उत्तर पश्चिम दिशा में पंचंद में लाकर बसा दिया। अर्जुन स्वयम सामर्थ्यहीन सा अनुभव करने लगे। उनके कमान से कोई भी तीर सही नहीं चूट सका। उन्हें लगने लगा। वो पौरुशहीन और अशक्त हो गए हैं। उन्हें सारी धनुर्विद्या विस्मृत हो गई। नवे लक्ष साथ सके न शत्रुओं का दमन ही कर सके। अर्जुन को लगने लगा कि उसके सारे कौशल के आधार स्रोथ शायद कृष्ण ही थे। उनके अपने धाम वापस लोटते ही मानों अर्जुन का कौशल भी गत हो गया। अब कृष्ण के अभाव में भीश्म, द्रोन तथा कर्ण आधी को युद्ध में परास्त करने वा यदुवंशी वज्र को राज्य का अधिकार सौपते हुए अभिशेक कर दिया। इसके पश्चात व्यथित अर्जुन व्यास जी के पास गया। व्यास जी ने उसकी उदासीन्ता और निराशा को देखते हुए उससे उसका हाल पूछा तो अपनी व्यथा कथा सुनाते अर्जुन ने बताया प्रभू। मेरा सारा शौर्य, बल, ओज, प्रतिभाकान्ती, श्री, वीर्य तथा पर आक्रम सभी कुछ गत हो गया लगता है। मुझे लगता है कृष्ण के जाते ही मैं अशक्त हो गया हूँ। मेरे गांडीव, मेरे दिव्यास्त्रों, बानों का सा क्रिष्ण ही थे, वरना साधारन से लुटेरे मेरे पुरुशार्थ को चुनौती दे सकने का साहस कर सकते थे। महा भारत का यशस्वी विजेता आभीर दस्यू की लाठियों का भी सामना नहीं कर सका, यह सब क्रिष्ण की अनुपस्थिती का परिनाम ही तो है। अर्जुन यह ध्यान रहे, क्रिष्ण का अवतरन अपने प्रयोजन के पूर्ण हो जाने पर गमन का सूचक था। अता उन्हें मानव देह त्याग करके जाना ही था। अता तुम्हें उनके गमन को लेकर चिंतित नहीं होना चाहिए था। तुम्हें एक, रहस्य की बात कहता हूं कि य पर विजय पाने के लिए सुमेरु परवत पर एक विशाल यग्य का आयोजन किया। यग्य में भाग लेने आये अनेक देव अपसराओं ने जल मिस्थित ब्रहम स्तुती में लीन अश्टावक्र की पहले तो अभिनंदन स्तुती की जिससे प्रसन अश्टावक्र जी ने उ अपनी वक्रता पर मुस्कान को अश्टावक्र सहन न कर सके। अश्टावक्र ने देव अपसराओं को शाप दे दिया मेरे द्वारा प्रदत्व वर्दान से तुम्हें पुरुशोत्तम वर रूप में तो प्राप्थ होंगे किन्तु साधारन ग्रामीन दस्यू तुम्हार हरन कर लेंगे इस प्रकार तुम्हारी यह उपहास वृत्ती मेरे वर्दान को शाप में परिवर्तित कर तुम्हें सुफल से वंचित कर देगी जब अपसराय अनुने विने करती हुई उनसे अपनी भूल सुधार करते हुए एक शमायाचना करने लगी तो अश्टावक्र जी ने यह कहकर शाप के प्रभाव का शमन किया कि हरन के पश्चात वेशी घ्रही दस्यों के बंधन से मुक्त होती हुई स्वर्ध धाम को प्राप्थ होंगी अता है अर्जुन तुम अपनी अशक्ता पर चिंता न करो यह तो शाप का फल था तुम्हारी सामर्थ्य शक्ती का ह अहरास भी तुम्हारे अंतिम समय का संकेत कर रहा है ज्यानी पुरुष को जन्म मरण, हानी लाब, यश अप्यश को अवश्य ही होने वाली घटनाय मानते हुए चिंता शोक नहीं करना चाहिए इस प्रकार महामुनी व्यास ने अर्जुन को सांत्वना देते हुए उन्हें परामश दिया कि वे परीक्षित को राज भार सौप कर भाई बंधूं सहित वन को सिधार जाए अर्जुन ने लोटकर युधिष्ठिर से मुनी का संदेश कह सुनाया इसके पश्चात सभी पांदव परीक्षित को राज सौप कर तपस्या के लिए चले गए शष्ठ अध् राहमन, मनुष्यों का एक मास पित्रों का एक दिन एक रात होता है, पित्रों का एक वर्ष देवताओं के एक दिन रात के समान होता है, देवताओं के दो सहस्व चतोर्योग ब्रहमाजी का एक दिन रात होता है, सत्युग, त्रेता, द्वापर और कलियोग ये चार युग इन सभका संपून समय कुल 12,000 वर्ष होते हैं. learners wonder पहले युग में ब्रह्माजी स्रिष्टी की रचना करते हैं, इसलिए इसे कृति युग कहते हैं तथा अंतिम कली युग में स्रिष्टी का सनहार करते हैं। प्रतियास्था रहती है, न जब तप में रुची रहती है, न यग्यादी में प्रवरिती रहती है। यहां तक की वरत अनुष्ठान आदी भी अपनी रुची के अनुकूल करने लगते हैं। लोगों में लोब लालच बढ़ जाता है, थोड़ा सा भी धन पा लेने से अभिम जागरत हो जाता है। स्वार्ण, मनी या रतन आदी की अपेक्षा अपने केश को हिस्त्रिया सौंदर्य साधन मान बैठती हैं। अपने गुणवान किन्तु धन हीन पती को छोड़कर पर पुरुष से प्रेम करने में अपना स्वभाग्य समझती हैं। प्रेम के स्थान प उप्योग मनुष्य कलियुग में मकान बनवाने में तथा विशय वासना की पूर्ती में करता है। इसके विप्रीत अतिथी सतकार यग्यादी, पूजा, वरतनियम, दान आदी का व्यवहार क्षीनतर होता जाता है। स्ट्रिया स्वेच्षा चारिनी हो जाती हैं। मनुष पूर्शा के ना होने पर अन्नादी का अकाल पढ़ने लगता है और प्रजा भूखों मरने लगती है। बार-बार अकाल पढ़ते हैं। लोग बिना शौचादी के स्नान, ध्यान और पूजन बिना कि यही भोजन कर लेते हैं। इसके कारण उनकी प्रवृतियां दूशित हो जाती हैं। परिनाम स्वरूप अभाव में सारी प्रजा दुखी रहती है। कलियुग में पापाचार इतना बढ़ जाता है कि न तो बमचारी आचरनवान रहते हुए वेदादी का अध्यान करते हैं और नहीं ग्रिहस्त अपने कर्तव्य का पालन करते हैं। और नवान होते हुए हर समय विशया सक्थी रहती हैं। और पुरुष भी लाल्ची, मतलबी, धूर्ट और जूठे होते हैं। राजय पालक राजा भी प्रजा के हिट से विरत होकर उनकी रक्षा की जगह उनहीं का धन चीनने में लग जाते हैं। जिसके पास धन वैभव संपत्ति और शक्ति है वही राजा कहलाता है और जो निर्बल है, विपन है, वो सेवक कहलाता है। वनिक वर्ग क्रिशी की जगह शिल्प, चित्रकारी आदी को अपना व्यवसाय बना लेते हैं और शूद्र ब्राहमन की सेवा की जगह स्वयम सन्यासी बंकर अपनी पूजा ब्राहम होकर मरते हैं अथ्वा अपनी दुष्टता के कारण दुर्गूनी रहकर जीते हैं। कलियोग का ऐसा विपलवकारी चित्र उपस्थित करके पराश मुनी ने मैत्रेजी से कहा है मुनी। जब जब पृत्वी पर धर्म की हानी हो, अधर्म का बोल बाला होने लगे, मनुष् लेना चाहिए कलियोग आ गया है। जब यह लगे कि मनुष्य पाखन में जी रहा है, देव, ब्राहमन, यग्य, वे देवम जल से होने वाली पवित्रता को अमानने करते हुए अपने सास्ष्वसुर को गुरुजन, पत्नी के भाई को अपना हिताईशी, माता-पिता को विस्तारपन समझ लेना चाहिए। इससे आगे कलियोग से होने वाले रोगों, व्याधियों, अकाल मृत्यू, दरिद्रता आधी के बारे में विस्तार से बताने पर पराशमुनी ने मैत्रिया जी से कहा है शिश्य। कलिकाल में एक विशिष्ट बात यह भी है, यदि मनु जानना चाहा किस काल में मनुष्य थोड़ा सा भी पूर्न कर्म करके महतम फल पा लेता है। उस समय व्यासची गंगा में डूबकी लगाते हुए कह रहे थे कलियोग ही श्रेष्ट है, शूद्र ही श्रेष्ट है, स्त्रिया ही साधु हैं। धन्य हैं। सनानाती से निवरित होकर जब व्यासची अपने आसन पर आकर बैठे तो पहले तो मुनियों ने उनकी स्तुती वंदना की। तक पश्चात अपने आने का प्रयोजन बताया। साथ ही यह भी जानना चाहा कि कलियोग में शूद्र तथा स्त्रियां किस प्रकार श्रेष्ट हो गए। कृपा करके यह बताकर क्रितार्थ करें। व्यासची ने बताया कि जो फल सत्यूग में दस वर्षों तक, त्रेता में एक वर्ष और द्वापर में एक मास तक तप करने से प्राप्त होता है, वही कलियोग में एक दिन रात कर लेने मातर से प्राप्त हो जाता है। जो फल सत्यूग में प्रयत्न से ही पुन्यफल प्राप्ती के कारण मैं कलियुक को श्रेष्ट मानता हूँ। आप जानते ही है कि ब्राहमन जाती के मनुष्य जिस द्विलोक को ब्रहम चर्य पालन, वेद अध्यान, स्वधर्म के आचरन यग्ययागादी के करने सयम वरत आदी से बड़े कश्ट पूर्वक आचरन करने से प्राप्त कर पाते हैं, शूद्र वही द्विलोक ब्राहमनों की सेवा मात्र से प्राप्त कर लेता है। इस कारण में अन्य जातियों की अपेक्षा शूद्र को ही धन्य और साधू मानता हूं। और पुरुष जिस धर्म लाब के लिए यग्य यागादी कर ले, न्याय पूर्वक अर्जित धन से जी की महानता और स्त्रियों की साधूता का वर्णन करने के उपरांत व्यास जी ने रिशियों से आगमन का प्रयोजन जानना चाहा तो रिशियों ने उन्हें बताया है महाभाग। आपसे पूर्वोक्त उपदेश सुनकर हमारे आने का प्रयोजन स्वतव पूर्ण हो गया तब व्यास जी ने उन्हें बताया कि यह विशेष्टा केवल कलियुग में ही है। इसमें कृष्णन भगवान का नाम लेने मात्र से ही मनुष्य मुक्तकाम हो परंपत प्राप्त करता है। एक से दसगून की 18 भी बार गिनी जाने वाली संख्या एक पराप कहलाती है। इसकी दुगूनी संख्या की प्राकृत प्रलय होती है, इसमें संपूर्ण जगत अपने ही अव्यक्त रूप में लीन हो जाता है। आप जानते हैं, एक मात्रा में लगने वाला समय निमेश कहला 15 निमेश की एक काश्ठा, 30 काश्ठाओं की एक कला, 15 कलाओं की एक नाडी, 2 नाडिकाओं का एक महूर्ट, 30 महूर्ट का एक दिन रात, 3 दिन रातों का एक मास, 12 मासों का एक वर्ष ही देवलोग का एक दिन रात होता है, देवों के 360 दिन रातों का एक वर्ष होता है, देवताओं के 12,000 वर्षों का एक पूर्ण चतोरियोग होता है ऐसे 1000 चतोरियोगों का ब्रह्माजी का एक दिन होता है यह एक दिन ही एक कल्प है इस एक कल्प में 14 मनु के बीट जाने पर अंत से नामितिक प्रलय होती है आगे इसी नामितिक प्रलय के भीशन स्वरूप का चित्र उपस्थित करते हुए पराशर जी ने बताया है मुनिव छोटे एवं दूर्बल जीव घोर अनावरिष्टी से दुखी होकर मृत्यू को प्राप्थ होते हैं तत पश्चात स्वयम परंपद विश्णू संपून स्रिष्टी का क्षय करके स्वयम में लीन कर लेते हैं इस कार्य को करते हुए वे सूर्य की सातों किरणों में अवस्थित होकर समुद्र का संपून जल सोख कर नदी, नाले परवत सरिता और सहित सारे भूमंडल और पाताल को सुखा देते हैं ये सात किरणे ही सात सूर्य के रूप में प्रज्ज्वलित होकर तीनों लोकों को भस्म कर देती हैं तब प्रित्वी कच्छुए की पीट की तरह कठोर हो जाती है इसके पश्चात स्रिष्टी का संपून विनाश करने के विचार से स्वयम विश्णु शैशनाग की फूतकार में अवस्थित होकर कालागनी शिव के रूप में प्रकट होकर पाताल को जलाना प्रारंब कर देते हैं इसके पश्चात यह भीशन एवं दारुन अगनी प्रित्वी, देवलोक तथा पाताल लोक को जलाती हुई वहीं घूमती रहती है पूरा त्र लोक एक तपते हुए कडाहे के समान खौलने लगता है स्वर्ग के अधिकारी देवगन तब रक्षार्थ महरलोक में गमन कर जाते हैं वहां भी ताप के प्रभाव से आहतवे जनलोक में आ जाते हैं अब संपूर्ण स्रिष्टी को भस्मी भूत करने के उपरांत विश्नु विविद रंग वाले समवर्टक मेगों को मुख से निश्वास रूप में छोड़ते हैं जो पूरे आकाश पर घुमर घुमर कर चा जाते हैं और पूर्ण जगत को जलमगन कर देते हैं समस्त अगनी और उसकी तपन शांत हो जाती है इसी प्रकार ये मेग तीनों लोकों की तपिश मिटा देते हैं निरंतर सो वर्षों तक मेग वर्षा से समपूर्ण त्रिलो की एक महत सागर का रूप ले लेता है अब निश्वास से वायू का संचरन होता है और सो सो वर्ष तक बहता रहता है मेग नश्ट हो जाते हैं, वर्षा रुख जाती है यह सब कार्य पूर्ण कर श्री नारायन समस्त वायू को पीकर अपने स्वरूप के बारे में सोचते हुए महा समुद्र में चिर्निद्रा में मगन हो सो जाते हैं ब्रम्हा जी की एक पूर्ण रात्री काल शैन के पश्चात, एक सहस्र युग बीट जाने पर विश्नु नीन से जाग कर ब्रम्हा रूप में फिर्स रिष्टी के निर्मान में लग जाते हैं प्राकृत प्रलेय में वर्षा ना होने के कारण सभी लोकों के निष्ट प्राय हो जाने पर श्री नारायन की कृपा से प्रलेय काल का द्रिष्य गोचर होने लगता है महत तत्व से लेकर विशेश परियंत सारे विकार नश्ट हो जाते हैं जब सबसे पहले जल द्वारा प्रित्वी गंधगुन स्वलीन कर लिया जाता है और प्रलेय होने लगती है गंध के समाप्त होने पर जलमगन प्रित्वी से सारे जगत में जल ही जल हो जाता है अब जल के गुन रस को तेज अपने में लीन कर लेता है रस के कारण से जल नश्ट हो जाता है जल के अगनी रूप में पदारपन से धीरे धीरे सारा जगत जुलसने लगता है तब अगनी के प्रकाश गुन को वायू अपने में लीन कर लेता है इसमें रूप तनमात्रा के क्षय होने पर अगनी रूप हीन हो जाती है यानि तेज के वायू में लीन हो जाने से अगनी शांत हो जाती है। भयंकर रूप में वायू बहने लगती है। तब वायू के स्पर्श गुन को आकाश अपने में लीन कर लेता है। वायू के शांत होने पर आकाश आवरनहीन हो जाता है। इसके कुछ समय उपरांत आकाश के शब्द गुन को आदी ग्रसित कर लेते हैं। इन भूतादी में पंच भूतों एवं इंद्रियों का एक साथ ले हो जाता है। केवल अहनकार शेश रह जाता है। यही तामस्वृत कहलाता है। इसे बाद में सत्व रूप महतत्व ग्रसित करता है और इस महतत्व को प्रकृती स्वयम अपने में लीन कर लेती है। वास्तव में अभाव या भाव से मुक्त तीनों गुनों की साम्यावस्था का नाम ही प्रकृती है। इसी को प्रधान भी कहते हैं। यही समस्थ जगत का प्रमोख और परम कारण है। इस प्रकृति के व्यक्त अव्यक्त रूप में व्याप्थ होने के कारण ही अव्यक्त में व्यक्त लीन हो जाता है। इस प्रकृति से इत्रशुध, अक्षर, नित्य और सर्वव्यापी रूप पुरुष की सत्ता होती है। यह सर्वभूत कारण परमात्मा का अंशुरूप होता है जो नाम जाती। कल्पना से रहित सत्ता में परमपद विश्नु का ही विश्वरूप है। योगी महात्मा इसी की प्राप्ति के लिए तपस्यारत रहते हुए निरंतर प्रयतनशील रहते हैं। और प्राप्ति के पश्चात जगत के आवागमन से मुक्त रूप हो जाते हैं। इस प्रकार यह व्यक्त आव्यत रूप प्रकृती और पुरुष भी पर्मात्मा में लीन हो जाते हैं। ज्ञान योग से प्राप्त करता है यह विष्णु ही अव्यक्त व्यक्त एवं अविनाशी नित्य पुरुष है इसी अविक्रित दशा में प्रकृती एवं पुरुष लीन रहते हैं पहले बताया गया यह द्विप्राथ काल विष्णु का एक दिन कहा जाता है इस प्रकार व्यक्त जगत के अव्यक्त प्रकृती रूप में विलीन होने तथा प्रकृती के पुरुश रूप में विलीन होने पर इतने ही काल की रात्री होती है। वास्तव में विश्णु की इस प्रकार कोई रात्री या दिन नहीं होते किन्तु व्याख्या के लिए ऐसा मान लिया जाता है। आध्यात्मिक, आधिदैविक एवं आधिभौतिक को जान लेने पर पंडित जन संसकार से विरक्त होकर आत्यंतिक प्रलय को प्राप्त करते हैं। इससे आध्यात्मिक तप दो प्रकार का हैं। शरीरगत शारीरिक तथा मंगत मानसिक। शरीर के अंतरगत सभी शारीरिक व्याधियां आती हैं। इन में प्रतिश्याय, जुवर, शूल, भगंदर अर्ष, शोत, श्वास, अतिसार आधी आते हैं। मानसिक में काम, क्रोध, लोब, भै, मुह, इर्शा, द्वेश, शोक आधी गिनाए जा सकते हैं। वस्तु तरह छोटे-छोटे जीवों सांप, बिच्छू, कीट आधी से प्राप्त कष्ट आधिभोते कहलाते हैं तथा सर्दी, गर्मी, बरसात, जल, विद्युद्वारा प्राप्त व्याधियां आधिदेविक होती हैं। इन तीनों प्रकार के दुहक तापों के अतिरिक्त गर्ब, जन्म, मरन, अग्यान, व्रिधावस्था, नरकादी और अनेक दुहक हैं। इस समय श्वास नेश्वास में कष्टा नुभव करता हुआ, पूर्वजन की स्मृतियों से भ्रमित जीव व्याकुल दशा में समय कारता है। प्रसूती वायू के प्रभाव से मा के गर्ब से मुक की और से वो योनी मार्ग से बाहर आकर संसार में प्रवेश करता है, जहां शारीरिक मलादी में लिप्ता यह जीव बाहरी वायू के संसपर्ष से बेहोश दशा में पड़ा रहता है। इस समय इसमिस्वयम की शक्ती से कर्वट लेने या अपने आपको खुजाने तक की सामर्थ्य नहीं होती है। यहां तक की स्नान, शौचादी के लिए दुगधपानादी आहार के लिए अन्याश्रित होता है। इस प्रकार बाल्यावस्था तक वो अनेक प्रकार से आधि भौट इक संताप सहत है। पशु के सम्मान भूजन, निद्रा तथा मैथुन में लिप्ट जीवन या पन करता है। और इस प्रकार अविवेक से अपने भावी जीवन को भी नर्कमें बना लेता है। इस प्रकार के आचरन से यह जीवन स्वयम अपने अज्यान से अपने आपगती खराब कर लेता है। वस्तुतह यह अज्यान तमोवृती के कारण ही होता है और इसमें अज्यानी सहज प्रवृत हो जाता है। ऐसा करने से ही वैदिक धर्म का लोप होने लगता है जिसका करमफल नरक होता है। इस प्रकार्ट अमोगुन प्रधान करम करने से अज्यानी मनुष्य अपना वर्तमान और भविश्य दोनों ही बिगार लेते हैं तथा बार बार जन्मरन के फेर में कश्ट भोगते रहते हैं। शरीर के व्रिधय अक्षाय ग्रस्थ होने से सभी अंग कमजो पर जोते हैं। जागना आदी करते हुए मनुष्य को कश्ट का अनुभव होने लगता है। शरीर की सभी ग्यानेंद्रियां तथा करमेंद्रियां शिथिल पर जाने से देखने, सुनने, खाने, सूंगने, बोलने आदी की ताकत जाती रहती है। ऐसी दशा में न वो कुछ कह पाता है, न सुन पाता है, न देख पाता है। यहां तक कि अपनी रोजाना की आवश्यक्ताएं भी वो पूरी नहीं कर पाता है। दूसरों पर निर्भर रहने लगता है और इस प्रकार तिरसकार, उपेक्षा और अनादर का पात्र हो जाता है। ऐसे में उसके सगे संबंधी भी उसका ध्यान नहीं रखते और वो स्वयम के लिए एक निरर्थक और उभास की वस्तु बन जाता है। ऐसी असाध्यता को लेकर शारीरिक और मान से कष्ट सहत हुआ व्यक्ति मृत्यू समय निकट आने पर भायन कर्तम कष्ट में जीता हुआ अपने पर स्वयम ही गलानी करने लगता है। ऐसे में वो अपनी स्मृती भी खो बैठता है और असंतुलन की दशा में धन, वैभव, पोत्र, स्त्री के भविश्य के प्रती चिंतातोर हो उठता है। भौतिक संबंधों के प्रती उसकी अत्यधिक लिपसा के कारण उसके प्रान पत्नी, बेटा, संपत्ती में ही अटके रहते हैं। यहां तक कि वो असमंजस की दशा में छटपटाने लगता है। भूक प्यास से व्याकुल होता हुआ यम्राज के दूतों से भायभीत और प्रतारित होता है और अंत में विशम वेदनाय तथा कष्ट जहलता हुआ यह जीव बड़े कलेश एवं कष्ट से शरीर छोड़ता है। मरने के पश्चात कर्मफल के अनुसार उसे यमदूतों तथा कारिंदों द्वारा बंधन में बंधना और दंट सेहना पड़ता है। शेर के मुढ में डाला जाता है रातवा बंधना और और दंवतना रहें पड़दा में गोरब दोर दोर भा जाता है यह परकार कुमार की जीव को अपने निंद्य कर्मों के फल्सवरूप नरक में घोर पीडा धाया क्यातना भोगनी पड़ती है। ऐसे में यदि किन ही अच्छे कर्मों के वश्षी भूत जीव को स्वर्ग की प्राप्ती भी हो जाती है तो वहां भी कर्मफल के समाप्त होने तथा फल्स्वरूप पतन की आशंका से उसे शांती नहीं मिल पाती। अंततो गत्वा कर्मफल के अधीन जीव को पुनर जन्म की यातना और सांसारिक आवागमन का कष्ट तो जहिलना ही पड़ता है। फिर से मा का गर्ब, अंधेरी कोटरी में टांगे से कोडे, मलमूतर में लिपते, श्वास निश्वास का कष्ट सहते हुए उल्टा लटके रह गर्ब से बाहर आकर बचपन, जवानी और बुड़ापे की पीड़ा को सहन करना, जन्म फिर मरन का फिर फिर क्रम से आना जाना सदैव इसी भाती चलता रहता है और इस प्रकार जीव निरंतर अपने कर्मफल का दाई भूगने के लिए बाध्या रहता है। समस्त भौतिक स सुविधा के कारक संबंध स्त्री पुत्र, मित्र, धन, ग्रे आदी जीव को दुहक पहुंचाने वाले हैं। ऐसी दशा में सांसारिक मुहमाया से चुटकारा पाने की वांचा, मोक्ष के अतिरिक्ट जीव को कहीं सुख शांती नहीं मिल पाती। गर्ब, जन्म एवं व्रिधावस्था के क्रम में मिलने वाले दुहक एवं कष्ट से चुटकारा पाने का एक मात्र मूल मंत्र भगवत प्राप्ती है। यह विश्नु स्तूती, उन्हीं में ध्यान लगाना ही एक मात्र मृत्यू के बंधन से मुक्ती का सनातन निदान है। विश्नु को ज्यान तथा कर्म दो प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है। ज्यान भी दो प्रकार का होता है शास्त्र द्वारा ग्रहीत तथा विवेक द्वारा स्वारजित। शास्त्र से शब्द ब्रहम का ज्यान होता है तथा विवेक से परब्रम्हा का बोध होता है। यही कारण है कि शास्त्र से प्राप्त ग्यान दीपक के समान होता है तथा स्वविवेक से प्रबोधित रूप सूर्य के समान देदी प्यमान होता है। अज्यान रूपी अंधकार को दूर करने में दोनों ही सहायक होते हैं। इसलिए भगवान मनु ने ब्रहम के दो रूप किये हैं शब्द ब्रहम तथा परविद्या इसमें पराविद्या से अक्षब्रहम का तथा अपराविद्या से वेदत्रई का बोध होता है वास्तव में अव्यक्त, आजर, आज, अचिंत्य, अव्यय, अनिर्देश्य, अरूप, अपानि पादोर, व्यापक, नित्य, सर्वगत, सर्वव्यापक तथा ग्यान गोचर ही परव्रम हैं यही परमधाम है तथा मोक्ष के इचुक व्यक्तियों के लिए यही ध्यातव्य है परमात्म का यह स्वरूप ही भगवत रूप है तथा यह उसी आद्य अक्षर रूप का वाचक है इसी परमधाम का ग्यान कराने वाली विद्या ही परा विद्या है विद्यराई में ग्यान कर्मकान परक है और ट्रई विद्या से अलग है इस कर्मकान परक विद्या को ही अप्रा विद्या कहा जाता है इस भगवत शब्द से उपासना के लिए ब्रहम का ही अर्थ लिया जाता है इसके वर्णों के अभीष्ट भाव इस प्रकार हैं भभरन पोशन का सबका आधार गकर्मफल प्राप्त करने वाला, सृष्टी की रचना करने वाला वो समस्त भूतों में निवास कराने वाला समस्त भूतों को अपने में निवास कराने वाला एश्वर्य, धर्म, यश, श्री, ज्यान और वेराग्य च्छ भाग शास्त्रों में वार्णित हैं। इनको धारन करने वाला, स्रिष्टी करता, भरता, सहता तथा सभी भूतों का आधारभूत भगवान शब्द उसी पर ब्रह्म स्वरूप वासुदेव का वाचक है तथा ज्यान, शक्ति, बल, एश्वर्य, वीर्य, तेज, आधी गुन भगवत शब्द के ही वाचेवाचिक है सर्वश्रेष्ट, सर्वात्मा वसुदेव ही सारे भ्रमजालों, आवरणों तथा विकारों से परे, सर्वभूत प्रकृती से विलक्षन, समस्त कल्यानकारी शक्ति के गुनों से संपन माया से संपून जीवों को व्याप्त करने वाले, स्वेचा से अपने मन के अनुकूल शरीर धारन करने वाले, संपून जगत का कल्यान करने वाले, तेज, बल, शक्ती, एश्वर्य, वीर्य, ज्यान आदी गुनों से संप्रिक्त, संपून ठलेशों से मुक्त, व्यक्त अव्यक्त, समश्टी व्यश्टी स्वरूप वाले, सबको जानने वाले, सबके स्वामी, विशुद्ध निर्मल, निर्दोश, एक रूप परमात्मा विश्नु रूप वासुदेव जिस ग्यान से देखे सुने जाने जाते हैं। वही ग्यान पर आविद्या है तथा इसके विप्रीत ग्यान आविद्या ही है। ब्रहम को प्राप्त करने का कारण रूप विद्या भी ब्रहम विद्या ही कहलाती है। यह ब्रहम नैतिक आखों से नहीं देखा जा सकता। उसे गोचर बनाने के लिए स्वाध्याय और योग ही नेतर रूप होते हैं। अब मैत्रेजी ने मुनी पराश से योग के स्वरूप को जानने की इच्छा प्रकट की तो सर्व प्रथम मुनी ने खांडिक्या तथा केश ध्वज का परिचे दिया। फिर उनके बीच हुए योगविद्या परक समवाद को कह सुनाया जो इस प्रकार है बहुत पहले की बा संसकार के अनुरूप खांडिक्या कर्म मार्ग में निपुन था तथा केश ध्वज अध्यात्म विद्या का पारगत विद्वान था। अपने अपने ग्यान के बल पर दोनों में सदैव प्रतिस परधा रहती थी। दोनों ही एक दूसरे को शास्त्रा आर्थ, तर्क तथा वाद विवाद में पराजित करने की जुगत में लगे रहते। अंत में केश ध्वज ने जीश्ट होने के कारण खांडिक्या को राज्य से स्तुत कर दिया। अब खांडिक्या पूरोहे तथा मंत्रियों के साथ दूर्गम वन में छिप गया। अपनी ग्यान दृष्टी ह होते हुए भी केश ध्वज ने अविद्या द्वारा मृत्यू पर विजय पान के हित अनेक यग्यों का अनुष्ठान आरंब कर दिया। इसी क्रम में एक बार केश ध्वज की धर्म धेनु की वन के सिंग ने हत्या कर दी। जब राजा ने अपने रित्विजों से इसका प दिया। शुनक ने राजा केश ध्वज से साफ कह दिया कि तुम्हारे प्रायश्चित को इस प्रित्वी पर तुम से हारा हुआ तुम्हारा शत्रु भाई खांडिक्या ही जानता है। इस पर केश ध्वज ने विचार किया कि यदि खांडिक्या के समीत जाने पर शत्रुत जावश उसका वद्ध भी हो जाता है तो भी उसे महायग्य का फल्स्वतह मिल जाएगा और यदि खांडिक्या ने प्रायश्चित भी बता दिया तो यहां निर्दिष्ट समाप्त हो जाएगा और सुफल मिल जाएगा ऐसा सोचकर केश ध्वज क्रिष्ण हिरन की खाल पहन कर रत पर चड़कर वन में खांडिक्या के आश्रम में पहुँच गया केशिध्वज को इस प्रकार वन में आया देखकर खांडिक्या ने कमान पर तीर चड़ा कर क्रोधित होकर उससे कहा तुम इस प्रकार मृक्चम पहन कर मेरा वद करने आये हो किन्तु तुम्हारे दुष्ट इरादे पूरे नहीं होने दूंगा तुमने जिस प्रकार मुझे राजय से वंचित किया है आज मैं तुम्हें समाप्त करके ही दम लूंगा खांडिक्या के इस प्रकार दूरभावना पूर्ण विचार सुनने के पश्चात के शिध्वज ने शांति पूर्वक धंग से उसे अपने आने का प्रयोजन बताया तो खांडिक्या ने अपने मं पूर्थवी का राजय तो मिल जाएगा किन्तु उसके बदले इसे तो पालोकिक विजय प्राप्त हो जाएगी और मैं इस भौतिक विजय से पालोकिक विजय को अधिक महत्वपूर्ण मानता हूं क्यूंकि भौतिक राजय प्राप्ती तो अस्थाई है जबकि परलोक पूर्ण विधी विधान बताते हुए उसका प्रायश्चित कह सुनाया संतुष्ट मना केशिध्वज आश्वस्थ होकर अपने राजय को लौट आया तथा प्रायश्चित कारे पूरा करके पूर्ण विधान से यग्य संपन कराने में लग गया यग्य पूरा होने पर भी केशिध्वज को मानसिक शांती नहीं मिली यद्यपी उसने रित्विजों का पूजन सदस्यों का सम्मान और भिखारियों की मनोच्छा भी अपनी सामर्थिके अनुसार पूर्ण कर दी थी फिर भी उसे कहीं असंतोश अवश्य था वो अनुभव करने लगा कि कुछ पूर्ण अभी छूटा हुआ है उसे ख्याल आया कि अभी तक उसने खांडिक्या को उसके उपदेश की गुरु दक्षिना भेट नहीं की है यह जानकर केशिध्वज दोबारा रत पर चड़कर वन में खांडिक्या के पास गया तो खांडिक्या को फिर उसकी दुरभावन का शक हुआ किन्तु केशिध्वज ने अपना मनोरत समझाते हुए उसे आश्वस्त किया और उसे गुरु दक्षिना स्वीकार करने का अनुरोध किया केशिध्वज की इस प्रकार निर्मल वृत्ती देखकर खांडिक्या ने फिर अपने मंत्रियों से परामश किया तो मंत केशिध्वज से सांसारे क्लेशों को शांत करने में समर्थ आध्यात में ग्यान रूप पर मार्थ विद्या का उपदेश गुरु दक्षिना में जानने का प्रस्ताव रखा ग्यान का यह प्रस्ताव गुरु दक्षिना में मांगा मानकर केशिध्वज को खांडिक्या पर मूठ लोग किया करते हैं, क्षत्रिय का वास्तविक धर्म प्रजापालन, शत्रूओं का और राज विरोधियों का वद करना है, तुम ही सोचो, मुझे दुर्बलेवं शक्तिहीन जानकर ही तो तुमने मेरा राज छीन लिया, ऐसी दशा में प्रजापालन न कर पाने का दोश वेभव, राग लोब के कारण उपजी है, धर्म के प्रति प्रवरिती से नहीं, और फिर भीक में राज्य का मांगा जाना क्षत्रियों चित कर्म ही नहीं, इसलिए मैं प्रजापालन आदी कर्म को अविद्या की संग्या देता हूं और राज्य से विमुक्त होकर तुम से शान्ती की कामना की बात करता हूं, यह भौते का सकती तो मूर्ख चित वाले अहनकारी एवं मूर्ख लोगों की बाते हैं, खांटिक्यस से इस प्रकार उनका शक्ति पूर्ण विचार सुनकर के शिध्वज ने उसे सराहते हुए कहां मैं स्वयम अविद्या द्वारा मृत पर विजय पाने की लालसा से ही राजय भोग तथा अनेक यग्यों का आयोजन कर रहा हूं, इस प्रकार मैं स्वयम अपने पूर्णियों को क्षीन ही कर रहा हूं, प्रिय बंधु, तुम्हारा विवेक और ओदेश जानकर मुझे अत्यंत प्रसन्नता है, अब मैं तुम्हा माया के अंधकार के घेरे में पढ़कर पंच भूत की इस देर को छोड़ने पर मैं मेरा के भाव से उसमें आसकती प्रकट करता है, यह जानता हुआ भी कि आत्मा और देर दो अलग चीजे हैं, फिर भी वास्तविक्ता को न पहचानता हुआ जीव देर में आसकत रहता अगर, धन संपत्ती, जमीन आधी को अपना मानता है, पुत्र, पत्नी, माता-पिता से शरीर रूप में अलग रहने पर भी उन्हें अपना मानता है, वास्तव में मनुष्य सारे काम देल जन्न के लिए ही तो करता है, इसलिए आत्मा को भूला हुआ वो देर धारन के बंध में फसा रहता है, ऐसा बतलाते हुए के इशिद्वज ने खांडिक्य से कहा सैकडों, हजारों वर्षों तक यह जीव सांसारिक विशय वासनाओं को भोगते रहते हुए उसी भ्रमित सुक के मोह अंधकार में फसा रहता है, यह मोह ही मिथ्या सुक का आभास देने वाला है इसमें जब भी अपने विवेक या ज्यान से मनुष्य इस तर से उपर उठकर ज्यान के ताप से मोह को भेद कर रहे से जान लेता है, तो उसका मन सांसारिक्ता से विरत होकर भोतिक सुकों से परेवास्तविक आत्मा के सुक को प्राप्त करने में रमने लगता है, तभी वो ज्यान, भय, सांसारे, मिथ्याचारों, दोखों और प्राकृतिक धर्मों का आत्मा से कोई संबंध नहीं, जैसे कटोरे में रखे जल का सीधा अगनी से संपर्क न भी होने पर कटोरे की गर्मी पाने से जल भी उश्नता प्राप्त कर खौलने लगता है, उसी प्रकार आत् की प्राकृतिक धर्मों से विमुक्त रहने पर भी उनके प्रभाव में आ जाता है, यह मोही तो स्वमेपर और अनात्म में आत्म की प्रतिष्ठा से अविद्या रूप हो जाता है और अंत में सब प्रकार के कष्टों, क्लेशों की जन्नी बनती है, योग इस अविद्या क को नश्ट करने का एक मात रुपाए है, मुनी लोग इस योग द्वारा ही तो सांसारिक्ता से विमुक्त होकर ब्रहम में लीन पर्मानंद की प्राप्ति कर पाते हैं, केश ध्वज ने योग की परिभाशा एवं व्याख्या करते हुए बताया कि शम नियम का अनुपालन कर मन का ब्रहम के साथ सयोग ही योग है, ये शम नियम आत्म ज्यान के साधन रूप होते हैं, इन पर आचरन करने वाला योगी मुमुक्षु कहलाता है, प्रारंबिक दशा में जब मनुष्य इसमें प्रवरित होता है तो उसे योग-मुक्त योगी कहते हैं तथा अंत में पर प्रियास को दोहराने पर पुना मुक्त हो सकता है, और विनिश्पन योगी तो योग की शक्ती से अपने सभी कर्मों को भस्न करके उसी जन्म में मोक्ष का अधिकारी होकर उसे प्राप्त कर लेता है, ब्रहम चिंतन के लिए अपने चित को एकाग्र करने के लिए जीव को चाहिए कि वो निशकाम रूप से ब्रहम चर्य, अहिंसा, सत्य, अस्तेय और अपरिग्रा का शुधर रूप में सेवन करे तथा उसे स्वाध्या, श्रॉच, संतोष तथा तब का आचरन करते हुए मन को सदैव ब्रहम में लीन रखना चाहिए, इस प्रकार इन शम नियमों का आचरन करते हुए अभ्यासरत रहना चाहिए, इस क्रिया में जब वो श्वास को वश में करता है तो यह प्रान वायू वशीकरन प्रानायम कहलाता है, यह सबीज तथा निर्बीज दो प्रकार का होता है, अभ्यास के समय आलंबन का स्थूल रूप ध्यान तथा मंत्र प द्वारा अपान वायू का निरोध रेचक तथा अपान वायू द्वारा प्रान वायू का निरोध पूरक कहलाता है तथा दोनों का एक ही समय सयम कुम्भक कहलाता है, योगी को प्रानायाम करते समय प्रत्याहार का भी विशेश ध्यान करना चाहिए, इस अभ्यास में मने का ग्रचित हो पाता है मन का मुख्या आधार ब्रहमस्वभाव से ही दो प्रकार का होता है यह मूर्थ और अमूर्थ गोचर और अगोचर अत्वपर और अपर रूप है भावनाय भी जगत में तीन प्रकार की होती हैं कर्म भावना ब्रहम भावना तथा उभयात्मिका भ पुरुष अपने विवेक पूर्ण ध्यान, तब से ज्ञान प्राप्ट करके कर्माधी को क्षीन करके ही अहंकार को नश्ट करके ब्रहमत्व को प्राप्ट करता है, इसके बिना जगत एवं ब्रहम में अहंकार के कारण जीव की भिंद रिष्टी बनी रहती है और यह भेधी समाप्थ हो जाए तो फिर संपूर्ण जगत में वही अनुभव करने योग्य ब्रहम ही दिखलाई पड़ता है, प्रारंभे का वस्था में योगा भयासी के लिए सर्वव्यापी निराकार रूप का चिंतन सरल नहीं होता है, तब तक उसे श्री नारायन के स्थूल रूप का ही चिंतन स्तवन करना श्रे है, इसके लिए वसू, रूद्र, सूर्य, ग्रह, गंधर्व, यक्ष, डैत्य, दानव, समुद्र, नदी, व्रिक्ष, वनस्पती, मनुष्य, पशू, पर्वत, चेतन तथा अचेतन आदी सभी भगवान विश्नु के भावनात्मक गोचर क्षेत्रग्य शक्ति अविधा के फेरे में पढ़कर ही सांसारे कष्ट भोगती है, अपना पराया अत्वास्व एवंपर का भेद पैदा करती है, इसी से व्रिक्ष, पर्वत, सर्प, पक्षी, म्रेग, पशु तथा मनुष्य तक प्रभावित हैं, और मनुष्य से नाग, नाग से गंधर्व, गंधर्व से यक्ष, यक्ष से देवगन, देवों से इंद्र, इंद्र से प्रजापती, प्रजापती से हिरन्यगर्भ में इस शक्ति का उतरोत्तर विकास होता है, विश्नु की शक्ति से व्यापती पाकर ये उन्ही भगवान के ही शरीर रूप है, य तथा मनुष्य आदी की चेश्टाओं से जुड़कर सर्वशक्तिमान रूप धारन करता है तथा इस रूप में प्रभु की अव्याहत चेश्टा काम के प्रती उन्मुक नहीं होती। जैसे अगनी वायू को साथ में लेकर सूखे तिंकों के जाडू को जलाकर राख कर देता है। उसी प्रकार मन में विराज़त विश्णु योगियों के सारे पाप नश्ट कर देते हैं। अतह भगवान विश्णु का ध्यान धारन करना ही श्रे है। ये आवश्यक है कि धारनों के लिए कोई न कोई आधार अवश्य चाहिए। अतह इसके लिए उनके मुस्कराते मुक, कमल के समान सुंदर नेत्र, लाल कपोल, उचा माथा, कुंदल युक्त कान, सुराई की तर गदा, पद मत्वा माला से सजजित दिव्य रूप का ध्यान करना चाहिए और यह तन में भाव से किया गया चिंतन, मन के स्थाई होने तक अर्थात जब तक ऐसी दशा न आ जाए कि योगी के मन मस्तिष्ट पर चेतन या अवचेतन किसी भी क्षण में यह दिव्य रूप स आरसक्तियों, दूखों कश्टों से विरत, कामना रहेत पर मेश्वर के रूप में ही एक मात प्रतीती ही ध्यान कहलाती है। मन के इस प्रकार धिय, भगवान, में ध्यान मगनावस्था रूप का नाम ही समाधी है। इस दशा में साधक और धिय तथा ध्यान का भेद समाप इस प्रकार इस मुक्ती की प्राप्ती में एक शेत्रग्य शक्तिकर्टता है और ज्ञान उसका कारण है, जो मुक्ती रूपी कारे के सिध्ध होने पर स्वयम दायत्व से निवरित हो जाता है। केश ध्वज से इस प्रकार प्रबोधित हुए खांडिक्या ने उसके प्रति आभार प्रकट किया. अपना राज्य अपने पुत्र को देकर वो स्वयम ब्रह्मचिंतन में लग गया. केश ध्वज ने खांडिक्या को निश्काम उब्देश देकर आत्यंतिक सिध्धी को प्र प्रकार उपर्योक्त वर्नन सुनाने के पश्चात मुनी पराशम मैत्रेजी से बोले है मुनिव. ब्रहम के सनातन रूप में लीन मोक्ष रूप ही आत्यंतिक प्रलय कहलाती है तथा सच्चे साधक आत्यंतिक प्रलय को पाकर ही जीवन मुक्त हो पाते हैं. यह प्रलय नित् करने वाला विश्नु पुरान एक सच्चा जिग्यासु जानकर ही सुनाया है क्या तुम्हें अभी कोई शंका है यदि है तो तुम उसका निवारन कर सकते हो मुनी पर आशके प्रति अत्यांता भार प्रकट करते हुए मैत्रे जी ने कहां महा भाग आपके श्रीमुक से सर्व के विश्नु पुरान प्रसंक का श्रवन करने से मेरा चित निर्मल हो गया है मुझे इस जगत की रचना स्थिती और प्रलय का संपून घ्यान हो गया है मेरी समस्त राशियों शक्तियों तथा भावनाओं का नाश हो गया हूँ और यह तथ्य समझ में आगया है कि यह सारा जगत परंपद विश्नु से भिन नहीं है। निसंदेह आपके आशीरवाद से मैं लाभावित भी हुआ हूँ एवं कृतार्थ भी हो गया हूँ। अब मेरी सभी शनकाएं तुष्ट हो गई हैं। अब कोई भी प्रशन शेश नहीं रहा है। श्री पराशमुनी ने इस प्र मुनिश्य की धर्म से रती तथा अधर्म से विरती हो जाती है। इस ग्रंथ में स्रिष्टी की रचना, प्रलय वंश, मनवंतर तथा वंशानुक्रम, अनुकीर्तन आदी की विस्तरत व्याख्या है। इस पुरान में कहे गए देवों, विद्याधरों, सिध्धों, गंधर यक्षों। तप में लीन मुनियों और आत्म में लीन योगियों के वचन सुन्ने मात्र से ही मनुष्य सत्में प्रवरित होने लगता है और असत से विरत होता जाता है। इसके सुन्ने मात्र से ही भक्त हरी का प्रिया बन जाता है। विष्णु का श्रद्धा द्वारा किय गया संकीर्तन सभी धातूओं को गलाने वाली अगनी के समान शक्ति में और सारे पापों को नश्ट करने वाला होता है। तुम्हें ग्यान होना चाहिए कि अश्वमेद यग्य करने के बाद स्नान करने से प्रयाग, पुषकर तथा कुरुक्षेत जैसे तीरत स्थलों में स्नान करने से उपवास व्रत, पूजन करने से तथा वर्ष परियंत निरंतर यग्य यागादी करने से प्राप पुर्ण फल मात्रहरी स्मरंड से विश्नु पुरान के श्रवन से ही मिल जाता है। मनुष्य के भए को मिटाने वाला, दोस्वपनों का नाश करने वाला इस पुरान का श्रवन अत्यंत मांगलेक और सुक संपत्ति को देने वाला है। यह पुरान सबसे पहले महाप्रभु ब्रह्माजी ने रिभु मुनी को सुनाया, रिभु जी ने अपने पटू शिष्य प्रियवरत को सुनाया, महर्शी भागुरी ने स्तम्म मित्र को, स्तम्म मित्र ने दधीची को, दधीची ने सारस्वत को, सारस्वत जी ने महर्शी भर भारिगूजी से पुरुकुज, पुरुकुज से नर्मदा, नर्मदा से धृत्राष्ट्र तथा पुरान नाग को यह पुरान श्रवन कराया गया। पुर्वजन में सारस्वत मुनी के मुख से सुना यह पुरान पुलस्त्य मुनी के वर्दान के फल रूप में मुझे यथावत याद रह गया जो मैंने तुम्हें कह सुनाया। तुम यह पुरान कलियुक के अंत में मुनी शिनीक को सुनाओगे। इस महतम महाभाग विशनु पुरान को अपने शुधचित से सुनने वाले जीव से श्री विशनु प्रसन हो जाते हैं। फलस्वरूप उसके सभी मनोरत पूरे हो जाते हैं। प्रभू उसके सभी दायत्वों को स्वयम अपने उपर लेकर उन्हें पूरा कर देते हैं। इस पुरान के श्रवन से जो फल प्राप्त होता है। त्रिलोकी में वो अन्य किसी कर्म से उपलब्ध नहीं है क्योंकि त्रेलोक्य के आधार रूप श्री विशनु ही इस पुरान के प्राप्तव्य फल हैं। इसलिए वे प्रकृती पुराश्मे के सभी श्रोताओं को व्रिधावस्था, रोग तथा जन्मरन के बंधनों से मुक्त कराने वाले तथा सभी मनोरत पूरे करते हुए अभीष्ट सिध्धी प्रदान करने वाले हैं। उन्हीं के इस श्रेश्ठ हेवं दिव्य पुरान का श्रवन सभी मनुष्य के लिए सुखकारी होता है। इसी लाइन के साथ यह विश्णु पुरान की ओडियो बुक समाप्त होती है। अगर आपको ये विडियो पसंद आई हो तो कृपया इस विडियो को लाइक और शेयर करे। तथा इसी तरह की और पुरानों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे। चलिए मिलते हैं अगले विडियो में।